हाँ जी, CA Final Indirect Act की Amendment Class May 24 Attempt के लिए हम स्टार्ट करने जा रही है, मैं इसका और यो दे दू जी, हाँ, Amendment Class एक ही है और ये यूट्यूब पर आपको Class मिल जाएगी, Notes आपको Link में दे रखे हैं, नमबर दो, ये जो Amendment की Class है, ये चार घंटे 45 मिनिट, पौने पांच घंटे ही है, इसके अलावा एक नया टोपिक एड हुआ है, आपका Ethics का, उसमें चार केस सेनेरियों है, जो C&C ने एड करे हैं, अगर वो भी आप खुछ से कर ले तो अच्छी बात है, नहीं तो, मैंने अ आपके अलावा है, ठीक है, ओके, फिर, टोटल GST की 68 Amendment है, कस्टम की 3 Amendment है, एक नया टॉपिक, Ethical Aspect in GST, ये भी मैंने इसमें डिसकस किया हुआ है, फिर, रिवीजन क्लासिस का भी बता दे, ये भी आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी, अगर आप सिरप रिवीजन क्ला इसमें सारी Amendment covered है, GST को हम 3 Classes में upload करेंगे, कुछ-कुछ chapters का around 28 hours का revision है उसमें, और Custom and FTP का around 6 hours का revision है, वो हम FTP की अलग और Custom की एक अलग class ये revision के हम upload करेंगे, अब जो amendments हैं उसके बार में थोड़ा सा और सुन लीजिए, ये मैं आपको amendment file दी है, इंडेक्स इसमें दे रखा पेज 79 है, टोटल इसके, इसमें जो नया topic add हुआ है, आपका ethical aspect एड हुआ है, और इसकी case studies end में दे रखी है, चार, जो पेज नमर 72-79 पे, अच्छा, एक चीज और, reverse charge goods का CA institute ने इस पहली बार आपके course में applicable किया, May 24 के लिए, वो मैंने इसमें discuss किया हुआ है, और इसमें जो आपको amendment दिखेंगी, हो सकता है, c institute के amendment file में आपको न देखी, क्योंकि c institute ने क्या किया है, जो section वाली amendments है, वो institute ने बोला, वो हमने study material में डाल दी थी, जब May 24 का बना रहे थी, तो तुम वो वहां से पढ़ लिए, मैंने यहां पर, सारी amendments जो भी, जो भी November 23 के आपकी बास book ह है, उसके बाद में जो भी amendment आपके इस attempt के लिए applicable है, जो section की है, वो रूल की है, वो notification की है, या circular की है, वो सारी इस file में आपको compile करकर दे रखी है, इसमें page number 2 से लेके page number 11 तक उन amendment की समदी है, detail में फिर आगे दे रखी है, जी, amendment class हम शुरू करें, एक चीज ध्यान दखना, RTP May 24 की amendment पर कई questions है, एक का दुक का question मैं amendment के साथ करा दूँगा, लेकिन एक separate class है, RTP May 24 की उसे जरूर देखना, उसमें must question है, C.E.A. Institute के, ठीक है, हलो, good morning, हाँ जी, हम start करने जा रहे हैं, C.E.A. Final Induct Act की amendment May 24 attempt के लिए, यह जो मैं file से आपको पढ़ा रहा हूँ, यह file आपको YouTube पर class के साथ में नीचे link में मिल जाएगी, okay, फिर इसके बाद, अगर मैं बता हूँ, तो total 71 amendments हैं, यह आपको index page दे रखा है, GST की total 68 amendments है, custom की 3 amendments है, अच्छा, एक चीज़ और, एक नया topic add हुआ है, आपके इस item के लिए ethical aspect in GST, और इससे related कुछ case studies, 4P Institute ने डाली है, हलाकि ethical aspect हम अलग कराएंगी, यह case study in ethical aspect वाला जो topic है, यह चार case study मैंने जो अपना examination batch लिया है, उसी का ही recording मैं आपको end में provide कर दूगा, ठीक है, अच्छा, इन 71 amendments की फिर मैंने आपको शुरू में समरी दे रही है, pain number 2 से लेके 11 तक, ठीक है, तो pain number जैसे मैं आप 2 पे यह GST क के रिखिया, अगर मैं pain number 11 पे आऊं तो यह 68 amendments GST के कतम होती हैं और फिर 69, 70 और 71, यह बस custom के amendment है, हम आप detail में amendment शुरू कर रहे हैं यहां से, chapter number 3 scope of supply GST का, अच्छा, यह वाली जो amendments हैं, जो आपके examination batch मैंने record किया, या उसकी revision classes आपको YouTube पर मिलेगी, उसमें मैंने amendment cover कर रखी और जैसे ही आपको colored दिख रहा ना ऐसा, ऐसा ही amendment book में है, तो अगर आप examination book ले लेती हैं, तो उसमें amendment ऐसे ही आपको highlighted मिलेगी, ताकि आप revision अच्छे से कर पाएं, बाकि आप देखें, अगर आप इसका photo भी कराएंगे, तो अच्छा नहीं लगेगा, और वो book भी सस्ती से अच्छा चलिए, अब हम स्टार्ट कर रही है, amendment may 24 की GST से रिगाड़े, हाँ जी आप याद कीजिए, सबसे पहली amendment के हम बात करते है, schedule 3, आपने schedule 3 में पढ़ा हुआ है, कुस 8 activity को नोंने बोला हुआ, ना हम supply of goods मानेंगे, ना supply of service मानेंगे, अब उसमें जो entry number 5, entry number 6 है, entry number 6, इसमें आपने क्या पढ़ा हुआ जी, इसमें आपने ऐसा पढ़ा हुआ है, कि actionable claim को नहम supply of goods morning and supply of service मानेंगे लगेगा, लेकन उसमें से हटा रखा था किसको, इसको betting, gambling and lottery हो, है ना इसको हटा रखा था, मतलब betting, gambling, lottery की supply of and DST लगता था, अब इन्होंने क्या किया है, यह इसमें इन तीन के लवा तीन ओर एड किये गए, मतलब lottery, betting, gambling तो पहले ही इसकी supply पर GST लगता था, तो अब amendment चाहो ही है, specified actionable claim में तीन ओर add कर दिये गए है, casino, horse racing and online money gaming, यह तीन ओर, तो इनकी भी supply पर GST लगेगा, तो इसका मतलब entry 6 में उन्होंने specified actionable claim को हटाया, मतलब specified actionable claim की supply पर GST लगेगा, तो specified actionable claim की supply पर GST लगेगा, specified actionable claim में आते हैं 6, पहले आते हैं 3, lottery, betting, gambling, अब इसके लगा casino, horse racing and online money gaming भी आ गए, तो इन 6 की supply पर GST लगेगा, बाकी other actionable claim की supply पर GST नहीं लगेगा, इस specified actionable claim को हम detail में अभी एक प्लेस उप्लाई का चप्टर आएगा, व ठीक है, अब ही चलते हैं आगे, तो amendment पहली हो गई complete, schedule 3 में specified actionable claim को हटाया है, तो इसका मतब उसकी supply पर GST लगेगा, और specified actionable claim में 3 पहले आते से अब 6 हो गया, जी, जो 3 और एड हुआ, कि 3 और होर से इसके बाद आगे, amendment number 2, amendment number 2, हाजी, एक clarification आई है, clarification, अगर subsidiary company, subsidiary company के share hold कर रखे हैं, holding company ने, क्या इस वाली activity पर GST लगेगा कि नहीं लगेगा, आपको मैं याद दिला दूँ, नहीं लगेगा पहला जवाब है, security जैसे कि share, ये न goods हैं, न service है, goods और service की definition से इसे हटा रखा है, प्राइट, चुके goods and service की definition से हटा रखा है, तो इनकी sale और purchase, न supply of goods है, न supply of service है, तो इसका मतलब, अगर share hold करती है, holding company, subsidiary में, ये वाली activity supply ही नहीं है, तो इस पर tax नहीं लगता, cannot be treated as supply और इस पर tax नहीं लगता, right, इसके बाद amendment number 3, ये आपकी section 8, supply के chapter में, आप जो composite में supply का पड़ा था, उस ते थोड़ा related है, हाँ जी, क्या है जी, आपने cinema hall की ticket purchase करी, तो आप वहाँ पर cinema hall में कुछ food and beverage भी खाती है जी, वहीं पर canteen खुली होती है, जी, अब सवाल यह है कि वो जो canteen या फिर वो जो restaurant खुला हुआ है, वो food beverage जो बीठी रहा है, इसे restaurant service में डालेंगे, या फिर इसे cinema, आप movie देखने गए है, तो movie की जो आप exhibition of cinema वाली service है, वहाँ पर इसे classify करेंगे, तब यह depend करता है, क्या है, cinema के ticket के साथ ही food beverage club करकर बेची जा रही है, तो यह composite supply है, आप movie देखने गए है, तो यह principal supply movie देखने की, exhibition of cinema की है, तो section 8 के according हम पूरी supply को, section 8 के according हम पूरी supply को, exhibition of cinema इस principal supply में classify कर देंगे, और जो भी GST का rate इस movie के ticket पर लगता होगा, वही इस पूरी value पर लग जाएगा, दूसरा case, कब इसे restaurant service के जाएगा, अगर यह independently, आपने ticket के साथ नहीं परचीज किया, इसको independently वो अलग से restaurant service दिया करते है, cinema वाले ticket के साथ merge करके नहीं बीच रहे ह हैं, तब इसे restaurant service में classify किया जाएगा, तो ticket के साथ बेश रहे हैं, club करके, वो ordinary bundling है, वहाँ हम composite supply मांगते हो है, पूरी supply को exhibition of cinema में classify कर देते हैं, वागर independently दे रहे हैं, तो हम इसे restaurant service में classify करेंगे, यहाँ हमारी, इस chapter 3 की amendment complete होनी, अब हम chapter 4, लवाय, collection, composition, reverse charge, इस से related amendment अपकर आने जा रहे हैं, हाँ जी, अभी थोड़ी दिर पहले हमने specified, specified actionable claim की बात करी थी, जैसे उसमें एक आ रहा था, online money gaming, horse racing, casino वाला आ रहा था, हाँ जी, यह वाली जो इसको actionable claim को goods की definition में include कर रखा है, तो इसका मज़र यह goods होगे, लेकिन यह कौन से goods हैं, यह intangible goods हैं, तो यह custom port पे तो आएंगे नहीं, custom port पे आएंगे नहीं, तो custom duty का हुए question नहीं होगा, तो इस इंपोर्ट अगर हो रही है, मान लीजिए, बाहर की एक company है, online money gaming का एक example ले रहा हूँ, आप dream 11 team बना रही है, company बाहर की है, जिसकी website है, जिसकी website पे आप dream 11 team बना रही है, यह specified actionable claim, online money gaming में include किया, क्या मतलब यह goods माना गया है, तो इसमें यह custom port पे थोना रहा है, तो आप उसकी website पे जाकर team मना रहे हैं, अदर जीत गे तो आपको price मिले हो, तो अब supplier है बहर, website है बहर, आपने यह goods import की वह माने जाएंगे, लेकिन यह goods physically नहीं आए, कोई custom port पे नहीं आए, क इसलिए custom duty का सवाल नहीं उठता था, इसलिए जो आपका IGST का section 5 है, उसका प्रोवाइदो, 5.1 का प्रोवाइदो अमेंड किया गया है, जिसमें उन्होंने अब यह clarify कर दिया है, कि इनकी import पर specified actionable claim, जैते कि हम online money gaming का exam पे ले रहे हैं, इसके पर सिर्फ सिर्फ इसके पर मैं custom duty नहीं लगी, क्यों custom port पे नहीं आ रही, तो इन्होंने इस प्रोवाइदो को accordingly ऐसे आमेंड कर दिया है, otherwise goods की import पर section 5.1 का प्रोवाइदो बोलता था, custom tariff act 1975 के हिसाब से valuation होगी और duty GST वहीं पर लगता है, custom duty और IGST section 3 of CTA के according लगता है, लेकिन हमने other than goods notified लिख दिया, मतलब यहाँ पर notified में specific actionable claim को cover कर लिया, तो इन specific actionable claim को छोड़ कर, बाकी goods की अगर import होती है, तो फिर उतमे custom tariff act 1975 के हिसाब से custom duty GST लगेगा, लेकिन यहाँ पर हमने किसे cover कर लिया जी, हमने का specific actionable claim को छोड़ कर, क्योंकि specific actionable claim के case में, हम custom duty नहीं लगा सकते हैं, तो यह हो गई हमारी यह अगले chapter की amendment number 4 complete, अब हमारे है amendment number 5 पर, हाँ जी, इसमें अगर चार service, eco के through, ज्यानरे, चार service की बात है, service की बात है, अगर eco के through दी जाती है, e-commerce operator के through, तो e-commerce operator GST देता है, जी, इसमें जो पहली एक service है, उसमें amendment की गई है, क्या, अगर passenger transport की service, e-commerce operator जैसे ओला उबर के through दी गई, तो ओला उबर ही हस्ती देता है, यहाँ पर अबन्मेंट कहीं की गई है, ओमनी बस को छोड़ कर, अगर passenger transport की service, radio taxi, motor cab, maxi cab, motorcycle, any other motor vehicle, जो से auto, किसी भी motor vehicle के through, अगर service दी जाती है, omnibus को छोड़ कर, eco के through, तो eco GST देगा, तो यह amendment, omnibus के रिगारे पर ही है, omnibus के लिए क्या amendment हो, यह एक अलग entry insert करी, omnibus वाली service, अगर eco के through दी जाती है, company को छोड़ कर कोई और दे रहा है, तो eco ही GST देगा, तो यह तो पहली वाली बात ही होगे, जी, लेकिन अगर omnibus के service, company दे रही है, eco के through, तो company GST पे गरेगी, यह amendment डाल रही है, तो एक बर मैं slide से दिखा देता हूँ, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, हाजी, मैं कह रहा हूँ, जरा यहाँ, हाजी, हम कह रहे हैं, जरा यहाँ सुनियेगा, हम कह रहे हैं, जी, अगर passenger transport के service, किस के through दी जा रही है, ओला उबर, यह e-commerce operator है, तो यहाँ पर ओला उबर को GST देना होता है, यह आप अल्रड़ी जानते हैं, कोई नई बात तो नहीं है, यहाँ पर यह जो supplier है, यह supplier यह company, यह कोई भी supplier है, इसकी turnover कितनी भी हो, चाहिए registered है यह नहीं है, इसकी turnover कितनी भी हो, चाहिए 10-20 लास्ते क्रोज भी करते हैं, तब भी यह Ola Uber ही GSTP करते रहते हैं, ऐसी हमने बात कर रही थी, यहाँ एक word होगे, accept Omnibus, Omnibus के लिए एक अलग entry आ गई है, अब Omnibus के लिए दिख लिए यह Omnibus है, अगर Omnibus की booking, यह वाली service, company को छोड़ कर, कोई और कर रहा है Ola Uber के थूँ, य यह Ola Uber, तो यहाँ पर Ola Uber ही GSTP करता रहेगा, अगें यहाँ पर turnover कितनी भी हो, इस supplier के turnover, जो company के अलावा, जो लोग इस Ola Uber के थूँ सर्विस देने, इनकी turnover 10-20 लागते, क्रोज कर देने, तब यह Ola Uber ही GSTP करते रहेगा, ठीक है, अब एक चीज क्या, amendment यह हुई, companies ने ब एको को मत pay करने तो, हम credit लेना चाहते हैं, तो यहाँ एक amendment हो गई, अगर company, बड़ी-बड़ी companies है, यह एक चोड़ी आवन्ट है, कि बाकी सब में तो अला Uber ही पे रहे है, है ट्रांस्परों परसंजर में बस अम्निवस अगर कंपनी अगर दे रही है ओल आवर के सूर्विस तो यहां कंपनी खुद पे करेगी ठीक है चलते हम इसके बाद आगे इसके बाद आईए amendment number six ओ ओ ओ ओ होज हो यह एक नया insertion पहली बाद सी एंसूट ने आपके कॉर्स में किया है जैसे ethical aspect in GST आपके कॉर्स में पहली बाढ़ा है ऐसे ही यह goods का अगर रिवर्चार्ज आपके कोर्ट में पहली बार है, 2017 में GST अप्लिएबल हुआ, तब से लेकर कफी अंस्टूट के में चोविस से पहले नवंबर तेज़ारम कोई वह आपके गुड्स का रिवर्ट चारज आपके लागा रिए तेरिक तो आहिए इसे डिस्कस करते हैं यहां हम चार केस करेंगे अगर किसान किसान अगर रज्स्टर पर्सन को बीछ रहा है तो रिवर्ट में आपके नोलिज के लिए बता दू यह नोटिफिकेशन सेक्षिन 9-3 CGST या 5-3 IGST में इस्यू किया गया एक 9-4 है 9-4 में नहीं हलो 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 है 9-4 है कि अगर आप अनुर्स्टर सप्लायर दे कुछ कुछ पर चीज़ करते हैं तो यह उसमें नहीं इस्यू किया गया 9-3 जहां पर आप सर्विसेज का रिवर्च पड़ते हैं वहां उसी में ही गुर्च का भी रिवर्च चार्ज है तो उसमें यह इस्यू रखा अगर इसके हैं जरा यह सुनिये क्या किसान किसान अगर कैश्यू नट काजू जो नोट शेल्ड आभी पेड़ नहीं है जिससे अब कवर नहीं अटाया गया वह वाले काजू अगर किसान रजस्टर परसन को बीच रहा है तो रजस्टर परसन रिवर्च चार्ट में जिए किसान बोला है अगर यह वाले काजू कोई दुकान बेच रही है रजस्टर परसन को तो रिवर्च नहीं है है अगर यह किसान किसान अगर यह रजस्टर परसन को क्या बेच रहा है जी कैश्यू नट यह बेच रहा है जी रजस्टर परसन को रिवर्च में रजस्टर परसन पेच रहा है तो यह चार होगे अगर किसान बेच रहा है क्या काजू नोट शेल पील्ड वाली बीड़े अपर लीज टोबैको लीज एंड यह आपका रोग तो चार किसान के होगे अब अब देखें जरा दो गोवर्मेंट के हैं वह हम बाद में करें मैंने इसको इसलिए रेड किलर खाय लेट करके दे रहा है तो आइए जरा आप और बात करते हैं हाँ जी क्या यह वाले ऐसेंशिल ओएल की बात कर रही है कौन से ओएल को छोड़ कर जो सिट्रस जो खट्टे फ यह वाले यह वाले पैपर्मेंट या उतकी पैपर्मेंट की फैमिली के अगर यह अगर यह अन्रेजिस्टर पर्सन को बीच रहा है तो रेवर्ट चार्ज में जी एसकी पेड़ रहे हैं इसका थोड़ा समय आपको यूज बता दू वैसे आपके एक्जाम के लिए तो रेल फोकस पड़ाना हो तो उसके इन इन ओल्स का अलग अलग का यूज किया जाता है तो इन ओल्स को हम किसान के बात नहीं करें कोई भी अन्रेजिस्टर परसन अगर रेजिस्टर परसन को बीच रहा तो रेवर्ट चार्ज में जी एसटी पेड़ेगा बढ़ते हैं इसके तो यहां पर सिल्क यान को बीचा है इन रो सिल्क से बनाया तो यह रेजिस्टर परसन रेवर्स चार्ज में जी एसटी पेड़ेगा अब आते हैं जरा दो गोवर्मेंट की बात करते हैं है यह वक्र है यह लोट्री वालो पैरिट्स में आपको वैसे भी क्लास ने बताया हुआ है जब लोट्री के डेमपे कर आ concludes है क्या लोट्री गोवंट खुन बेच सकती है यह इस्टपे बैच करती है जब लोट्री डिस्टिब्टर के ठू बेच रही है तो यह इस्टपे रही ऑगर्साज्च में यहां अब अब दूसरा government के लिए सुनिए सेंटल government, state government, union territory, local authority, क्या बेच रही है जी, use vehicles, जैसे उनकी buses होती है, पुरानी हो जाती है, या seize and confiscated goods, कुछ goods को confiscate कर लेती है government, हमने GST में भी देखा और other laws में भी आपकी गाड़ियां या आपकी goods confiscate या seize होती है, custom में भी होती है, GST में भी होती है, section 129, 130 में पढ़ा होगा, उन goods को auction में फिर बेचा करती है, तो use vehicle को seize confiscated goods को old and used, पुराने goods को या waste and scrap को अगर government, या auction में बेचती है general, तो जो register percent purchase कर रहा, वो register percent reverse charge में GST करेगा, ओके, next, ये priority sector lending certificate, ये भी मैंने आपको वैसे class में बताया हुआ है, ये bank बेचा करता है, एक दूसरे bank को तो जो bank purchase कर रहा है, वो दोनों register person होती है, तो bank जो purchase कर रहा है, वो GST reverse charge में pay करता है, एक बार मैं इसके लिए याद दिला देता हूँ आपको, answer कुछ आपने किया हुआ, इसके बारे में priority sector के लिए है, कैसा ऐसा, ये आपके किसान priority sector के है, education जो पढ़ रहे है, वो priority sector की है, ये छोटे दुगांदर priority sector की है, अब government ने क्या बोल रहा है, RBA ने क्या बोल रहा है, बैंक, तिरको जो total loan देना न, इसमें तिरको परसेंटेज करेंगे, 40% या 60%, तुम्हें priority sector वालों को ही लोन देना है, अब bank के पास priority sector वाले आएंगे, तो ये उनको लोन देता रहेगा, देता रहेगा, मानिए ये bank A है, इस bank A के पास priority sector वाले बहुत लोग आई, ये सब को दीतरा दीतरा, तो जो target RBA की तरफ से मिला था, total loan में से मान को 40-50%, उससे भी ज़्यादा इसने priority sector को loan दे दिया, लेकिन एक bank B है, इसका priority sector loan वाला target अचीव नहीं हुआ, तो यहां bank कहता है, यहां RBA कहता है, bank B to bank A से purchase कर ले, भी इसको target to achieve करना है, तो इसके लिए इसने जितने का access PSL loan दे रहा है, ये आगे certificate ये उसका बेस सकता है, PSLC का इस certificate इसे बेज सकता है, तो अब ये access loan का PSLC, PSLC जिसे हम बोलबा, priority sector lending certificate, ये जो आगे certificate बना कर दे देगा, इसके पैसे पैसे कुछ चार्ज करेगा, तो यहां पर यहां पर इस bank B को उस पर GST reverse charge देना है, अब इसके पीछे logic सुन लो, क्यों हो, ये तो मैंने बता दिया कि priority sector lending certificate क्या होता है, आरबे के हिसाथ जिन banks ने अपना priority sector का लोन का target अचीव नहीं किया, उन्हें किसी दूसरे bank से जिसने ज़्यादा अचीव कर लिया, उससे PSLC certificate लेना पड़ेगा, अपने target को पूरा करने के लिए, हाँ जी, अब जैसे stock market होती है, कौन seller है और कौन भायर है, न seller को पता होता है किसने मेरे share purchase की, न भायर को पता होता है किस से मैंने share purchase की, seller भायर को एक दूसरे का पता नहीं होता है, ठीक है, stock exchange में, NCRVA का एक e-quare portal है, यहाँ bank A बेचेगा certificate, bank B पर change करेगा, तो न bank A को पता किसने पर change किया, न bank B को पता किसने बेचा, तो अब यहाँ पर problem यह create हो गई थी, कि supply इंट्रा या इंट्रा डेटर्माइन कैसे होगी, जब पता ही नहीं bank A को कि मैंने किसे बेचा है, बेंक B को भी नहीं पता कि मैंने किसे पर change कि इंट्रा माने के इंट्रा माने, तो मैंने याद कर आपको supply की बता रखा, यहाँ पर उन्होंने थी है, इसने clarification कि इंट्रा मान लेगी, क्योंकि डेटर्माइन नहीं हो सकता, लोकेशन हो पता ही नहीं कौन पर change करने वाला, कौ recovery portal से बिकरा, अब दूसरा सवाल था कि इसमें फिर GST कोन दे, इसमें GST कोन दे, क्योंकि bank B को जो GST दिया उतका credit लेना है, तो हमने बोला bank B तू GST reverse charge में पेक और IIT से ले ले, तो इसलिए इसे, यह मैंने आपको वहाँ logic बता रखा है, supply के chapter में revision class भी बता हुआ, तो यह priority sector lending certificate में जो bank पर चीज कर रहा है, reverse charge में GST की पी कर देता हुआ, मैंने इसमें बता हुआ, आपको इंट्रकेट अप्लाई होती है, ओके, चलिए, यहां हमारी यह goods से reverse charge वाली related amendment भी complete हुई, अब services से reverse charge वाली amendment क्या है, amendment number 7, यहां पर government, अगर यह 4 services से इनको छोड़कर, अगर कोई service देती है, तो उस case में, उस case में, government ने अगर कोई service दी है, business entity को, तो business entity reverse charge में GST देती है, ठीक है, यहां पर यह जो post office लिखा हुआ होता था, इसके साथ एक ministry of railway, Indian railway, ओर add हो गया, बस, यह add हो गया, और एक entry 5A में रेंटिंग वाली service होती थी, यहां पर यह ministry of railway, Indian railway, ओर brand हो गया है, क्या है, इसका मतलब, मैं एक बर आपको याद दिलागा हूँ, यह reverse charge वाली entry, और इस related examination में भी amendment आई है, तो आईए एक बर मैंने आपको next page पे chart दे रखा, ऐसे आपने कोई chart किया हुआ है, इस same chart आपके examination book में भी है, सब कुछ मैंने examination book से लिया आपके, ऐसे highlighted ह हाँ जी क्या, हाँ जी government की चार services पर GST है, इसमें PAT पर forward charge है, government खुद GST देती है forward charge में, government LA, LA मतलब local authority, तो government LA अगर यह चार services दे रहे है, उसमें से 3 services पर forward charge है, जो चोथी service है, वो एन इदर service है, इसमें reverse charge है, ठीक है, तो P4 post office, P4 post office, post office की चार service तो माफ होती है, आपने examination की chapter में पड़ा हुआ है, लेकिन बाकी जो other services होती है, post office की वो अटेक्टेबल होती है, तो post office बाकी service लिए खुद GST देगा, अब चार service क्या माफ होती है, एक बर मैं आपको याद दिला देता हूँ, आपने कुछ ऐसी story करे भी है, क्या हाँ जी, आप ये एक बहुत low budget की girlfriend बनी, वो ऐसे गाउं में रहती है, जहाँ फून के towers भी नहीं है, तो आप उसको चिख्थियां लिगते थे, ये post office service पर GST माफ है, आपने उसके प्यार में डूब करेके book लिग दी और इस book को आपने post किया, तो इस book की post पर भी GST माफ है इस पर GST माफ है, तो तीन ये हो गए, आपके इस प्यार को देखकर वो भी आपके प्यार में डूबी और उसने आपको राखी भेजी थी, इस किस से ordinary post पर जिसका weight 10 gram से कम है, तो इस पर भी GST माफ है, तो ये चार services माफ है, post card, internal letter card, book post और ordinary post जिसमें आपका envelope का weight 10 gram से कम हो और उसमें post office को खुद GST forward charge में देना है, जैते speed post हो गया, registered post हो गया, कोई भी इसके अलावा कोई service है, post office की, वो taxable है, और उसमें post office खुद forward charge में GST देगा, next, P से post office हो गया, अच्छा, इस post office के साथ में एक ministry of railway भी add कर दिया गया, मतलब इसमें भी forward charge है, railway जो Indian railway जो services देती है, उस पे भी forward charge है, forward charge है, okay, next, A4 aircraft वे vessel के relation में inside the port और outside the port service दे जाती है, अब इसका एक दब दोतूँए, अपने ऐसा क्या हुआ है, अगर foreign country से ship आता है, तो वो port पर आता है, port पर उसे रस्ती से बादना पड़ता है, फिर ship crane से माल उतारा जाता है, तो वहाँ port वाले नेक्स, ट्रांस्पूर और बुर्स तो पर पेसंजर इंडियन रेल पे है, बुर्ट ट्रांस्पूर की सर्विस दे रही है, या पेसंजर ट्रांस्पूर की सर्विस दे रही है, तो यह खुद government खुद forward charge में हेस्टी पे करेगी, ऐसा पिछले page पे भी यह चार्ट में दे रेंटिंग की सर्विस, अगर अन्रेजिस्टर बिसनस एंटिटी को दी गई तो गुवर्मन खुद forward charge में देगी, लेकिन रेंटिंग की सर्विस अगर गुवर्मन रेजिस्टर बिसनस एंटिटी को दी, तो रेजिस्टर बिसनस एंटिटी रेवर्स चार्ज में देती है, एधेकंदमेंट हो गई कि अगर इंडियन रेल्वे किराय पर दे कि अधेर एंडियन रेल्वेंट में बटपे है इन ऐधेयर और ट। इंडियन CAN मैंने बताया था ही हैं जो आफ़ द एक पूराना था में अधया क्या एड हुआ है इंडियन रेल्वे यह इंडियन रेल्वे फोर्वर्ड चार्ज में हीस्टी देगी इसमें कोई रिवर्ड चार्ज नहीं है और एक्जम्शन लगबग कदम की गई है एक्जम्शन कभी अभी दिखाऊंगा मैं असको ठीक है अच्छा तो यह बात भी आपक आप पूर्ष सकता है इस वर आपके अटेम्ट में अब बाकी बची कोई भी सर्विस अगर यह बिजनस एंटिटे को देगे तो बिजनस एंटिटे को देगी तो माप होती है यह आपने पड़ा हुआ है तो यह भी कोई अवेंटमेंट नहीं है यह आप पहले से जान से नेसले बिजनस एंटिट्टी ए नेसले रिवर्स चार्ज में इस टीपैं अ मिनिक को लाइसेंस को दिया है तो यह एमेंड्मेंट क्या हुए है अमेंड्मेंड्मेंड्में यह हुई यह आगए कि यहाँ पर एक किराये तो यहाँ पर पोस्ट के साथ में रेलवेय कोई लिदिक दिया देना होगा तो अमेंडमेंट तिरफ इतनी हुई है अब इसी से रिलेटेड जो अमेंडमेंट एक्जम्शन में हुई है तो पहले मैं वो करा दीता हूं ठीक है तो हम एक बार पेज नमर 45 पर यह अमेंडमेंट नमर 49 पर उस वाली से एक्जम्शन की चप्टर में यह एक्जम्शन की चप्टर हमने तिरा बना रहा आपका तो पेज नमर 45 पर इसमें उन्होंने क्या लिखाएगी एक अब इसका फर्क क्या पड़ा मैंने वह एंट्री आपको लिख कर दी है अभी हम बात करके आए गोर्मेंट की सर्विस अगर एनी सर्विस बिजनस अगर दन बिजनस एंटिटी को दी जाती है तो माफ होती है इस एंट्री से यही निकल कर आता है क्योंकि देखें इसने आपर लिखा एंट्री से एंट्री से एंट्री से में एक्जम्शन है किसको छोड़ कर इनको छोड़ कर पोस्ट ओफिस सर्विस देती है यह इंडियन रेल्वे यहां पर आड़ किया बस यही एड़ किया पोस्ट ओफिस यह एंट्री रेल्वे देती है तो पोस्ट यहां पर एक्जम्षन नहीं है यहां पर यहां पर यह बतारा है और एनी सर्विस अगर बिजनस एंटिटी को दी गई तो एक्जम्शन नहीं है तो इसका मतलब इस से यह निकल क्या था कि इसके पाद एक एक एंट्री 789 में जो अमट्मेंट होई है उसके लिए चार्ट दिया है ऐसा मैंने आपको होँए एक्जम्शन की चप्टर में करा हुआ क्या गोर्मेंट की चार फोर फोर असमें पर फोर्वर चार्ज अभी अप पढ़के हैं यह जो एनी अधर सर्विस जो बिजनस एंटिटी को दी गई जहां बात करें ते रिवर चार्ज होता है यहां कुछ exemption होती है entry 7 में entry 8 और entry 9 क्या इस any other service से related PAT से related नहीं PAT से related नहीं post office के साद railway भी add है aircraft vessel और transfer goods इस से related नहीं इस any service जो business entity को दी जाती है यह अगर any service अगर छोटी business entity को दी गई एनी service अगर छोटी business entity को दी गई तो exempt है चोटी का मतलब क्या जिसकी turnover pre-service में राई 먼저 निविट से कम निविट से कम है जिसकी turnover है जैसे 10 दी 40 लाग कप के red você होोगि है अगर उससे का मैं तो ईसम हम छोटी business एंट्री बोलते हैं अगर यह एनी सर्विस छोटे बिसनस एंट्री को दी गई तो माप होती है लेकिन यह वाली एक्जम्शन पी एटी के लिए नहीं है तो पी एटी प्लस रंटिंग अगर छोटी बी को दी गई तो यह टेक्टिबल है ऐसा आपने पड़ा हुआ है ठीक है विए इस हैसा आपने पड़ा हुआ है तो अमेंट्मेंट क्या हुई है इस प के साथ में पोस्ट के साथ में से कम है तो हमने यहाँ पर लिखा एनी सर्विस एक्सेप्ट रेंटिंग अगर छोटी वी को दी गई तो एक्जम्ट है छोटी वी का मतलब हमने लिख जा जिसके टर्न ओवर रस्टेशन लिमिट जैसे दस वी से चारीस लाग अप्लीकब होती है अलग अलग स्टेट के लिए जैसे मनी पूर मिजरम त्रप्रा नगर लेंड के लिए 10 लाग है बाकी स्टेट के लिए 20 लाग है लेकर अगर आपकी प्रीवेस एर में इस लिमिट से कम है तो आप छोटी विजनस एंटिटी हम अपनी लेंग में बोल रहे हैं ये लो मिनली को बाद छोटी बिजनस एंट की लिए कि अग्यार करती है कि एक्जम्शन नहीं मिलेगी पीए टी तक लिए प्लस एंटिटिंग और हम यहां प्लस ब्रीत जिए लिए तो यहां पी प्लस एंटिंग है तो अगर यह चोटी बिजनस एंटिटी विज दे रहे हैं तो लिए अगर गुड्स टांसपर की दे पैक्सालय गर्मiksiस को तो प्हुवर्म आधमाने तोいうこと फॉर्मस गौर्मन को असवीघ अनुम्क तो शब्हुतेशंद ते थर्यु गौर्मनने तो ट्रोंरे वह थाल सर्माने तक्ना दर्यूंब नहीं है अगर गोर्मन अगर पांच आर से कम की सर्वेस एरी या एनी सर्विस पांच आर से कम दे रहे है थो एग्जम्ट है लेकिन यह PAT के लिए ग्जम्ट नहीं एंसे पोस्ट ऑफिस, स्पीड पोस्ट की सर्विस सिरफ 200 रुप ले रहा है, टक्से बोलोगा वहां 5000 से कम नहीं देखना है, हम यह जो entry 7, 8 और 9 में देखना है, यह किस के लिए देखना है, यह any service के लिए देखना है, तो any service के लिए देखना है, यह P.A.T. के लिए नहीं देखना है, तो P.A.T. प्लस ministry of railway के लिए यह exemption entry 7, 8, 9 नहीं है, ठीक है, तो वापस आते हैं हम, वापस आते हैं, यह तो हम, यह हमारी reverse charge वाली amendment service यह वाली होगे, ministry of railway वाली, ठीक है, तो मैं एक बार फिर clear कर दूँ, जी सर, तो amendment number 7, page number 16 पर हमने क्या बात करी जी, हमने यह बात करी है, कि ministry of railway भी forward charge में आ गया है, और exemption जो entry 6, 7, 8, 9 में थी, railway के लिए वो हटा दी गई है, exemption के जैपने entry 6, 7, 8, 9 में जो exemption थी, वो हटा दी गई है, मैं एक बार फिर clear कर दूँ, एक railway के transport of goods की exemption कुछ होती है, जैसे vessel के थूँ या road के थूँ आप transport करते हैं, तो exemption होती है, ऐसे वहाँ rail के थूँ ट्रांसपोर्ट करते हैं, exemption होती है, goods transport की exemption है, लेकिन कौन सी exemption नहीं है, entry 6, 7, 8, 9 वाली जो exemption थी, वो railway के लिए हटा दी है, और railway को forward charge में डाल दी है, यहां river charge से हटा दिया है, ऐसे renting वाली service अगर Indian railway दे रिया है, तो forward charge में डाल दिया है, forward charge में डाल दिया है, ठीक है, ओके, तो यह हमारी amendment complete हुई, अब आते हैं, amendment number 8 पर, amendment number 8 पर, पर हैं हम, हाँ, जी क्या है, जी ज़्या सुनिएगा, यह आपने तो पड़ा हुआ है, डारेक्टर अगर company body corporate को service देती है, तो company body corporate reverse charge में घिस्टीपी किया करती है, इसमें एक circular आया है, कि डारेक्टर कौन से service company body corporate को देती है, परसनल नेचर की service या कोई भी service या जो डारेक्टर की capacity में दी जाती है, वह आली service, अब जैसे फूर एक्जाम्पल हों में बोला, परसनल capacity में, एक डारेक्टर का अपनी पास एक अपना दुकान है या उसके घर है, वह अगर किराये पे देता है company को, तो यहां क्या company को reverse charge में घिस्टी देना है, अगर डारेक्टर अपनी शोग किराये पे देरा company को बोले, यह तो उसका personal खुद की property है ना, यह डारेक्टर अपनी प्रपरटी को अगर किराये पे दे रहा है, तो इस पर not taxable under RCA, यह डारेक्टर की capacity में दे जाती है, बस उसी में RC है, है, यह clarification है, इसके बाद बढ़ते हैं हम आगे, amendment number 9, एक entry हुआ करती थी, transport of goods by vessel from outside India to India वाली, यह delete मार दी गई है, मैं एक बर्याद दिला दिता हूँ, आपको क्या हुआ करती थी, और फिर हम बताएंगे आपको क्यों delete की गई है, हाँ जी, USA का supplier है, इंडिया का buyer है, contract हुआ, क्या, CAF contract, मतलब seller USA को बोला गया, तुम्हें इंडिया के port पर अपना ship पहुंच जाना है, यहाँ पर हमें delivery हो, वो कहता है, मैं यहाँ पर अपने port पर delivery देता हूँ, हमने का ना, वो तो FOB price होई न, free on board price हमें वो नहीं चाहिए, हमें CAF हमें यहाँ तक जो USA से इंडिया तक का insurance और freight लगेगा, हम वो आपको pay कर देंगे, इसके लबाद C for goods की cost, तो goods की cost, I for insurance, F for freight, हम सब pay कर देंगे, तो हमारे इंडिया पर port पहुंचाओ हमारे को, अब seller हम से contract कर रहता है, तो USA का seller वहां की कोई shipping company से contract करता है, और यह shipping company फिर यहाँ पर पहुंचा देती है, ठीक है, सुप्रम कोट ने बोला था, इस पर GST नहीं लगता है, क्यों की goods जब custom में आपने पढ़ा होगा, goods की import वाली value में, यह custom में यह transport की value हो जाती है, रूल 10-2 आपने custom पढ़ा हुआ है, ट्रांस्पोर ओर इंशन सैड हो जाता है वहां पर, और वहां पर custom duty, custom और IGST पी चला जाता है, तुम GST में फिर IGST अलग थे मांग रहे हैं, तो डवल डवल टक्स हो गया न, तो सुप्रम कोट ने बोला, section 8, जो कि composite supply का है, वो कहता है, गुड्स प्लस सर्विस का ये कॉंट्रक्ट थाना, तो यहां प्रिंसिपल सप्लाई गुड्स की है, और गुड्स की है, तो custom में इसने गुड्स की वेल्यू में ये ट्रांस्पोर इंशन सैड करके, custom duty और IGST वहां दे दिया है, तो दुबारा यहां पर आप IGST नहीं मांग तो इस entry को, river charge वाली entry को फिर उन्हें delete करना पड़ा, इस river charge वाली entry को delete करना पड़ा, इस वजह से, तो अब ये river charge में इस ट्रांस्पोर्ट पर कोई भी दुबारा से ये GST नहीं दिया जाएक, इस entry को delete किया गया, एक और amendment, एक exemption के chapter में आब, क्या, तो अब हम page नमर 18 पे है ये amendment number 51, ये page number 47 पर है, यहाँ पर भी एक इस second point कटा हुआ है, ये ये उसी, जो river charge वे entry delete मारी है, साथ साथ में, यहाँ से भी exemption में से delete मारा है, क्या, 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 एक बर मैं आपको याद दिला दू क्या, जो IGST के exemptions थी, अलग से, एक तो common CGST, IGST exemption थी, कुछ IGST के separate exemption थी, वहाँ आपने ऐसा पड़ा हुआ था, कि अगर service import करती है government, individual purpose से, ये government या individual ये receive कर रहे है, other than business purpose से, तो ये exempt होता है, ऐसे, अगर 12AA entity, जो charitable trust है, अगर charitable activity देने के लिए, अगर कोई बाहर से service import करती है, तो इस पे GST माप होता है, मैं एक बर याद दिला दू आपको क्या, आपने एक exemption के entry पड़े है, entry number one, within India, अगर 12AA या AB entity charitable activity वाली service देती है, तो GST होता माप, वो charitable activity की वो, चार, चार activity है, charitable activity में चार point दे रखे है, अगर चार service को देने के लिए अगर charitable activity ने कोई बाहर से service import करी, तो GST है माप, इसके अलावा अगर individual या government ने, अगर other than business से service receive करी तो माप, इन दोनों के लिए, वैसे तो बाहर service import करें माप है, लेकिन ये दो exemption नहीं होती थी, अगर ये OIDAR, online information database access and retrieval service receive करती है, तो माप नहीं होती, और एक ये लिखावा था, second point, अगर ये import by C, और इसमें vessel से import करें, जो उसका transport होता था, वो माप नहीं होता था, तो अब यहाँ पर इस पर GST जाना नहीं क्योंकि अब कस्टम डूट, कस्टम में कस्टम डूट्य आई GST दे रहे हैं, तो यहाँ से इस second point को काटा गया है, तो थोड़ा सा OIDR के बारे में थोड़ा सा और explain करें इन दो को, जी, मैं एक बार आपको याद दिला हूँ, ऐसा आपने पड़ा हुआ क्या OIDR के बारे में, जैसे Netflix बाहर की company है, supplier बाहर का है, यह USA का है, recipient India का है, यह CS student है, यह इसकी website से कोई movie या TV show देखना चाहता है, करते थे, इसकी भी definition में वैसे amendment होई है, आप movie देखने हैं, TV show देखने हैं, यह आप क्या करने है, service OIDR बाल ले रहे है, OIDR बोले तो, O for online, online आप इसके Netflix के database को A4 access या retrieve कर रहे हैं, तो supplier है बाहर, recipient है इंडिया में, तो आप जो service ले रहे हैं, इसे import of service मानते हैं, वैसे import of service में reverse charge होता है, लेकिन यहाँ पर याद हो, आपको हमने बात की हुई है, यहाँ पर supplier को इंडिया में registration कराना पड़ेगा, और उसे IGST पे करना होगा forward charge, और हर state में इसे registration नहीं कराना है, यह netflix के subscriber तो पूरे भारत में है, तो इसे कहा registration कराना था, बेंगलोरू में office open कर रखा था, वहाँ पर इसे registration कराना था, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अब अब अब, अब जिरा ध्यानते सुनिए, हम exemption में क्या करते हैं, अगर individual, other than business purpose से कोई service import करता तो माप होती थी, लेकिन इस OIDR के लिए exemption नहीं है, यहाँ individual, आप individual है, आप other than business purpose से service ले रहे हैं, आप तो movie देख रहे हैं, टीवी चो देख रहे हैं, तो movie जो देख रहे हैं, आप या अपनी personal purpose से ले रहे हैं, other than business purpose से अगर आप service import करते हैं, individual लेकर तो exempt होती थी, ल तो उसी import को काटा गया है, तो स्फिर देखें, फिर देखें, फिर देखें, तो हमने क्या बोला, यह आपने पड़ा हुआ था ऐसा, कि अगर individual या government, other than business purpose से service import करती थी, यह माप होती थी, लेकिन यह exemption OIDR के लिए नहीं मिलती थी, अगर चैट विए लेक्टिविटी के लिए सर्विस देती तो exemption होती थी, लेकिन OIDR वल सर्विस ली तो exemption नहीं होती थी, तो यहां लिखा हुआ था, यह OIDR के लिए exemption नहीं होती थी और दूसरा लिखा हुआ था यह वाला, कि जो C वाना ट्रांस्पोर्ट है, अगर आउट यही है क्योंकि यहां से इधर reverse charge वाली entry भी काटी गई है, वहां से exemption भी काटी गई है, क्योंकि इस पे दुबारा से GST लेना भई, दुबारा से GST नहीं लेना है, तो इसलिए यहां से भी हटाएगा, वहां से भी हटाएगा, क्योंकि इस पे custom review और IGST ऑटमाटिकली जा रह 10 तो वापस आजाए आप पेज नमबर 18 पर पेज नमबर 18 पर वापस आजिए बड़ा बड़ा जो तो तो हाँ जी आ गए अच्छा जी अब C.A. Institute ने जो amendment दे रखी हैं अपनी website पर उन amendments में कुछ amendment आपको नहीं मिलेगी जैसे कि ये section 10 वाली amendment आपको नहीं मिलेगी क्यों क्योंकि C.A. Institute कहता है कि हमने study material जो बनाया था में 24 के लिए उसमें जो section से related amendment थी वहीं पर ही incorporate कर देती तो मैंने कुछ amendment यहाँ पर लिखे हैं जिनके बस नमबर 23 वाली book है में 24 तक क्या क्या amendment हुई है वो मैंने सारी यहाँ पर डाल के दे रखी है जैसे section 10 में amendment अगर आप इंस्ट्यूट के amendment में देखी है तो नहीं मिल रही होगी क्यों वो कह रहे है कि इस प्रेटर नहीं बेश सकते थे अब अलाओ कर दिया गया इक ओमर्स ओपरेटर यह अमिंडमिन राज स्टेशन के चेप्टर में भी है यहाँ पर भी है और आप यह रहा गया पहले यह लिखा हुआ था अगर आप डिया है तो मसला है आप वे आपको क्यों मिल जाएं हम क्या कह रहे हैं हम कह रहे हैे यह अजी हम जिद्रा ध्यान दीजिए अगर Mr. A aimepson केक्ष्ट भीज़ता है कि Amazon के थरू गुड़्ष भेजता है दोनों विदिन इंडिया। दोनों सेमस्ट हैं इंटरस्ट सप्लाई हाई मिस्टरी अगर कमिसिद्ट केम लेता तो इंटरस्टरी जो कर सकता है तो अगर इंटर स्थुड अप्लाई कर सकता है तो तो Amazon की website पर कई supplier listed है इस में से Mr. A का phone Miss P को पसंद आया था Miss P ने payment Amazon को तो Amazon फिर Mr. A को बोलता है ये तुम्हारे phone का order है तो Mr. A Miss P को अब ये phone बेज देगा और इस invoice में अपने CGST, IGST लगा देगा लेकिन अगर ये e-commerce operator है तो फिर ये CGST, IGST नहीं लगा सेगता अगर ये commission scheme ले रहा है तो ये CGST, IGST नहीं लगा सकता अगर ये commission scheme ना ले रहा हूँ तो invoice में CGST, IGST लगा सकता है वैसे क्या होता है अगर Mr. A Amazon के through goods बेखता तो invoice में GST चार्ज करता ना अगर ये commission supplier तो invoice में GST चार्ज नहीं करेगा क्योंकि इसे bill of supply issue करना होता है नंबर दू इस eco को क्या करना होता है TCS collect करना होता है कितना एक परसेंट 0.5% CGST, 0.5% IGST ठीक है ठीक है ठीक है तो अब amendment क्या हो ही है पहले Mr. A Amazon के through अगर ये commission scheme लेता है तो ये नहीं बेख सकता था अब इन्होंने goods अगर ये बेच रहा है तो allow कर दिया अब इन्वाइस में CGST, GST चार्ज नहीं करेगा ठीक है ये Amazon क्या करेगा TCS क्लेक कर लेगा 0.5% CGST, 0.5% SGST यहां तक ठीक है अब अगली बात तरो इस Amazon को एक GSTR aid permit करनी होती है कि मेरे through लोगों ने कितने का समान बेचा है तो वो उसमें वो detail दे देनी है उनको तो अब amendment पर आती है जरा वापस आएंगे अपनी examination book और अपनी amendment book में यहां amendment क्या हुई है अब आप कमपिशन के supplier है तो आप goods बेज सकते हैं e-commerce operator के थ्रूँ सर्विस नहीं दे सकते वो अभी भी सर्विस नहीं दे सकते एको के थ्रूँ अगर आप कमपिशन स्केम लेना जाते हैं लेकिन goods बेज सकते है एको के थ्रूँ यह अमन्मटरी है अब इसके साद एक notification निमबर 36 और 2023 यह एड हुआ है क्या CBIC ने notify किया है इस Amazon को जो यह एको है इन्हें special procedure फोलो करना पर क्या तीन शर्तों को फोलो करना है अपने थ्रूँ यह Amazon एको यह काम करने होंगे यह हमारी वहली अवंटमट भी कंप्रेट होती है तो इस से रिलेटेड कुछ अब आ रहे हैं चैप्टर नुम्र 5 प्लेस ऑप सप्लाइज अच्छा एक चीज में और बता दू क्या कुष अमेंड्मेंट बजट से हुई है कुछ एक ओनलाइन गेमिंग से एक एक बिल इंट्रोडूस किया गया तो मैंने वो सारी अमेंड्मेंट इसमें इंकलूड कर रखी है जैसी कि एक अमेंड्मेंट हम यह डिसकस करने जा रहे हैं क्या तो यह बजट में अमेंड्मेंट इंकलूड नहीं थी बाद में बिला आया था उसके थू कुछ अमेंड्मेंड्मेंट रही है हाँ जी अगर अगर ओवर दा काउंटर कोई गुट्स बेचे जाती है अन्रेजिस्टर सप्लायर को अन्रेजिस्टर बायर को तो उसके लिए अगर गुट्स बेचे जा रहे हैं अगर कार परचेज करनी है कहा लिखा है जैसे कुछ माइग्रेंट वरकर्स हैं टूरिस्ट हैं वो क्या करते हैं आप दिल्ली में तो आप कार परचेज स्वागे में रहता हूं जाया हूं बुर्णा करें दूसर रहता में रहता हूं मैंने देली नंबर की कार ले रही है मैंने देली से कारपटीर करी अब देली वाले दुकान पर मैं गया उन्होंने मेरे से नाम पूछा मेरा अड्रेस पूछा तो बिल में मेरा नाम और अड्रेस सुनिबद का डाल दिया आगर मैं unregisterd हूँ तो प्ले सप्लाई क्या लिया जाएगा। जो बिल में invoice में address लिखा। बिल ब सध का लिखा। उसने लिखा लिखा लुखक्रा कर लिखा। आच्छा यहां पर उसे पूरा अडर्स नहीं लिखा। सिरफ state का नाम लिख दिया, sonipat, इसे भी यह मान लिया जाएगा, मान लिया जाएगा कि यह मेरा address है, पूरा address ना लिख के सिरफ state भी लिख दिया sonipat, उसने लिखा बनोजबत्रा और नीचे लिख दिया sonipat, बस यह भी इतना sufficient है, तब भी एड्रेस रिकोर्ड में माना जाएगा, ये इन्वाइस में रिकोर्ड कर दिया है तो मरे सप्लाई फिर सौनीपत माना जाएगा लेकिन अगर उसने सिर्फ मनोज बत्रा लिगा साथ स्ख कोई अड्रस नहीं लिखा सौनी पद भी स्टेट का नाम भी नहीं लिखा तब प्लेस अप्लाई क्या मना जाएगा सपलाई की लुडिशन तो देली के दुगांती देली ही प्लेस अप्लाई मान लिया जाएगा फिर और आपका address पूरा लिखी दिया तो प्ले सपप्लाई हो बही है address में शिर्फ state का नाम ही लिख दिया सा का नम यह Zusammen is a फिर्ट का नाम Sad Light अपकी ही address को मना जाएगा के सिर्फ प्ले सप्ले माना जाएगा लेकिन हो गया हमारा 10-1-C-A अच्छा जी अब इसके बाद export of service की definition आपने पढ़िया उससे लिल्टे circular आ है export of service की definition मैं आपको एक बार revise करा दूँ क्या इसमें आपकी total पांच condition है पहला supplier इंडिया का होना चाहिए जैसे C इंडिया का है प्लेश सप्लाई आउट से इंडिया होना चाहिए जैसे हम audit कर रहे है या फिर accounting कर रहे है प्लेश सप्लाई इसका यूएस से निकल कर आएगा section 13 में निका रहे है अगली condition इस पर इस पर clarification आई है उस यूएस से वाले बंदे ने हमें payment foreign exchange में दियो इसे dollar में हमार को payment करी है या INR में भी दे सकता है अगर RBI ने permit कर रखा है जैसे निपाल भुटान के लिए permit कर रखा है अब इस से related हमारे एक सर्पलर है क्या इस से इस सर्पलर है करना था तो हमने बोला हम payment रुपिज में करेंगे तो ऐसे ही अगर इंडिया वाले बंदे ने रुपिज एक्सपोर्ट किया हम पेमें भी रुपिज में ले रहे हैं और इसको आर्वे ने permit कर रखा है वह किस के थूरा वह स्पेशल आई एनर वोस्ट्रो अकाउंट के थू और यह आर्वे ने permit कर रखा है तो हम पैसा रुपिज में ले रहे हैं इनर में ले रहे हैं यह आर्वे ने permit कर रखा तो क्या export की यह वाली condition जो 4 condition थी वह फुल्फिल माने जाएगी जी यह इसे बोड़ा आप यह तो पैसा फॉनेक्शन में लो आई नर में ले सकते हो अग यह वाली condition के हम फोने एक्शेंज रितीव कर रहे हैं या आयनर में प्रितीव कर रहे हैं आर्वे ने permit कर रहा है शर्त यह है कि जो condition restriction foreign trade policy में लगा रखी है या आर्वे के तर्कुलत में लगा रखी है उनको पूलू करना पड़े है वो permission approvals आपको लेने पड़ेगी तब हम हम यह मानेंगे कि यह वाली condition आपके फुल्फिल होगी और export of service माना जाएगा भले ही आप रूपेज में पैसा ले रहे हैं special आयनर बोस्ट्र अपाउंट में क्योंकि आर्वे ने permit कर रखा है तो हम यह वाली condition आपके export of service की फुल्फिल मानेंगे और आपके service export मानी जाएगी इसके बाद आते हैं next amendment पर amendment number 13 पर एक section 12 का subsection 8 का प्रवाइदो होता था वो डिलीट कर दिया है वो प्रवाइदो कौन था था जी यह transport of service of goods transported to outside इंडिया अगर goods transport होते थे आउट से इंडिया धान रहे supplier और रेसीपेंट दोनों कहां के हैं दोनों इंडिया के हैं हेलो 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 section 12 IGST का प्लेस और supply का आपने पड़ा हुआ है supplier recipient दोनों इंडिया के हैं और goods transport की service अगर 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 ट्रांस्पोर्ट आउट से इंडिया हो रहा है तो प्लेस अप्लाई बोलते हैं हम destination उस प्रवाइजर को डिलीट कर दिया है तो प्रवाइजर डिलीट होने के वज़ा से क्या हुआ section बारा आठ ऐसे बस इतना रही है कि रेजिस्टर पर्सन को अगर गुड्स ट्रांस्पोर्ट की सर्विश दी है तो जहां ट्रांस्पोर्टर को गुड्स हैंडोवर करे वो प्लेस अप्लाई मन देने तो बस ऐसी निकाले लिए यहीं उपर लिख कर दे रखा अगर गुड्स आउट्सर इंडिया अगर यह ध्यान रहे इंडिया में हैं इंडिया में है तो फिर यह ऐसे निकालना है अगर दोनों में से कोई एक बहर का है to-section 13 अगर सप्प्लायर या कर रिसीपेंट दोनों के सटून 13 में आता है अगर दोनों इंडिया के हैं तो फिर तो फिर कहा निकालते से तो अब हम गुस ट्रांसपोर्ट के लिए सेक्शन 13 के लिए वह जब सप्लायर रेसीपन्स दोनमें से एक बाहर का होगा तब कहां प्ले सप्लाय निकालेंगे सेक्शन तेरा दो कि अब कहां निकालेंगे सेक्शन तेरा-दो में सर्कुलर इशू हुआ है जिसमें क्लेरिफाई किया कि सेक्ष्ट तीरा दो में निगा रहे हैं अब तेरा दो में आपने क्या पड़ा हुआ है अगर रिसीपेंट की लोकेशन अवलेबल है तो इसका मतलब अब गुड्स ट्रांस्पूर्ट आउट से इंडिया हो रहे हैं जी नहीं सप्लायर रिसीपेंट दोन में से एक बाहर का है और गुड्स ट्रांस्पूर्ट की बात है तो प्रेस अप्लाई ऐसी नहीं करा जाएगा एक्जम्पल लेता हूं मैं आपको समझाने के लिए इंडिया की शिपिंग कंपनी है या एरलाइन्स है बाहर की कंपनी है उसे सर्विस दे रही है तो सप्लायर इंडिया का है रिसीपियंट बाहर का है तो बीवीड क्या होगा रिसीपियंट पन्रे लेइधर की एलॉर बाहर वाला हूं टेक है एलवार बाहर वाला और यहां पर पियर्स बाहर हो गया फोरेंट करेंशी भी आ रहे होगी तो अब ट्रांसपूर अगुड्स अगर सप्लार इसी में दूर में से एक बाहर का है तो 13 नो तो डिलीट हो गया 13 दो में निकलेगा प्ले सप्लाइब और यह मैंने आपको अब इसमें प्ले सप्लाइब पूछा गया है हम कहां निकालेंगे मैं इसके लिए एक बाहर स्लाइड दिखाता हूं आपको यह यह देखिए जिस भी कमपनि को एडिवर्टेजमेंट करानी हो वहांँ यह स्पैस सेल कर रहा है एक तरीके से वह घंप्लेक्स ले आओ बनी बनाई मैं यहां पर लगा दूँगा उसकी साइज बता देता है कितनी साइज कि यह इतनी साइज कि तो यहां पर वो बंदा क्या दे रहा या अपनी यह स्पेस को सेल किया इब्ली के रायी। आपको बोलता है यह मेरी साइट है यहां पर अपनी बनाए लिया हो मैं यहां पर लगा दूँगा क्या वह एड़र्टिस्मेंट के सर्वेस दे रहा यह स्पेस सेल कर रहा है बारती इंवोबल प्रपर्टि यह जहां लोकेटेड है वह प्लेस अप्लाई होगा अब दूसरा केस सुनो अब अगर वह कहता है ना जी ना तुम यह यह फ्लेक्स भी मैं तुम मिरे को बता दो डिजाइन मिरे को दे दो मैं खुद ही यह फ्लेक्स मैं खुद ही परचेज कर लूँगा इस प्रिं्ट में मैं ही कर लोंगा तब हो कहां निकाल जाएगा तब क्ली निकाल जाएगा बारत दो तो पहला है अगर इन्मोगुब प्रपर्टि यह होडं चुक्छर यह वंडर का है जिस वो छुब बनार के ले आओ मैं बस यहां पर लगा दूँगा तब उस केस में होडिंग स्ट्ट्चर कहा है जी इंवोबल है तो प्ले सप्लाई 12-3 में निगारा जाएगा और प्योष क्या लिया जाएगा जहां इंवोबल प्रॉपर्टी लोगेटिड है दूसरा केस अगर अगर वेंडर कहता है मैं ही सर्विस तुम्हें दे दूँगा तो अब इस केस में वेंडर की रस्पॉंसिवलिटी है डिस्प्ले करना यह बिलबोर्ड यह खुद वेंडर ही वेंडर ही अरेंज करेगा वह फ्लेक्स वह खुदी बनवाएगा वह प्रेंट को खुदी कराएगा तब उस चोने वह एडर टेजमेंट की इसके बाद यह लें लिया ही अपनी न मैट्रियल में और नहीं अपनी कश्मे वेंडमंट ली ही नहीं थी लेकिन दें हम ने ली ही नहीं किया तो हम इसे डिस्कस नहीं कर रहे हैं खुद पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं अब इस पर एक क्वेश्चन भी है रटीपी में शोट में बता रहा हूं डिटेल में वहां करा रखा है यह कंपनी है देली की जब्रेक्स यह बोलती है करता है यहां लिम्टेर अबिटाइजिंग कंपनी को मिरी एक अडवर्टीज्मेंट लगवा दू तो और पिर क्रती है एक कोई होटल है मुंबई में मुंबई में होटल मरीन ड्राइव में इस ने बोलаствика लगा हूँ तो वहां पर उसका होल्डिंग लिगा हूँ है उसके हो और बारत दो के ओडिंग रजिस्टर परसंट का प्लेस जब रिख देली का तो यहां पर देली पीए पिएश हो जाएगा दूसरी सर्विस अब होटल को एड़ोटरजिंग अजन्सी ने कॉंटक्क किया तो अपने वहां पर होडिंग पर आजके लगा कर दे रहा है तो इस अमेंडमेंट पर नेक्स अमेंडमेंट पर नोन टेक्सेबल ऑनलाइन रितीमेंट की डेफिनिशन को अमेंड किया गया है अभी मैं आपको क्या दिखा रहा था था तो पहले क्या लिखा था अट्र में उन्हों लिखा था जो एंट्यूर गोर्मेंट डिपार्ट्मेंट गोवर्मेंट होसकती है या इंडुजिल होसकता है अब यह अधर बिजनस के लिए तर्मित लेता है लेकिन वह अंडरिश्टर होना चाहिए अब इन्हों सीरफ सीधा लिखा है जो रिसीव कर रहा है ओ आई डी आर ओन्लाइन इंफर्मिशन डेडवेस अक्सेज़ बात करो तो कि यह ना यह लिखा अधर बिजनस परपस से ना बिजनस परपस कुछ नहीं लिखा इन्होंने बड़ा सीधा कोई भी अन्रिश्टर परसल गोवर्मेंट डिपार्टमेंट छ आत्य है नोन ट्सेब्लाण रिसीव और दूसरा एक ऐक्स्ट्रिक्स अगर अगर आपके पास त्रक्नि का रजिथेशन है तो लिखाके लिखिशम मानेंगे अंट र minimizingर्ण इस सरब कश्रण अगर्मेंट है अग्ल्य आ इन्फर्मिशन देटिशन एक और 거죠 एक 되면 Extremadura इसके means part में आवन्मेंट आई है इस means part में देखो यह essentially automated and involving minimal intervention वर्ल लिखा था यह omit कर दिया रहे है यह पहली line में यहां पर लिखा हुआ था यहां पर यहां पर बस यही रहने दिया है कि अगर internet से सर्विष दी जा रही है अगर internet नेटवर्क के सर्विष दी जा रही है और इसके लिoliaka पर में इस पोइंट को समझताओं अब क्या लिखा हुआ है कि internet के मध्यम से कोई सर्विस दी जा रही है यह अलेक्टिन नेटवर्क के माद जम से एंड उसकी नेचर ऐसी है कि इन्फरमिशन टेक्नोजी के बिना वो सर्विस देना संभव नहीं था तो हम उसे ओएडिया सर्विस मानेगे इसको समझाने के लिए यह इंस्ट्यूट ने अपने मेट्रियल में जो एक्जामपल यह वही हम ले रहे हैं एक सीविय इसके सर्कुलर में बताये गए थे क्या प अगर फुल्फिल होती हैं तो हम उसे OIDAR सर्विस बोलेगे अगर नहीं होती फुल्फिल तो नहीं बोलेगे हैं जैसे आप CBAC की साइट पर भी कई PDF डॉकुमेंट्स हैं अगर आप यह डॉकुमेंट्स डाउनलोड करना चाहें तो क्या आप कर सकते हैं जी तो पहले यह सेक इंटरनेट के माध्यम से तर्विस जारी है हां पहले शर्व फुल्फिल होगी दूसरा क्या बिना इट के यह पीडिया डॉकुमेंट्स डॉकुमेंट्स डॉनलोड करना मश्किल था जी यह इन्पोसिबल था यह दोनों कंडिशन फुल्फिल होगी तो यह OIDAR सर्विस हैं अच्छा अब पहले वड़ा देखते हैं पहले वड़ा आपने हमारे पास admission लिया जैसी admission लिया हमारे system में inbuilt command है जैसे तो आपके पास एक मेल आती है आपकी mail ID पर क्या आपका admission हो गया तो यह automatic system के थूट मेल भेजी जा रही है तो यह internet के थूट मेल भेजी जा रही है यह सब्सक्राइब करना चाहते हैं आप कोई एक्टरस का फोटो डाउन्लोड करना चाहते हैं यह इंटरेट का यूद करके अब अपना एक्जामपल लेता हूं मैं जो अपनी क्लास रिकोड कर रहा हूं यह अगर मैं वेबसाइट पर अपनी वेबसाइट पर प्री रिकोड़ेड वीडियो डाल दू और डाउन्लोडबल पीडियाफ डाल दू फिजिकल कोपी आपको नहीं देजे आप हमारी वेबसाइट पर पर चेस करो खुद ही डाउन्लोड कर लो खुद भी और पीडियाफ भी तो पहला क्या यह इंटरेट के बादियम से हैं क्या मुझिऎे यह इसमें यह बीना इन्कुमरिय ठेक लेजर के पॉसिबल नहीं था नहीं तो यह ओ ऐडिया सबी हो दो तो यह अमने बात की means दोने केशिन की में में पार्ट में में दोने किदिशन के अब हम इंक्लूडख पारट में बात कर लूगार देगें ही यहां से हटा दिया गया है बस बस यह एक अवंडमेंट है तो अब online gaming में क्या फर्क होता है और online money gaming में क्या फर्क होता है बस यही कराना है मिलकूँ तो मैंने इसके लिए separate topic ही बना दिया आपका online money gaming से जितने related provision है मैंने सारे यहां डालती है अब अगर आप सी एंस्ट्यूट के अवंडमेंट देखेंगे तो उन्होंने एक साथ नहीं डाले हुए है तो कुछ online जैसे gaming की definition online money gaming की definition वह आपको सी एंस्ट्यूट ने अवंडमेंट में supply वाले जप्टर में डाल रखी है तो मैंने online money gaming के provision एक साथ दे रखिया उन्होंने जो भी मैं यह कराने जा रहा हूँ वह अलग-अलग जगा कहीं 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 दे रखिये मैंने सारे एक साथ यहां आपको दे दिये हैं ठीक है तो आईए जरा अब हम मैं online money gaming के उपर में online gaming provisions के उपर में discuss करने जा रहा हूँ एक है online gaming और एक है online money gaming दोनों में फर्क क्या है अगर आप definition पड़े, definition पड़े, online gaming में क्या लिखा है means offering of a game on the internet and includes online money gaming definition में तो online money gaming के इसमें include हो रहा है लेकिन online money gaming को फिर अलग लिखा है तो अब मैं इसको थोड़ा differentiate करूंगा इसने बोला है offering a game on the internet अब जड़ा ध्यान दीए जो उपर हम o-i-d-a-r service की definition कर रहे थी उसमें online gaming आता है तो इसका तो online gaming को service माना जा रहा है online gaming को क्या माना जा रहा है service लेकिन online money gaming actionable specified actionable claim की definition में आता है और actionable claim को goods की definition में include कर रखा है तो इसका मदब यह है goods online money gaming चिंता ना करें मैंने online money gaming में लिख कर दे रखा आपको जो अगला topic दिया हम लिख कर दिया आपको आएंगे next page पर next page पर हमने यह specific actionable claim लिखें यहां देखिए यह point number three में point number three में हमने यह लिखा online money gaming को मान रखा है goods और यह OIDR जो थी online gaming जो थी यह है service यह क्या है जी यह है service ठीक है तो फर्क क्या है इस दोनों में फर्क अभी करते हैं फर्क अभी करते हैं तो online gaming है service online money gaming है goods ठीक है क्योंकि इसे actionable claim में cover किया और actionable claim goods होते हैं सुनिए आप सुनिए इसे बढ़ा offering a game on the internet हम किसी website वे गए और game का software डाउनलोड कर लिया तो यह क्या है online gaming service है OIDR में जाएगा online information database accessible में जाएगा ठीक है और example हमने लुड़ोगेम खेल ली है किसी एप के थ्रू आप बैठी है कहां पंजाब में मैं वैड़ाओं देली में तो हम यहीं से access कर सकते हैं हम खेल सकते हैं यह पॉसिवल है इंटरेट का जमाना है आप वहां लुड़ोगे अब अगला सवार अगर हम गेम इसलिए खेल रहे हैं कि हमें कुछ प्राइज मनी मिलेगी तो फिर वह online money गेमिंग में मनी वर्ड आड़ होगे तो फिर यह online money गेमिंग में आ गया फिर यह गोड्स नहीं तो online gaming है सर्विस यह सर्विस और जो online money gaming है यह गोड्स तो मैंने क्या बोला अगर लुडो गेम खेल रहे हैं आप पंजाब में बैठे हैं मैं देली में बैठा हूँ या आप यूपी या बिहार या कहीं और MP में बैठे हैं मैं यहां देली में बैठा हूँ हम दोनों इंटरेट के म सब्सक्राइब यहां जीते हैं तो वह online gaming है online money gaming क्या है जब जो जीता उसे कुछ पैसा मिलेगा या money के बराबर कुछ मिलेगा जैसे cryptocurrency मिलेगी जिसे वर्च्वल डिच्टल असे बोलते हैं तब वह क्या है online money gaming तो इसके लिए किसी website पर क्या करना पड़ेगा जी कुछ पैसे deposit करने पड़ेगी जी तो online money gaming means gaming in which player पे और deposit money और money's worth या फिर player कुछ पैसा deposit करते हैं या वर्च्वल डिच्टल असे क्रिप्टो करन्सी डिपोजिट करते हैं तो क्यों deposit करें इन expectation of winning money या money's worth हमने इसलिए जमा करा है था कि हम कुछ पैसा जीतेंगे या वर्च्वल डिच्टल असे जैसे cryptocurrency जीतेंगे तो cryptocurrency यह हमने सोचा था हम यह जीतेंगे इन इन event including game scheme competition और अधर activity or process whether or not its outcome or performance is based on skill or chance अब based on skill के बारे में बताता हूं हाँ जी कह रहा है कि यह जो game खेल रहे हैं हो सकता इसमें skill involved हो सकता है by chance जीतने की बात है यह तो सट्टे वाली बाते हो गई यह हमारे हां इंडिया में permissible नहीं है तो लिक फिरिस नहीं लेका whether the same is permissible or otherwise permissible ना भी हो under any law ठीक है अब अब सुनिये फिर से तो अगर हम लुटो की game खेलते हैं इसके बदले में जो जीतेगा उसे लाक रपा मिलेगा दो लाक मिलेगा पचास लाक मिलेगा पचास जार मिलेगा ऐसा तो आप पहले deposit करते हैं कुछ पैसा फिर बदले में आप expect करते हैं कि आप कुछ जीतेंगे तो आप online money gaming में और यह है goods यह तो आप इंडिया की किसी website पे जाके अच्छा जी अब इसने बोला कि आप जीतेंगे यह जो आउटकम है यह हो सकता है आपके स्किल पर डिपेंड करता हूँ आप जीते या भाई चांस जीते अब स्किल के उपरने सुने इसमें हम बात करते हैं ड्रीम 11 जो ड्रीम 11 है यह आप cricket की टीम बना रहे हैं हाँ जी आगे future में IPL के मैचिस होने है उससे पहले आप अपनी टीम बनाएंगे इसमें आप इंडिया के प्लेयर्स को भी सेलेक्ट करते हैं फोरेंड कंट्र वाले प्लेयर्स को भी सेलेक्ट करते हैं किसी website पर जाकर आप यह ऐसा काम करनेंगे तो यह website वाला है वह तो है हो तो हो गया supplier तो आप जिस website के थू खेल रहे होगा supplier आप ड्रीम 11 क्रिकेट टीम बनाने के लिए क्या skill की जरूरत है भाई इसके लिए क्रिकेट की knowledge की जरूरत है कि कौन सा keeper मैच सेलेक्ट करूँ पूरी बहुत बड़ी टीम है इंडिया के प्लेयर को भी सेलेक्ट कर सकते हो कौन से चार बैक्रडPe BTS में चार्णे श्रूरोンネル में अच्छा करते हो बहुत अच्छा यह पांच बहुत अच्छा केलते हो धिल्द न अच्छी करते हो कीप्रिंग अच्छी करते हो और उसके लिए आपको उस फीच की भी की जहां पर यह होँगे उसकी भी skill की डिल्मी ह तो ड्रीम 11 की चो आप टीम बना रहा है तो आप लुडो गेम खेल रहे था या या वडों की लिए जिसके लिए पहले कुछ पैसा deposit करते हैं बदले हम आप expect करते हैं कि कुछ जीतेंगे एक करोड़ पांच करोड़ कुछ अमांट फिक्स होगा न वह अब जीतेंगे ठीक है अच्छा फिर मैं आपको बता दूँ specific actionable claim यह definition आपको बता था मैं यह betting गैंबलिंग और लोट्री तो पहले ही होते थे कौन-कौन से नए एड हुए यह new एड हुआ casino horse racing और online money के ठीक है अच्छा जी तो यह हमने supply वाले चेप्टर में आपको amendment बताई थी कि specified actionable claim के supply पर GST है अगर specified actionable claim नहीं है तो फिर GST अच्छा तो यह जो आप यह specific actionable claim जिस website पर आप खेल रहे हैं वो कौन माना जाएगा वो supplier माना जाएगा तो आईए जड़ा supplier की definition करें supplier की definition में एक प्रोवाइज किया गया है कि जो person organize करता है औरेंड करता है डिरेक्ट्री औरेक्ट्री सप्लाई और स्पैसिप्र एक्शनेबल के तो उसे हम supplier मान रहे हैं या जो बंदा उस website को उस portal को उस app को own operate manage कर रहा है उस online gaming companies को हम क्या मान रहे हैं जी जिनकी website है जिनकी वो portal है जिसकी app है जिसके आप आप यह खेल रही है वो और इसका consideration वो money मिले रहे है यह वर्ट मिले रहे है यह virtual digital asset मिले रहे है तो यह supplier माने जाएंगे और supplier को फ़र GST की provisions को follow करना पड़ेगा ठीक है अच्छा जी अब एक अवेंडमेंट आपने वहां पर पढ़ी थी क्या कि इनकी इंपोर्ट पर custom duty लगेगी specific actionable claim क्योंकि intangible है इसलिए सरब सरब IGST इंडिया में उसकी उसकी एप पर या उसकी website पर क्या बना रहे है यह वो टीम बना रहे है तो supplier होगा बहार तो इसके लिए हाला कि service import है लेकिन इसके लिए हमने बोल दी असन भाई तेरे को इंडिया में registration कराना mandatory है वो overseas supplier वेबसाइट वाले तिरे को इंडिया में registration कराना mandatory है तो person supplying online gaming complaints from a place outside India to a person in India इसका registration section 24 mandatory है तो इसका registration mandatory है तो आपने section 24 में 12 cases पर रखे होंगे जिसमे registration mandatory होता है एक और 13 हो रहे हो गया कि अगर supplier है बाहर का online money gaming companies में rolled है तो recipient इंडिया का है तो इसे registration कराना भारत में जिरू नहीं है अच्छा आपने section 14 पढ़ रखा होगा simplified registration का ऐसा यह online money gaming के लिए 14 यह आ गया है अब आपको याद आएगा ऐसा ऐसा क्या ऐसा supplier online gaming company वाला अगर taxable territory में नहीं है मतलब यह बाहर वाली company है जिसकी website को हम dream 11 टीम बना रहे है तो इसे इसे जी स्टी पे करना है तो फिर इसे single registration बना रहे हैं क्रिकट टीम बना रहे हैं क्रिकट टीम बना रहे हैं इसकी website पर subscriber वह recipient और इंडिया के अलगला स्टीट में होगी हो सकता है हर स्टेट के बना रहे हैं उसकी website पर तो क्या इस website को इंडिया में हर स्टेट में registration कराना नहीं हमने बैंगलोरू में office open करका है बैंगलोरू में हमने इसके लिए office open करका है वहां पर इसे single एक ही registration कराना इसे single registration कराना है बस बैंगलोरू में open कराना है ठीक है next ऐसा ऐसा आपने OIDR service के लिए पढ़ा होगा इसलिए मैं इस पर ज्यादा इंडिया में वह registration कराएगा इंडिया में तो उसकी physical presence है न उसका representative इंडिया में तो उसे appoint करना पड़ेगा बंदा जो फिर इंडिया में registration कराएगा और जी स्ट करेगा सब्सक्ताइब अगर वह ना इंडिया में registration कराए और ना ही वह GST नहीं पे करता तो हम उसकी वेबसाइट को क्या कर देंगे ब्लॉक कर देंगे हमारी इंडिया वाली पब्लिक उसको देखी नहीं पाईगा तो यह रिजस्ट्रेशन के बात होगे ऐसी ही अपने सेक्शन 14 फूरा ये लिए इस पाई ये बंक होंगे आ गया तो आपने पड़ा ऊबगा गूर्स के एडवांस पर जीएस्टी नहीं जाता है लेकिन specified actionable claim जैसे online money gaming ये dream 11 cricket team बनाना हम क्या रहे हैं ये specified actionable claim में आता है न तो ये specified actionable claim के case में advance पर भी GST जाएगा तो जो आपका एक notification था 66-2017 उसको amend किया गया है जिसमें ये बताएगा था कि गुड्स के advance पर GST नहीं जाएगा लेकिन यहाँ पर specific actionable claim के advance पर GST जाएगा तो आपको time of supply कैसे निकालना है है डिवाई का मतलब है date of invoice last date of invoice और date of payment विचावी दारी है तो इसका मतलब date of payment भी यहाँ पर दीखना है तो इसका मतलब यह advance अगर आपने receive किया है और वैसे भी आप सोचो जब आप किसी website पर पहले पैसा जमा कराते हैं तभी तो आप dream 11 ट्रीम बना पा रहें डिपोजिक क सब्सक्राइब करना है तो एडवांस पर उस website वाले को GST जमा कराना है वैसे goods के advance पर GST नहीं है लेकिन यहाँ अब value क्या होगी इतनी बात है अगर हमने कर ली तो value क्या होगी एक section 15-5 है valuation की chapter आपने पढ़ा होगा इसमें government notify कर सकती है कि वह छोड़ो वहाँ आप value क्या है आपने क्या पैसे लिया है वो नहीं हम बता रहे हैं क्या value ली जाएगी उस section 15-5 का use करते हुए online money gaming online gaming और actionable claimants casino इसके लिए दो rule बनाए गए एक rule 31B और rule 31C रूल 31B online gaming और online money gaming के लिए है और rule 31C यह casino के लिए कैसी नों के लिए हाँ पहले बात करते है rule 31B जैसे आप dream 11 cricket team बना रहे हैं आपने उसके लिए आपने 10,000 पर जमा कर आए उस website पर तो यह कह रहा है यही 10,000 पर ही धिरस्ट देना है अगर उसने कुछ पैसा रिटन कर दिया या कुछ रिफंड कर दिया वो डिड़क्त नहीं करना है जो के qs i canno के लिए या दिला दू आपने ऐसा देखा होगा मोई में चिप्स करने पड़ते हैं इसके पैसे देने पड़ते हैं तो इन चिप्स को इनbr 2019 operation बोलो यह अपने पैसे दिए मानो 10 जार पर दिये तो वही टिफ्स, टोकन, कॉइंस, टिकेट्स, कुछ भी बोलो यह जो आपने पैसे दिये तो इसे हम बोलेंगे यह है वेल्यू जिस पर GST जाएगा कि यह आप ओनलाइन भी खेल सकते हैं जी बटन मिल जाता है उसको प्रेस करना होता फिर यह मू करता आपने जो नंबर मांगा होगा अगर वही आगया तो यह है कैसीनो कैसीनो के लिए भी जो आपने पैसा दिया होगा डिपोजिट किया होगा उसी पर GST लगेगा अगर उसन गया तो यह चैनल लगेगा अगर यह तो जो भी आपने अमाउंट रफंड कर जिया गया इसे डिड़क्ति नहीं करेंगा अगर एक बंदी बैट लगाई है 10,000 पर और मैं जब यह रूर आए तो अपने रूल आए तो आपने नियूज में थुना ओगा बड़ा शूर मचा था क्यों पहले क्या हो रहा था अगर आपने ड्रीम 11 टीम बनाने के लिए 10,000 पर दिये वह कुछ कमीशन रखेगी अपनी जिस वेबसाइट पर पर आपने डिपोजिट किया वह कुछ अपनी कमीशन रखेंगे वहां लिए 10,000 पर आप एक करोड जी ना जा रहे है तो कहां से देते हैं सब लोग वहां पर टिकेट परचेश रही है रइट 10-10,000 पर आपनी टीम बना रहे हैं वह जमा करा जा रहा है उसमने मालीविक्ट तो हो क्या रहा था इस अवंडमेंट से पहले वो कहते थे जो मैंने लोगों से लिया ना इस पे मेरे से लोग साथ जार तो हमने प्राइज में बांड दिये उत पे जी एस्ट क्यों वो नहीं देंगे हम जी एस्ट लेकिन गुवर्मेंट नहीं माने और उन्होंने क्या बात करें तो यह दस हजार पर ही जी एस्ट जाएगा अब इसके बाद आगे इसमें एक अब दुबारा खेल रहे हो तो आपने कितने रुपए लगा दिए तेरह हजार लगा तो यह तो जो इसने विन किया है अमाउंट रिसीव किया है इसे शल नोट भी कंसेड़ अमाउंट पेट डिपोजिट वाली के पास में पर है जितना हम डिपोजिट करते हैं अमाउंट वाली के पास में उस पर जीएश्टी लगता है उसमें एक और रूल अगर जिसमें चांस तू विन है उसमें जितना आप फेस वाली बेट लगाते हैं जो भी अमाउंट पे करते हैं उसी अमाउंट पर जीएश्टी लगता है लोट्री की बात नहीं हो रही आप बेटिंग करते हैं तो जितना भी आपने प्रेस वाली बेट लगाया जितने की बेट लगाई है जो अपने अमाउंट पेकिया उसी पर जीएश्टी लगता है तो देखेंगे एक आर्टीप का क्वेश्चन है यह आपकी आर्टीप में देर रखाया थिक आर्टीप की सब्टेट क्लास है वहां से देख सकते हैं आप वहां मैंने करा हुआ वैसी यह कर रहा है कि एक फोर्चून ओनलाइन गेमिंग प्लेटफोर्म है यह यहां पर गेम्स अवेलेबल कराते हैं अपने पोर्टल पर अब दिसंबर महीने में प्ल आपने डिपोजिट किया 10,000 इंकलूडिंग GST हां जी तो रूल 31B के कोडिंग यह 10,000 आपने जमा करा है इसमें से GST हटा कर क्योंकि तो इंकलूडिंग GST है ना 28% GST का रेट नीचे दे रखा है तो आप कैसी निकालेंगे 10,000 इंटू में 800 वैं 128 करकर यह आपकी वैल्यू तो रूल 31B में यह आपके वैल्यू आगी 7.2 इस पे आप GST करेंगे यह फिर 28% लगा तो यह आपका 218 GST है ठीक है ठीक है जी तो आपने 10,000 पर आपने जमा कराए हैं यह आपके कहां पर अविलिबल हो जाएगे जी यह करें कि 10,000 जो आपने जमा करा है एक मास्टर वैले वैलेट बना हुआ वहां पर आपको अविलिबल हो जाएगे आप इसको यूज कर सकते हैं फिर आगे अब इस दरजर में से फिर आपने कहा किया 2000 यूज किए एक वर्चुल रेसिब गेम खेलने के लिए और इससे क्या हुआ आपने जी तो आपके वैलेट में से इस 10,000 जो के नाम से दो जार एक चोटासी आपने निकाले नहीं क्योंकि यह लेस होके आपको 60,000-812 रुपए यही मिले हैं खिलने के लिए तो यह लेस हुआ अब 2,000 आपने निकाले हैं 10,000 आप जीतने हैं तो यह आपके याड हो जाने हैं इसके अलावा अब यह सेकिंड पॉंट म के मैंने आपको हुआ आटिप्यों के क्लास में बताया हुआ है तो अब यह रूल 31A के हिसाब से जितने के आपने बैट लगाई थी प्लस GST यह आपको देना पड़ेगा यह एक्स्क्लूडिंग GST है तो 11,000 पर 18% लगाएंगे तो 11,000 पर हमने 18% लगा यह 30,000 रस्य होगे तो आपके वैलेट में से आप 11,000 भी निकल जाएंगे और यह 30,000 रस्य भी निकल जाएंगे तो अब आपके पस नेट यह पड़ा हुआ 17,30 अब इसने अगली लाइन में बोला भी यह है कि आप यह 17,30 जो आप अपने बैंकों में ट्रांस्फर कर लिए तो यह क्वेश्च के चेप्टर से हैं हैं अब एक आइगा किया यह यहां पर भी आपन ही है तो यहां पर तो भी जिए हां जो हां गाली यह अ happy यहां अच्छा इसके बाद मैंने कुछ प्रोसेजर अवंडमेंट नहीं है यह अवंडमेंट हम उसी चेप्टर में जाकर ही पढ़ लेंगे जैसे रूल 8 और रूल 14 में आमनमेंट हुई है क्या एक रूल 14 में एक रूल 14 का फोर्म है आरीजी 10 यह यह यूद हो रहा था किसके लिए अब यह ओनलाइन मनी गेमिंग वालों के लिए भी यूद होने लगा है जो बाहर वाली कंफ्रीज हैं और मनी गेमिंग में सर्विस दे रहे हैं तो इन फोर्म को उतने आमन्ट कर दिया एक रूल 8 में लेखा हुआ था यह यहां पर नॉर्मल इंडिया वाल बंदा अगर को वहां थे ओनलाइन मनी गेमिंग को भी हटा दिया क्योंकि उतके लिए रूल 14 में अलग से आरे जी बन दिया तो यह वाले प्वांट्स में रजस्टेशन के टाइम पर वहां दिखाता हूँ आपको ठीक है यह तीर पाच अबंदमेंट होई हैं और अलग-अलग रूल्स मे यह मैंने वहां उन-उन चेप्टर में भी डाली हुई है ठीक है तो मैं यह वहां दिखाता हूँ आपको यहां हमारी यह चेप्टर 5 के अबंदमन्ट कंप्लीट होती है अब आएंगे चेप्टर 6 पर और यह पहली अबंदमन्ट यह मैं आपको बता चुका अभी पीछी य लगेगा पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिए नहीं तो चलते हैं आगे हां जी पढ़ लिया जी चले आगे जी सर चले आगे तो आईए आगे बढ़ते हैं Amandment No.20 रूल 28 पर पहले तो सीजी सीजी अमेंडमेंट की बात करते हैं जो नोड दे रखा है क्या अगर corporate guarantee दी जाती है अगर बैंक से लोन दिया जा रहा है और उसके लिए गरंटी दी जा रही है तो किस वेल्यू पर GST लगेगा जी जितने की गरंटी दी उसका वन परसंट निकाल लो दूसरा गरंटी देने के लिए जो आपने अमांट पे किया है वह अमांट दोनों में से गरंटी दी गई है इस इडियेत घुड़ी लोग या गारंटी जितने की दिया उसका वरन परसंट विचेवर इस हाय इस वल्ली पर जी रहते लेगा एक और सर्कुलर एक पर्सनल गरंटी डिरेक्टर भी दे सकता है लोन अगर आप बैंक से लोन ले रहे हैं तो डिरेक्टर पर्सनल गरंटी देता है और आपको मैं बता दूं यह कंसीडरेशन चार्ज नहीं कर सकता तो सवाल यह है कि जो पर्सनल गरंटी डिरेक्टर ने दी बैंक से लोन लेने के लिए कंपनी को उसने उसने कोई पैसे नहीं चार्ज कि पहला कोश्चन है क्या इसे सप्लाई माना जाएगा दूसरा क्वोश्चन है क्या इस पर जीरस लगेगा अब इसके लिए जवाब ध्यान करें रिलेटिड पर्सन की डेफिनेशन में डारेक्टर और कंपनी को क्या मान रखाए जी रिलेटिड पर्सन एक दूसरी कंपनी के डारेक्टर पार्टर है तो डारेक्टर और कंपनी को उन्होंने क्या मान रखा रिलेटिड पर्सन ओके तो रिलेटिड है अब अगला कि क्या सर्विस माने जाएगी आपने schedule 1 में पड़ा हुआ होगा कि यह अगर service माने जाएगी even without consideration schedule 1 में B, R, A import schedule 1 are related person और distinct person के बीच में बिना consideration के supply भी supply माने जाती है तो यह supply है अब सवाल है कि GST लगेगा कि लगेगा क्यों गयों क्यों क्यों टेक्सेबल value 0 ली जाएगी आप वह क्यों rule 28 कहता है open market value लेंगे अगर related person के बीच में attraction है यह destined person के बीच में attraction आप open market value लेंगे हम कहने हम open market value 0 लीगे और चूंकि open market value 0 तो ट्यक्स नहीं पे होगा स्केब चैन से क्लिए के सर्कूलर में लेखा हुआ है कि जो डिरेक्टर है कंप्नी से परशनल गारंटी देने के अगर कंप्नी लोन ले रही है बैंक तो उसके पैसे नहीं चार्ज़्ज़ दा सकते हैं. No consideration can be paid to director. तो जब payment दी ही नहीं जा सकती फिर तो value 0 लेनी पड़ेगी न? सब यह क्या बात है? payment नहीं दे सकते हैं. फिर भी तो value नकाल सकते हैं. बबन-market value. अब सुरू एक और बात. एक Valuation के चप्टर में एक आपने Rule 32-7 बढ़ा होगा बढ़ा है आपने हाँ जी मैं एक बार दिखाऊंग आपको ऐसा Rule 32-7 यह सिरफ Service Provider के लिए है यह कहता है हम Services के नाम Notify करेंगे अगर यह Distinct Person के बीच में Service दी जाती है और उस Distinct Person जो Head Office ब्रांच है जैसे अगर Recipient को Full ITC मिलता हो तो हम Value Nil माने है हालकि यहां Service कोई Notify नहीं की लिए Distinct Person के बीच में अगर कोई Service जाती है हम Value Nil मानेगा अगर उसे Recipient को ITC Full मिलता है यहां Services के नाम Notify करेंगे Notify नहीं किया गया भी जा इसी का उन्होंने Inference उठाते हुए यहां Servler में Clarify किया है क्योंकि यहां पर Service की बात है यह बस यहां पर Related Person की बात है इन्होंने बोला कि हम यहां पर क्योंकि Director Company से कोई पैसे चार्ज ही नहीं कर सकता हम Value 0 ले लेगे तो इसका मतलब क्या हुआ जी इसका मतलब यह हुआ अगर Corporate Guarantee है फिर GST की बात है अगर Personal Guarantee Director दे रहा तो GST की बात नहीं है कि OMV 0 ली जाएगी जीरो ली जाएगी जीरो जीरो अब सुनो आगे की बात आर्वी ने बोला था आप अगर उस Company के Director है तो आप कोई भी Commission Guarantee नहीं चार्ज कर सकते Guarantee Commission नहीं चार्ज कर सकते यह डारेक्टर हो गया इस Company से रेजर्ट से पेसे खर्णी सेन अगरे चार्ज कर सकता है तो अगर वो पैसे चार्ज कर रहा तो फिर जितने बी पैसे चार्ज कर रहा हुत पसमक्राइगा इस सरखु कर्ण है झेर ही किया तो दिर्में हवर भी केसिविग्स, और अगर binder Buffalo प्रवाईड गरंटी इस नो लॉंगर चनेक्टेड विज दा मेनेजमेंट। अब उन्होंने अपनी डर्रेक्टर से रटारेमंट देदी अपनी वहां से रिजाइन कर दिया लेकिन उनकी अभी चालू है नए मनेजमेंट से डर्रेक्टर से गरंटी दिला दो जो नए डिरेक गरंटी बैंक वाले मानी नहीं रहे तो अब ये पुराना डिरेक्टर जो है अब तो डिरेक्टर रहा नहीं अगर अब ये कमीशन को चार्ज करता है कम्प्ली थे तो इस पर आप जिसकी लगेगा तो जितना रेमनरेशन पे किया गया इस पर गारंटर को उस पर जिसकी लगेगा और यहां पर नया रूल आ गया यह यह वन परसेंट ऑफ़र्ड और एक्ट्र विजविज़ाइश्ट लगता है तो फिर से क्लैरिफाइब कर दे क्या को जमीटी की वेल्जु भी है उस पर जिसकी ली और मों कितनी है वन पर इंटी आमाउंक और एक्ट्री। विजविजविध और लिकिन जो पोस्विज़ गररंटी है अगर डार्टर रहा जिए रहा जिए नहीं है लेकिन डार्रथर का इनol पनानी रहा कहता है अगर डिस्टिंट या रिलेटीड परसन है तो गल्यू कैसे निकालेंगे रूल 28 में बता हुआ क्या सबसे पहले हम लेंगे ओपन मार्केट वेल्यू अग्जामपल जैसे हैड ऑफिस और ब्रांच अलग अलग स्टेट में है या एक स्टेट में अलग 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 स्टेशन तो इसके लिए हम बात करें सबसे पहले ओपन मार्केट वेल्यू अगर अगर यह भी पॉसिबल नहीं है तो रूल 30 या 31 के साथ से वेल्यू निकाला कर कि अगर रिसीपेंट को जैसे हम ब्रांच की बात कर एंगर घुट्स ने जो इन्वाइस में वेलुड होगी उसे ही ऑपन मार्केट वेल्यू मान लिया जाएगा क्या क्या और अब्रांच को 구स बेचे हैं तो जित laboratories बिल बनाके दिया head office ने उसी को ही उसी value पे GST दे दे उसी को open market value मानने के शर्थ यह उस branch को उनुट का 100% ITC मिलता हूं reason कहा है जी अब इसके पीछे जितने का भी बिल बनाके दिया उसी को open market value value मानने की क्योंकि branch जब आगे बाइर को बेचेगी तो full value पर बेचेगी अगर हम इन्वाइस में 50 रपले के 100 रपले के 200 रपले के एक रपले के उसको क्या प्रब्लम है भी क्योंकि जब ब्रांच आगे बाहर को बेचेगी तो कोई circular नहीं है तो मैं इसी पॉइंट का बडिसक्स कर रहा हूं सुनिया जा रहा है हाजी सर यह 100% ITC का क्या मतलब है 100% इंपूट का मतलब क्या है इंपूट क्रेट है 100% हाजी हो सकता है head office में जो ब्रांच को दिया ब्रांच को आगए फ्री में बाटना हो फिर ब्रांच को क्रेट ने मिलेगा फिर 17-5 में क्रेट ब्लॉक है तो जैसे अगर ब्रांच को दिया होते उसका पूरा क्रेट मिलता हो तो फिर head office ने जितने कभी इन्वाइस बना कर दिया होगा उसे अब इस से रिलेटेट कुछ बाते सुन लिए क्या सुनो ध्यान से सुनो अब एक सर्कुलर आया head office में कोई internally generated service दी है ब्रांच को वो service देने के लिए head office का स्टाफ वया होगा उसको स्टाफ को salary देती है head office ब्रांच पर वो को service देने के लिए ठीक है तो सवाल यह है कि अगर head office ब्रांच को को कोई internally generated service दे रही है तो क्या उस internally generated service की value निकालते समय जो salary है अपने स्टाफ की वो अलिकोस इंकलूड करनी है या कोई और element इंकलूड करना चुरूरी है वहाँ सब्सक्राइब किया head office ने जो ब्रांच को service दी जितने का बिल बना कर दिया हम उसी को ही पूरी value मान लेंगे हमें कोई problem नहीं है चाहाँ salary ना भी करें क्यों क्योंकि ब्रांच को फुल आईटी से विलना है फिर ब्रांच आगे जब बायर को पूरी value निकाली हो या निकाली हो तुम जितने भी value निकाली हो उसी पर ही हम उसी को open market value मान लें ठीक है एक सवाल उठा कि head office अगर इन्वाइस ही नहीं बना के देता कई केसी जासी हुए head office इन्वाइस ही नहीं बना के देरा ब्रांच को तो तब उन्होंने बोला कोई बात नहीं अगर ब्रांच को पूरा credit मिलता है तो उसको value को हम zero मान लें कोई जीस्टी देने जीरोत नहीं आहा हा हा मज़े ही आगए फिर तो यह कई problems थी इंडस्ट्री में उन्होंने अब इसको clarify कर दिया एडवांस में कोई अलग अलग जज्जमेंट आ रही थी सब्सक्राइब को एक अगर ब्रांच को फुल आईटी सी नहीं मिलता अगला सवाल पूछा गया है अगर ब्रांच को फूल आईटी सी नहीं मिलता फिर head office branch को जो service दे रही है क्या उसमें salary cost include करना जरूरी है सीबे इस ही करता कोई बात नी मत include करो आओ जिरा इसके लिए जो circular है यहां देखने है हाँ जी amendment 21 देख रहे हैं जी next head office is mandatory required पूछा है क्या उसे invoice issue करना जरूरी है for internally generated services और दूसरा सवाल है क्या cost of all components including salary cost of head office be included क्या इस internally generated service के लिए जो head office का staff लगा होगा उसकी salary के भी cost उसमें include करनी है while calculating the value for service provided by head office to branch office HO मतलब head office, BO मतलब branch office when full IITS is available to consent to you जब branch को full credit मिलता है तो इन्होंने clarify किया है ज़रा देखेंगे value declared in NYSE deemed to be open market value यह आप पर के हैं वहांपे अगर ब्रांच को full credit मिलता है तो जितने का बिल बनाके दिया head office ने ब्रांच को वही value ही ले ली जाएगी यह irrelevant है कि हमने उसमें salary course include करी या कोई course include करी या नहीं करी अगर हमारी branch को full credit मिल रहा है तो number two recipient view is eligible अगर full credit मिलता है और head office ने कोई GST देने की रूद नहीं है तो कोई GST देने की रूद नहीं है तीसरा question अगर ब्रांच को full credit नहीं मिलता फिर क्या salary course include करनी है नहीं आंथर पड़िजे cost of salary of employee of the head office in internally generated invoice to beo is not mandatory required to be included where full input appraising not apply तो जरूरी नहीं है कि तब भी आप include करे एक must circular industry के फाइदेगाईश हुआ है अब जो अगला circular है यह IECI की amendment में भी नहीं है IECI नहीं इसे include नहीं किया ना अपने study mat में ना amendment में तो हम इसे discuss नहीं कर रही है दो जो मैंने revision classes आपकी YouTube पर डाल रहे हैं उसमें यह discuss किया होगा short में ठीक है अब हम आते हैं अगली अमेंडमेंट पर अमेंडमेंट नुबर 22 हाजी कुछ होते है रिस्की अससी उसके लिए registration देते समय हम आधार verification के साथ साथ हम biometric base उस बंदे को बुलाते हैं उसकी आखों की फोटो लेते हैं उसकी फोटो लेते हैं उसकी फोटो लेते हैं उसने जो डॉकुमेंट registration लेते समय अपलोड किया है पोटल पर उसकी original copy चेक करते हैं तो उनका biometric base आधार verification होता है यह वाला applicable था गुजरात में पुडुचेरी में भी अप्लीकेबल कर दिया गया है अगली अमेंटमेंट में नहीं डालिया वैसे नेक्स अमेंटमेंट यह तो मैं आपको अभी करा के आही चुका अगर online money gaming company outside इंडिया की है और इंडिया में सर्विज दे रहे तो इसका अगली अमेंटमेंट देखेंगे एक आपका section 23 है exemption के लिए section 23 2 में exemption notification issue किये जा सकते हैं गोवर्मेंट इसमें exemption notification issue कर सकते हैं इसमें उन्होंने एड कर दें यह शुरू के यह वने पाइंट क्या retrospective override कर दिया मतब जुलाई 2017 से GST applicable हुआ था section 23 2 ने section 22 को एक जुलाई 2017 से ही override कर दिया है अब इसका क्या फरक पड़ा उसका meaning समझे exemption notification पड़ रखा होगा इस section 23 2 में अगर कोई बंदा सिरफ सिरफ कौन सी supply कर रहा है जिसमें GST reverse charge में recipient को देना है मालो जैसे एक advocate है advocate service दे रहा कि इसको business entity को बड़ी business entity को तो यहाँ business entity को reverse charge में GST दे रहा होता है तो क्या advocate को registration महाफ है ऐसा एक exemption notification है जिसमें लिखा हुआ है कि अगर आप सिरफ वही supply करते हैं जिसमें reverse charge में recipient को GST देना होता है तो आपको registration कराने जरूत नहीं है अब एक सवाल उठता था मानलो इस advocate की turnover 20 लाग से cross कर देए फिर से registration कराना का नहीं कराना क्योंकि section 22 में कहता है कि 20 लाग ते उपरो विजा registration कराना है और इसकी service taxable एक दम थोड़ना है बस फर्क क्या है कि advocate जो service दे रहा उसमें service उसमें GST कोन दे रहा तो सवाल यह था कि advocate को registration कराना कि नहीं कराना section 22 में ऐसा नहीं लिखा हुआ था कि हम override करें section 22 को अब इन्होंने यह लिख दिया है तो यह doubt arise होता था कि भले ही यहां पर exemption है section 23 में लेकिन section 22 को तो override नहीं कर रखाना तो क्या registration की liability बनेगी कर नहीं बनेगी तो अब इन्होंने उस जो doubts तो खतम कर दिया यह section 23 में exemption issue हो रही है exemption notification issue हो रही है यह section 22 और section 24 को override करने है तो आपके turnover advocate जी आपके turnover जब 20 लग से close भी करके तब भी आपको registration कराने की जिरूरत नहीं है क्योंकि section 23 2 में आपके लिए exemption है और section 23 22 और चलते हैं इसके बाद आगे तो मतलब एक clarification amendment है ओके नेक्स section 20 यह section 24 से लेटेड़ एक amendment आपको मजेदार अभी हमने compensation scheme में बात करी थी ना कि registration में amendment है वही आ रही है क्या एक बार इसे हम slide से दिखाते हैं आपको वह यह सुनिया जी मिस्टर ए देहली का है Amazon के through Miss P को goods बेच रहा है Miss P क्या करती है जी यह Amazon की website पे जाती है phone select करती है या कोई जो भी mystery goods बेचता वो select करती है और Amazon को order देती है Amazon को ही payment देती है Amazon क्या करता है अपनी commission काटके बाकी पैसे इसको देता है और इसको बोलता है तेरा order आए हुआ तो goods बेच वहां पर अगर आप इंट्रस्टेट देली वाले ने देली वाले कोई बेचना अगर आप इंट्रस्टेट सप्लाई कर रही है और आपकी त्रेशल लिमिट दस बीच चार्टिस जो भी है अगर उससे कम है तो रजस्टिशन कराना यह जोग नहीं लेकिन अगर यह क्रोश हो गई फिर आपको रजस्टिशन कराना बढ़ेगा मंदब आप बुट्स ए कोमर्स ऑप्रेटर के थ्रू बेस सकते हैं बिना जीएस्टी लगाए हो बिना जीएस्टी लगाए हो अगर आप सिरफ इंट्रस्ट अप्लाई करते हैं तो सिरफ इंट् अगर इंट्रस्ट एक रपाकी थे सेल करें लिए लिए तब जरूरी है जब रस्टेशन लिमेट ते ग्रोफ करते हैं तो जैसे अगला है अब मिस्टर ए ने जो है मिस्ट ये यूपी की है इसे बेचना है अब इंट्रस्टेट सेल है तो यहां पर मिस्टर एक रस्ट जरूरी अब इन्वाइस में आई जीएस्टी चार्ज करेगा और यह एमेजन जो है टीस क्लग कर लेगा तो अमेंड्मेंट क् है अगर इंट्रस्टेट्स अप्लाई करनी है गुड्स की गुड्स की गुड्स की गुड्स की गुड्स की गुड्स की तो फिर रस्टेशन लिमिट से कम है तो मिस्टर को रस्ट करानी है और मिस्टर जब रस्टेशन नहीं कराएगा तो टीस की बात भी नहीं आएगी क्य तो सर्विस के लिए पहले से ही था क्या सर्विस के अगर सप्लायर है चाहे वो इंट्र स्टेट एको के थूदे तर्य इंट्रस्टेट रेश्टेशन तरही कराना है जब थ्रश्ट लेमिट 10 या 20 लाग जो आप्ली के बन होती है वो करोज करते है अगर 10-20 लाग से कम है तो जैसे यह थ्रेश्वल क्रोस हो गई तो यहां पर फिर गुष्ट की तरह हो जाएगा इन्वाइस में जी एस्टी चार्ज करेगा और यह यही चीज आप अपनी अमेंडमेंट में देखिए हमने लिख कर दिया आपको एक अजी इस तरफ अनलेसिस में कहा लिखा सप्लार सपिलाइंग अगर इंट्रस्टेट इको के स्प्लाइं के चूरो करें यह clean है और इस तरह बढ़ते हैं है यहां जो गोड्श सर्विस के सप्लाइइको के थ्रू करते थे हैं यह। लेकिन थ्रश्वर लिमिट किसकी बीस लाग यह दस लाग की दस लाग किस के लिए मने पूर मेंझुरम तुछ ना कर गए इन के इस वह सब अगर आफ सर्विस की सब्लाइभ करते हैं सर्विस जाए इंट्र रहा इंट्र इसके लिए कोई बात नहीं लेकिन गूर्ट के लिए ऑन्ली इंट्रा गुट के लिए इसके लिए इसके लिए ये कुछ नॉर्ट इसके लिए इसके लिए एक notification 34 oblique 23, जो goods का supplier है, उसे कुछ ये 8 काम करने पड़ेंगे, इसके लावा, जो e-commerce operator है, जैसे Amazon, उसे ये 4 काम करने पड़ेंगे, जो Mr. A, Amazon के through goods बेचना चाहता है, और वो registration नहीं कराना चाहता है, तो ये registration exempt कराने के लिए, जो goods का supplier है, जो eco के through, Amazon, example, Amazon के through, वो goods बेचना चाहता है, तो इसे registration exempt कराने के लिए, ये कुछ आठ काम करने पड़ेंगे, मोटा मोटी तोर से मैं बता दू, इसमें आठ काम में क्या बता हुआ है, जो Mr. A, eco के through, Mr. A, ये जो eco के through, ये goods बेचना चाहता है, इसे आठ काम क्या करने है, आठ काम क्या बता है, मोटा मोटी तोर से में लिखा हुआ है, इंट्रा स्टेट सप्लाई करने हैं इंटरने, और दूसरा इंट्रा स्टेट सप्लाई है न, ये पढ़ते हैं, अन्रॉल्मेंट नमबर लेना पड़ेगा, जी एसटी पोर्टल पर कुछी दिटेटियल सब्मिट करका, अन्रॉल्मेंट नमबर लेने के बाद ही सप्लाई कर सकता है, क्या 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 बता हूँ, जो Mr. A के लिखा हुआ है, Mr. A क्या कर सकता है, Mr. A इ यह पढ़ते हैं Mr. A को Mr. A को कैसे रेस्टेशन एक्जम्ट है Central government exempt from obtaining रेस्टेशन रेस्टेशन 23 to person suppliers यह Mr. A की बात हो लिए example Mr. A यह Mr. A की बात हो लिए Mr. A making supply of goods through an eco यह eco कोन है Amazon example हम लेती है Amazon की बात हो लिए ठीक है तो Mr. A के ऊपर हम रेस्टेशन माफ कर देगे प्रिवेस यह में भी और पानेशेंशन अभी अभी रेस्टेशन लिमिट से क्रोश कर गई तो रेस्टेशन करा लेगा ना इंट्रास्टेट एको के थूव बिना रेस्टेशन के Mr. A एको के थूव यहां 10 बीच लागते कम है तो रेस्टेशन बिना क्राए इको के थूगुर्स भीट सकता है यही तो कहानी बताने जा रहे है अगर यह प्रेइंगल स्टेट में इसकी दुकाना है उसके लिए चाहता है कि मैं इसी स्टेट में ही supply करौँगा देहली में वे करगा तो देहली के लिए रुपित कर सकता है ध्यान रहेएं इंट्रस से supply नहीं भी सकता ये इसके लिए सेंड हमेन नंबर लेना पड़े य। अब ये कुछ दिटेल्स पैन जिस स्टेट में वो भेशना चाहता है वो स्टेट का नाम वो अपना अड्रस उस दुकान का ये सप्लाई करने से पहले इसे इसे पोर्टल पर इसे डिकलेर करना पड़ेगा यह डिक्लेर करने के बाद इसे एंडॉल्मेंट नंबर मिल जाएगा और एक ही नंबर मिलेगा स्टेट के लिए एक ही नंबर मिलेगा स्टेट के लिए यह एंडॉल्मेंट नंबर लेने के बाद ही यह माल बेश सकता है और यह एंडॉल्मेंट खतम हो जाएगा जैसे आपने ले लिया जैसे अपना वे काम है जी बड़ा सिंपल तरीके से मैंने हैंडिंग बना ना ने तो यह काम करने हैं अप अप इंट्रस्टेट सप्लाई कर सकते हैं और यह सप्लाई भी एंडरॉल्मेंट नमबर लेने के बाहिए रिने के लिए के लिए ओडने अब ये तो बात हुई Mr. A कि अब Amazon को क्या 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 काम करने है इस बंदे से लेड़े अब मेरा कुश्चन सनो Amazon को तो TCS क्लेक्ट करना होता है लेकिन ये तो बंदा रेस्टेशन माफ है तो जब तक माफ है क्या TCS क्लेक्ट करेगा ना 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 तो आई ये जना देखें है अजी स्पेशल प्रोसेजर क्या क्या फोलो करना होगा इन रस्पेक्ट करना होगा इस एको को जो लोग एक्जम्टेशन से हम कबिशन सप्लायर की बात नहीं कर रहे है ये रस्पेश्टेशन एक्जम्ट है इसके लिए इस एको को क्या रस्प्रोसेजर को लो करना एको अलाओ करेगा गुड्स के अप्लाई अफ्टर नबर दो यह इस एंडरत आप्लाई नान निकरने देगा नमबर तीन कि इसका रस्टेशन इन प्रेस्टाइशल करीए रहे है वह इस एको बदाने क्यों होगे विए जिस Mr. A ने मानलो अठार लाग की तेल कर रही है तो यह ECO Amazon बता रहा है डिपार्टमन को जैसे ही 20 लाग त्रोश करेगी उसको वो नोटिस आ जाएगा आ जाएगा अरे तुमने रस्टिशन रहे हो तुमने अभी तक रस्टिशन लिया तो यह इसलिए कंट्रोल रखने के लिए इसको बोला गया है ECO तेरे थू यह जो एक्डम्टिड बंदे अन्रॉल्मेंट लेकर माल बेच रहे हैं उसकी डिटेल तु जी एसके रेट में हमें देता रही है हमें देता रही है अच्छा जी अगर मल्टिपल इको इन्वोल्ड है एक ट्राजेक्शन में तो कौन से यहां पर हम इको की बात करें है उस इको की बात करें है जो फाइनली रिलीज करेगा पेमेंट को किसको सप्लायर को यह वाला पॉइंट आपको वैसे टेस्यस में भी तो क्यां खोएं नहीं जाता है महां बेटर समझ में आएगा मान लीजिए आखि ऐक बायर है भायए टिकाए इसने एको वर्ण को अपनी वेब साइट को ओर दिया यह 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 एक ओर दूसरी वेब साइट को जानता है सप्लायर को डिरक्ली नहीं जानता तो इसने eco2 को order दिया अब eco2 supplier को बोलता है कि यह वाला माल इस बाइर के पास देजो तो कह रहे हैं यहां पर यह responsibility पूरे करने की जम्मवारी किसकी है इस eco की जो supplier को payment कर रहा है जो finally payment release कर रहा है तो इसकी जम्मवारी है यह सब काम करने की तो यह वाली बात अभी वहां पर भी आएगे TCS में और क्लियर हो जाएगा हां जी इस पर एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नमर 15 यह मैंने RTP के क्लास में करा हुआ है क्या है बिंदू सारा गुर्स बेचने का business start किया है अब यह eco के थूप भी गुर्स बेचना चाहता है बिन यही सेम कहानी जो आप वहां पढ़के आए है कि यही सब चिपका देनी है जो आप वहां पढ़के आए हैं यही सब चिपकानी है और यह यह वाली है यही eco को सब्सक्राइब करेगा और यही यहां पर बताना है बात ख़ता है चलते हैं इसके बाद हम आगे हाजी यह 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 अभी थोड़ी देर पहले हाँ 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 मैंने आपको बताया था कि एक नॉर्मल बंदा जब रस्टिशन के अप्लिकेशन लगाता है तो एक आरी रजी 01 फोर्म है इस फोर्म में एप्लिकेशन लगाता है इसके पार्ट ए में वह अपना पैन नंबर बताता है जैसे अगर आप GST.GOV.IN पर जाएं आपको अगर रस्टेशन कराना तो सर्विस में आप यहां पर कहां जाएंगे रस्टेशन में यह जो आपका उपन हो रहा नियूरेशन में आपको यहां पर पैन और यह स्टेट का नाम डिकलेर करना होगा पैनτοरी करना तो यह किसके लिए है यह पर सब्सक्राइब करनाि इस का नाम आलसा उपना रस्टार सप्लायर है उपाफ़िस SY merchant को फोड़ थे जो यह ओनलेन मनी गेमिंग वाली कंपनी जना वो जो ड्रीम एलेवंज की टीम बन वाले अगर यह सप्लायर बाहर का है तो इसके लिए भी आरीजी जीरो बन नहीं है क्योंकि इनके लग लग पौन था आरीजी बन जी तो इनको हटाया रखा था न यहां पर यहां पर यहां यहां पर यहां से हटा दिया तो यह चोटी इस पर क्या सवाल पूछेगा ऐसे सिमिलर रूल 14 यह है रूल 14 यह आपका आरीजी यह प्रसक्राइड फूम आरीजी वन जीरो फूम था यह वाला फूम बनना इनको तो यह वाला फूम अभी तक कोन भरा करता था OIDAR के फूम में अमेंडमेंट की गई है इसमें जो आपका on and money gaming वाला है वो भी इसमें इंक्लूड किया गया है फूम को अमेंडमेंट करके तो यह वाला फूम बने गई तो यह वाला फूम पूछेगा एक्जाम के लिए अब हम आते हैं next हाँ यह अच्छी है क्या हाँ जी चार बंदे इनको रजस्टेशन वैसे रजस्टेशन मिल जाता है 7 डेज में लेकिन यह हैं रिस्की बंदे इनको रजस्टेशन 30 दिन में मिलता है कितने दिन में 30 डेज में कौन पहला जब आप अभी हम उपर बात कर रहे थी यह जो आरेजी 01 भर रहे थे न यह तो अभी आपने पार्ट अभरा था इस वाद पार्ट भी भरते हो जब पार्ट भी भरते हो तो वह पूछता है आप अपना आधार वेरिफाई कराना चाहते हूं कि आप अप्ट नहीं करते एं आपके पास अधार नमबर नहीं है कि तो डिपार्टमेंट को लगता है आप रिस्की बन दें आपकी प्रमाइसेश्ट पे पहले चेक कर लिए तुम्हें देना भी बनता और नहीं बनता फिर हम तुम्हें तीस दिन में रिष टेशन दें वहां पर प्लिक करते हैं तो पार्ट भी भरते टाइम पर आपके पास में लिंक आता है लिंक को ओपन करके वहां पर कराया नहीं आधार वेरिफिकेशन आपके लिंक क्लिक करके वहां पर आधार नंबर नहीं डारा तो आप अधार वेरिफिकेशन आपने आधार वेरिफिकेशन करने के बाद दूसरा आपने आधार वेरिफिकेशन के लिए पार्ट भी भरते टाइम पर तो यह दो हो गए तीस तुसरा इसे हम बोलते है रिस्की असस्सी, आपने आधार वेरिफिकेशन के लिए ओप्स किया कराया भी, लेकिन हमें लगता है इपाटमेट को लगता है कि तुम रिस्की वन्दे हो सकते हो, रिस्क पैरेमेटर को आपको किसी एक जगा पर बुलाया जाएगा प्रस्क्राइब लोकेशन पर वहां आपकी आखों की फोटो ली जाएगी जैसे वह आधार नहीं बनाते वैसे आपकी फोटो ली जाएगी आपने जो डॉकुमेंट अप्लोड किये थे पोटल पर उसको उसके औरिजिनल कपी चे हम आपकी प्रिवायिशत पर चेक करने हैं असल मेरे वहां पर बिजन्स कर रहे हो यह नहीं कर रहे हैं फिर फिजिकल्वेरिफिकेशन के बाद हम रख्रिशन पर एक लास्ट प्रप्र प्रोफिसर अगर लगता है कि आपका वेरिफिकेशन होना चीए प्रिवायिश का ठीक पहले लिखा हुआ था कि उस बंदे की जिसने रेस्टेशन लेना है उसकी प्रेजंस में होगा यह वर कार्ड दिये गए यह कार्ड दिये गए यह उपर पड़ो क्या लिखा हुआ है प्रेजंस अप्लिकेंट फॉर फिजिकल वरिफिकेशन है वह हमेशा तुमार लिए बैठ जरूरी नहीं आपका स्टाफ आपका अंपलोई है उसकी प्रेजंस में भी हो सकते जरूरी नहीं कि वह बंदा खुद आए ठीक है तो यह एक अमेंडमेंट की गई है नमबर दू इसी वजह से रूल 25 वरिफिकेशन करने आए तो वहां कि आपकी फोटो लेंगी आपकी प् से रिलेटेड होता था तो उस रूल 25 वर्ण बंद की गई है तो जो उपर हम चार केसे कर रहे थे इसमें से पहले तीन के लिए कौन-कौन सा आपने आधार वेरिफाई नहीं कराया दूसरा ओप्टी नहीं किया तीसरा प्रिस्क किया सकती है तो आपको रिफिकेशन तीस द पहले तो उसको आपकी प्रिमाइस पर आना पड़ाएगा पांच वर्टिंग पहले प्रिफिकेशन देने के बाद आपकी प्रिमाइस के फिजिकल करनी करनी चाहिए तो यही वेरिफिकेशन और report और photograph अफलोड कितने समय में करनी है यह report यह verification होने के 15 दिन के अंतरा फिर से बात करें रूल 25 में हम बात कर रहे हैं चार cases की जो पहले तीन cases थे आपने आधार ओप्ट करने के पाद वैरिफाई नहीं कराया दूसरा और वेरिफिकेशन रिपोर्ट बनेगी आपके प्रिमाइस से फोटो ले जाएंगी यह अप्लोड करनी है उस ओफिसर को कितने समय पहले तो पांच वर्किंग डिप है और जो चोथा केस है कि यहां पर ऑफिसर वेरिफिकेशन करता है तो वेरिफिकेशन होने के पंदा दिनमों से यह रिपोर्ट और फोटोग्राप अप्लोड करते हैं तो यह हुआ हमारा रूल 25 अब हम आते हैं रूल 10 इसमें भी आवन्मेंट हो कर देले के कहां है है का और आए अहला चैब आप रूस्ट्रेशन लेते हैं तो डिपार्ट्म calf 16 वाले क्वाले कहते हैं पहले जीएसटी का नंबर दो फिर फिर खोट आसरी को सब्रेंगी कोने का चलो तुम देंब्सेशन लेती तो दिपर haft सम्लेंदेले दूसरी अमेंडमेंट इन्होंने बोला या फिर अगर तुम GSTR 1 पहले पहले आप GSTR 1 जिसमें सेल वाइस बिल की डिटेल देती है कि मैंने कितना माल बेचा है एक 3B फाइल होती है जिसके टेक्स जमाव का साथ में तो पहले लिखा हुआ था तो यह अगर फाइल हो रही है यह 30 जिस पहले तो उस समय आप अपना क्या फाइल कर देंगे यह बैंक की डिटेल देगे यह तो रस्टेशन कराने के 30 दिन के अंदर अंदर आप अपने बैंक के डिटेल देदो या अगर आप GSTR 1 या इन्वाइस पॉनिशिंग फाइल कर रही हैं रस्टेशन कराने के बाद अगर आप 30 दिन से पहले फाइल कर रहे हैं तो विच अब अपने बैंक के डिटेल देदो क्यों भी बैंक के डिटेल देना क्यों जरूरी है कल को तुमने अगर अपनी यह सेल प्र टेक्स न दिया तो थो रहा बैंक के डिटेल देना जरूरी है और तुम हम तुम्हारा registration suspend कर देंगे तो अगली अमेंडमेंट इसी से related है rule 21a में अगर आप बैंक की detail यह जो अभी आप उपर पढ़का है rule 10a में तीजिन में देनी होती है यह अगर आप न दें तो हम आपका registration suspend कर देंगे हम आपका registration suspend कर देंगे और आपको registration registration नमबर वापस कब मिलेगा यह suspend कर दिया cancel भी हो सकता है अगर आपका registration भी हमने cancel नहीं किया है सिर्फ सिर्फ आभी suspend किया है तुमने बैंक के डिटेल दे दी रस्टेशन सस्पेंड हो रहा है rule 10a में बैंक के डिटेल ना देने की बजाती अभी रस्टेशन अच्छा इसके अलावा registration सस्पेंड कब हुआ करता था वह वही है क्या जैसे आपकी GSTR 1 में सेल के डिटेल जाती है आपने GSTR 1 में सेल के डिटेल में डाला एक करोड एक करोड के सेल दिखाई लेकिन 3B में जब टेक्स देने लगे तब 5 लाग पे ही टेक्स दिया तो आपका registration सस्पेंड हो सकता है दूसरा टूबे में ITC दिखता है टूबे में आपका ITC दिख रहा था मालो कितना दो लाग तुमने 3B में जो ITC ले लिया वो ले लिया पचास लाग तो आपने ज्यादा करें ले लिया तो आपका registration सस्पेंड हो जाता था और सच अधर अनालिस तो यह तो वहीं है जो पुराने पड़े थे amendment हुई है यह कि अगर आप बैंक की डिटेल सब्मिट नहीं करते हैं registration होने के 30 दिन में तो आपका registration सस्पेंड कर देंगे और उसके आपका registration कैंसल भी कर सकते हैं या बताओ क्यों ना हम आपका registration कैंसल करें आपको नोटिस आता है तो यह एक एड हुआ है और सास में यह एड हो गया कि अगर आपका registration कैंसल हो गया इस cancellation को आप रद कराना चाहते हैं cancellation को इस cancellation को आप रद कराना चाहते हैं तो उसके लिए उसके लिए आपको application लगानी होती है इसके लिए टाइम एक्स्टेंट हुआ है तो अगर registration आपका cancel हो है proper officer के तो आप registration को रद कराने के लिए 90 दिन में एक नभे दिन में आप अपनी यह रबोकेशन वाली एप्लिकेशन लगाता है यह यह रबोकेशन को रद कराना कि मेरे को रचेसरिशन नम्मर वापस दिदू में बिजनस करना चाहता हूँ तो उसके लिए आप मांनोरो आपका रजिशन इसलिए था या अपने रिटरण है नहीं करें के अगर टम ने करें तो आप यह अगर तो एक्सेंशन कों डूर लिगा करें रीजन करें करके commissioner या officer authorized जिसका level कम से कम additional commissioner या joint commissioner तो यह आपका extension दे सकता है इस 99 180 तो total यह इतने लेज में फिर आपको क्या करना होगा अपनी यह application लगानी है cancellation रद करानी हुआ ठीक है ओके आगे बढ़ते हैं अब इसके वाद यहां हमारा chapter 7 की अब हारी है chapter 8 ITC से related amendment हाजी पहला section 16-2 में तो एक एक clarificatory amendment है ना भी पढ़ाएं तो भी चलेगा क्या है सुनिए जी अगर आप रिसीपेंट आपने कुछ माल परचेस किया है और बिल की पेमेंट अगर आप 180 डेज में नहीं करते हैं supplier को तो जो आपने credit ले रखा था वह आपको ITC reverse करना पड़ता था या पे करना पड़ता था विदेंटर्स यह rule 37 में लिखा हुआ था लिकिन जो section 16 की language थी उसमें थोड़ी सी कमी पेशी थी तो section 16 की language को थोड़ा ठीक किया गया section 16 में सिर्फ लिखावा था कि यह section 16 में लिखावा था कि आपकी add कर लिया जाएगा output as liability यह नहीं बुलावा था कि वह reverse कर सकता है या पी कर सकता तो उस language को change कि है rule 37 के according कर दिया गया कोई खास amendment नहीं है बस clarification कर दिया है language को कि अगर आपने माल पर चेज़ कि या service लिया और 180 डेज में आप बिल की payment नहीं करते हैं तो क्राइट को reverse करना होगा with interest और यह interest जो है section 53 section 53 section 53 के according कर लिए अब इसके बाद अगला अगली amendment हजी एक rule 42 और 43 यह आपने पड़ा होगा ITC के chapter में जहां उन्होंने बता रखा है क्या कि exam supply में क्या include होगा क्या include नहीं होगा वहाँ पर कुछ ऐसा लिखा हुआ था क्या अगर गुष्ट ट्रांस्पोर्ट किये जाती है वेसल के थूँ इंडिया से outside इंडिया इस पे पहले exemption होती थी है सुनो सुनो इंपोर्ट नहीं करें एक्सपोर्ट कर रहे है गुट को अपने एक्सपोर्ट किया तो इंडिया से foreign country में क्या जा रहा है शिप जा रहा है तो इसके ट्रांस्पोर्ट पर GST माप था तीस नो दोजाल बाइस तक यह exemption खतम हो गई मतलब अब टेक्सेबल है मतलब अब क्या है टेक्सेबल है तो वह exemption विड्ड्रो हो गई तो मतलब GST पेवल हो गया तो यह वाला rule 43 में लिखा हुआ था इन्होंने यह कहना हम इसे include नहीं करेंगे तो इस इसके अब जरूरत नह ओमेट कर दिया है इस क्लोज को यहां से ओमेट कर दिया है नेक्स्ट एक और अवेंड्मेंट वो क्या supply of warehouse goods to any person before clearance for home consumption treated as exam supply section 17.3 में 17.3 में साथ में 17.3 के साथ ता rule 42.43 की explanation में क्या amendment हुई है इसमें amendment हुई है यह वाला four points क्या मैं एक बार पूरा ही बता देता हूँ आपको section 17.3 में आपने पढ़ा होगा IITC के chapter में हम इनहें exam supply मानेंगे क्या यह कोई amendment नहीं है जो अभी बता रहा हूँ ऐसी supply जिसमें recipient को reverse charge में GST देना है for example मैंने sponsorship की service दी कंपनी को यह firm को तो कंपनी यह firm को reverse charge में GST देना होता है तो मुझे तो GST नहीं देना राइट मैं XCM हूँ ठीक है मैं coaching की service देता हूँ यह मेरी taxable है ठीक है मैंने sponsorship की service दे दी इसमें RCM में company को tax देना है तो मेरे लिए तो क्या हो गई एक तरीके से exempt होगे मेरे लिए तो एक तरीके से exempt होगे ना फिर बेर दो टेक्स देना ने यह कहता था 73-1 इसे exempt मना जाएगा क्यों अब इसके पर लोजिक दोना हूँ CA ने जो coaching और sponsorship service देने के लिए जो input या input service common वारे यूज किये होंगे इन दोनों के लिए तो उसमें जो sponsorship के लिए यूज करे होंगे उसका credit ने मिलना चाहिए न राइट तो इसलिए इसे exempt supply मान लिया करते लिए ठीक है एंग्जम सप्लाई मान लिया करते लिए नंबर दू अगर आप share purchase लिए यूज करते हैं तो इसकी sale value का 1% एक्जम सप्लाई माना जाता है इसमें एक्जम सप्लाई में schedule 3 वाली activities को एक्जम सप्लाई नहीं माना जाता लेकिन इसमें से एक को पहले लिखा हुआ था एक को और लिख दिया गया है कि इन दो को schedule 3 की 2 supply को एक्जम सप्लाई माना जाएगा ऐसा आपने पढ़ रखा होगा लास्ट अब यह वाला अमेंडमेंट हुई है यह इसे भी एक्जम सप्लाई माना जाएगा आपने कस्टम के वेरहाउस में माल रखकर इंपोर्ट किया था कस्टम के वेरहाउस में रखा और वहां से बेज दिया विफॉर क्लियर इसे एक्जम सप्लाई माना जाएगा और वेल्यू क्या ली जाएगी जितने में ड्यूटी फ्री शॉप से अराइवल टर्मिनल पर इंट्रेंशल एरपोर्ट पर इंकमिंग पसेंजर को बेचा जाता है तो यह वाली बात समझ नहीं आएगा तो इसे मैं समझाता हूँ एक करता है हां जी हम बात कर रहे हैं किसकी इंटरेशनल एरपोर्ट पर एक होता है अराइवल एक होता है डिपार्चर जरा सुनिये इसके बारे में अरेवल डिपार्चर हां जी पहले हम बात करते हैं डिपार्चर की फिर हम अराइवल की बात करेंगे यहां पर अगर कोई इंडिया से फोरन कंट्री जाना चाहता है तो वह कहां ते जाएगा डिपार्चर टर्मिकल से तो वहां पर जो डिपार्चर टर्मिनल है वहां से अगर फोरन कंट्री जाना तो आप वहां से जाएगे अब यहां पर कुछ दुकानी है जिने आप ड्यूटी फ्री शॉप बोलते हैं मान लीजिए एक टूरिस्ट इंडिया में इसा वह बाहर जा रहा है मान लिए यहां पर वेट कर रहा अपनी फ्लाइट का तो यहां दुकाने हैं उसने वहां से कोई फोरन लिकर परचेज करी यह कुछ समान परचेज किया उसको वह कहां ले जाएगा विदेश में एक तरीके से तो वह एक्सपोर्ट हो गया जो इंट्रेशनल डिपार्चर टर्मिनल प कि अब बात करते हैं इंट्रेशन अर्ईट अर्वर्ट रूट रटी अंतर एंच्रेशन डशो लिए जोरी है यहां पर यहां पर ये क्या हैंड पर चीजो होती है पता है कितने है 50 लाग का कीमत बताओं असल में इसकी देख ले ना इस वह हैंडबेक को सर्च मारके 50 लाग का बैग है इसने यह हैंडबेक परचेस किया 50 लाग का कहां परचेस किया ध्यान रहे यह foreign country से इंडिया में आई है जानी रही है इंडिया से इंडिया में आई है तो वहां इसने duty-free shop से क्या पर्चेज कर लिया यह handbag पर चीज कर लिया कितने का पचास लागता तो duty-free shop ने जो इसे बेचा है इसके कोई GST चार्ड ने करें नहीं चार्ड करते क्यों क्योंकि यह एक तरीके से पहली बात इसे special warehouse माना जाता है यह custom area के control से बाहर माना जाता है तो इसलिए यह custom area में जाता है तो इस पर GST नहीं लगना तो इस duty-free shop ने जो बेचा क्या इसे एक्जम सप्लाई मान ले जी हां इसे एक्जम सप्लाई माना जाएगा ध्यान रहे डिपार्चर टर्मिनल की बात नहीं हो रही arrival टर्मिनल की बात है तो इस arrival टर्मिनल पर जो duty-free shop है अब यह incoming passenger है तो अब यहां पर यहां पर यह जो पर्चेस कर रही है यह duty-free shop इसे GST चार्ज नहीं करें यह कस्टम से कंट्रोल से बाहर माना जाता है तो यह क्या है जी यह इसे एक्जम सप्लाई मानेगी किस वेल्यू पर जितने में इसमें बेचा यह 50 लाग सप्लाई माने जाएग इस duty-free इंडिया में आना चाहती है तो फिर इससे यहां पर फिर इससे कस्टम इटी जो लेना हमो लिया जाएगे तो अब यहां पर लेकिन duty-free shop वाले ने इसे कैसे बेचा था जी इसने इसे बिना GST के बेचा था तो आईए पढ़े क्या लिखा है तो इसे वेरहाउस गुड्स माना जा रहा था इस duty-free shop को तो इसने जो बेचा इस एक तो हम एक्जम सप्लाई मान रहे है नंबर दो वेल्यू क्या लेंगे जितने में इस duty-free shop ने से बेचा इस incoming passenger को international airports पर यह क्या मानी जाएगी इसके एक्जम सप्लाईगी वाले चलते हैं इसके बाद आगे हैं हाजी next CSR corporate social responsibility पे जो खर्चा हो रहा है उसका कोई ITC नहीं मिलेगा यह section 17.5 में 17.5 में F.A. close डाल दी गई है हाजी अब इसका example सुनिए companies को corporate social responsibility की वजह से कुछ खर्चा करना पड़ता है जी government school है government का कोई वहाँ पर कोई company आती है और CSR से related कुछ खर्चा करती है वो बच्चों को कुछ educate करने आई है कुछ अपने product के बारे में बताने आई है कुछ seminar conduct करने आई है कुछ training देने आई है तो वहाँ पर जो वहाँ पर school का staff होगा उनको एक एक cold drink दे जाएगी डूद की bottle दे जाएगी कुछ snacks दे जाएगी तो यह जो खर्चा हुआ इस company ने किया यह CSR से related खर्चा की है इसकी purchase पर इस company ने जो GST दे रखा होगा उसका credit नहीं मिलेगा उसका credit नहीं मिलेगा भले business related खर्चा हो रहा है इसका credit नहीं मिलेगा यह amendment रही है next amendment number 35 पे आते हैं हां जी इसके बारे में सुनिए इसे मैं एक बर अपनी slide से दिखाता हूं हम बात कर रहे हैं इसकी यह fridge है यह refrigerator है इस fridge का यह bulb जो है यह खराब हो गया है ठीक है लेकिन यह fridge अभी warranty period में है तो क्या जब मैंने इनसे fridge purchase किया होगा तो इन्होंने मेरे से मेरे से warranty period के पैसे आरड़ी चार्ज कर रहे होंगी जी कि बल्ब खराब होगा तो इसके पैसे रहे हमने हमसे पहले चार्ज कर रहे होते हैं warranty के नाम से तो अब मैं इनकी complaint करता हूं कि बल्ब खराब हो गया यह आकर free में replace करके जाएगी तो यहां पर दुबारे से पैसे डिंगी और यहां पर दुबारे से को नहीं आएगी। तो अब मैनीफेक्टर को पैसे चार्ज कर नहीं रहा है अगर अगली बात दो अ अब जो इन चेंज करके गया क्या इस की पर पर manufacturer ने जो GST दे रखा होगा क्या उसका ITC उसे मिला रहेगा या ITC reverse करना है उसे ITC मिला रहेगा जी क्यों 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 कि अब यह बल्ट चेंज करने वाड़ी transaction free free यह हमने exempt नहीं नहीं फ्री तो है लेकिन इसे exempt कि परचेश पर जो GST दे रखा होगा कंपनी को वो मिला रहेगा तो देखेंगे यही पॉइंट यह इस सर्कुलर में क्लारीफाई कर रहा है question number one है क्या GST पेबल होगा replacement of parts यहाँ पर example लिख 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 क्या इस replacement पर GST पेबल होगा without any consideration कोई भी पैसे चार्ज नहीं किया manufacturer प्रोवाइड रेप्लेस्मेंट दूरिंग वरांटी विदाउट सब्रेक्टी चार्ज नहीं कर दिख लिख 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 दिया क्यों क्योंकि value of original supply जब शुरू में जब फ्रिज बेचा गया था जब रेफ्रिजरेटर बेचा गया था तो उसमें वरांटी के पैसे प्रोवाइड अलॉग वरांटी इंक्लूट्स लाइकली कोस्ट और रेप्लेस्मेंट और रिपेर सब्सक्राइब इसलिए दुबारा से GST के बात नहीं आते हैं क्योंकि अ मैंनुट्स दुकां इस डियुत्ट्रेस हिए अगर यही सवाल आप सब्सक्राइब यह जो आप फ्रिज पर्चेस कích ओगा शोन परचीज क्या होगा वो दो distributor होगा जिसे पर change क्या होगा अब distributor अगर इपका बर्ल चेंज कर के जाता और आपसे पैथे नहीं लेता क्या क्या अगें कोई question आएगी जीएस्टी की ना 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 देखेंगी question number three तो इसने कोई चार्ज नहीं किया विदाउट अगर अगर एडिशन चार्ज कर ले तो फिर फिर पेवल की बात आएगी अभी फूर्थ कोश्चन बाद में करते हैं पहले आती हैं पांचवा कोश्चन के अगर काता है मैं मेंगँ बलफ फ्रे में क्यों चेंड करू मैं झु ethic करके लगा के आता हूan अगर मैं इनुफक्चेयर्ले कम्पनी तेरे से पैसे चार्ज को कस्ट्मर से नहीं लिए डिये डिस्टिबिटर ने पैसे लेकिन कम्पनी से चार्ज किये तो क्या फिर distributor को GST देना पड़ेगा जी हां तो next question यह है whether distributor यह question number 5 पर आएंगे provide repair service without any consideration on behalf of manufacturer इसने customer से तो पैसे नहीं लिये but charges the manufacturer for such repair service लेकिन manufacture से पैसे चार्ज किये tax invest issue करकर या debit not issue कर तो GST paypal होगा और जो GST इन्वाइस में चार्ज करेगा इसका मैंने फिर्ट ले ले लिए बात का सब अब question number 6 देखिए हाज यहां क्या है बात initial warranty के अलबाद extended warranty कि जिए अब फ्रिक पर्चेज करने गए या इवन स्कूटी पर्चेज करने जाते हैं वह क्या करते हैं इनीशल वरेंटी तो कंपनी की तरब से है आप extended warranty दो साल की इनीशल वरेंटी है तीन साल की आप extended वरेंटी लेना चाहते हैं हो सकता है आप opt कर ले हो सकता आप opt ना करें अगर आपने opt कर लिया फिर तो यह composite supply है फिर तो यह माना जाएगा कि फ्रिज बेचा गया है इनीशल वरेंटी तो आप से ले लिए तो फ्रिज बेचा गया है यह principal supply है तो पूरी supply को हम फ्रिज की supply मानते हुए जो जीएस्टी का रेट फ्रिज का होगा वो आप से चिले लेंगे जी चीऑ है तो सेकेंड केस अगर extended वरेंटी का आफ्टल ओरिजनल सप्लाई मासाथ एक्ज़मपल लेती है आफ्टर टू येर्स अगर आप extended वरेंटी उस से ले रही हैं तो अभ अभ निचर पर डिपेंड करता है कि आघ जो एक्सेंडिट वरणटी ले रहें है वह गूठ प्लस सर्विस का कंट्रेक्ट है या सिरत सर्विस का कंट्रेक्ट है तो उसके अगागग नीचर की अगगो gst pay ओढ़ा है ठीक है वो और या only for goods है और या only for services है या फिर वो composite supply है जो अब आप extended warranty का contract अब होगा वो कौन सा होगा वो good service का contract है कि सिरफ service का contract है या सिरफ goods का contract है जो भी होगा उसके according decide होगा अब आते हैं जो हमने बीचने question छोड़ा है इस फोर्थ को करने से पहले मैं third question आपको revise करा दो क्या हम कह रहे थे कि अगर इस शोप वाले से आप परचेज करके आते हैं फ्रिज और वही आपको क्या दर के देता है यह पार्ट replace करता है एक्जामपल यह बल्ट replace करता है ठीक है तो क्या आप से कोई पैसे नहीं चार्ज लेगा नहीं लगेगा अब सवाल उठता है यह बल्ट दुकान वाला कैसे चेंज़ करेगा तीन सेनेरियों हो सकते हैं क्वेश्चन नबर 4 कहता है इसके पूछ रहा कि डिस्टिबिटर को क्या ITC reverse करना है इसके लिए तीन सेनेरियों हो सकते हैं A B और C पहला पहला सेनेरियों हाजी डिस्टिबिटर ने replace कैसे किया पार्ट जी उसके stop में already पढ़ा हुआ था वो बल् उसने अभी purchase किया है बल थर्ड पार्टी से फिर आपको वो वो आपको क्या किया फिर उसके पैसे तो नहीं लिए कंपनी से ले लिए इसके लिए उसने पैसे किसी बना कर दिया होगा तो उस पे आपने DST भी चार्ज किया होगा तो इस GST का क्रेट किसको मिल जाएगा मैनिफक्ट्र को मिल जाएगा लेकिन इस बल्क का क्रेट कें distributor को reverse करता है जी नहीं क्योंकि यह तो जी स्कुरी करी रहा है आप से नहीं च चार्ज कर रहा है कंपनी से चार्ज कर रहा है तो जो बल पर GST पे किया होगा इन्पूर्ट रिवर्सल ऑप इटीशी वाइट इस्टिबिटर इन्रस्ट आप सिर्ट तो किस पर ऑन बल तो यहां बल्ब की बात करें तो बल पर कोई तो इस केस में कोई GST पेवल की बात नहीं कि यहां पर कस्मर से कुछ चार्ज किया रही नहीं डिस्टिबिटर ने कंपने से कुछ चार्ज किया तो यहां पर कोई GST की बात नहीं आईगी और क्यों कि मैनिफेक्ट्टर के लिए कोई सप्लाइए एक दम सोड़ा है मैनिफेक्ट्टर ने ओरड़ी फ्रिज की वेल्यू बदी अस्ति देहीं रखा है पूरी वेल्यू पर इस वारंटी की को उसको इंक्लूड कर रहे हैं तो यहां कोई GST की बात नहीं लास्ट केस क्या स क्या इसे देर हो जाएगी न अगर्स पहले रिक्टूइजिशन दे फिर मैनिफेक्ट्टर बल्ब भेजे फिर कस्टमर क्या जाए फिर तो वह तेर हो जाएगी तो ऐसा करते हैं डिस्टिबुटर क्या करेगा पार्ट और डी मैनिफेक्ट्ट्र ने बल्ब उसको ही न हो अब लेकिन बाद में इस बल के लिए क्रेट नोट इशू करता है जब चेंज करके आ गए तो इसके लिए को इतनी का क्रेट नोट इशू कर दिया इसके लिए मैं आपको याद दिलाओं डिसकाउंट की बात आपने वेल्यूशन के चैप्टर में पढ़ा हुआ होगा क्या पोस्प्लाइ डिसकाउंट इसके लिए क्रेट नोट इशू अगर दे लिए एवेल्यूशन के चैप्टर से मैं दिखा रहा आपको सेक्शन 15.3 में आपको पढ़ा होगा डिसकाउट की डिदक्शन मिलती है तो अगर अब मैनिफेक्ट्टर, सलर, क्रेट नोट इशू इस महिने की स्टेक्श में से माइनस करना पी इसके लिए हम क्या कहते थे इसके लिए कोस्ट करना कैसे अगर अगर इस्केली वार क्यणा से पहते है तो यहां पर भी यही बात है इस सर्कुलर ने बताई है कि अगर distributor इसके लिए credit note issue कर रहा है और वो अपनी tax liability को adjust करना चाहता है manufacturer manufacturer ने credit note issue किया और manufacture tax liability adjust करना चाहता तो condition यह है कि distributor को इस credit note में जो GST लिखा होगा वो credit note यहां यहां यह वाली clarification भी खतम होती है अब हम आते हैं इस chapter की last amendment पर हाँ जी यह input service distributor जो section 20 है उससे related amendment है तो एक बर मैं पहले आपको ISD वाला concept याद दिला दू क्या हुआ करता था वह होता था ऐसे हाँ एक head office है head office है इसके पास audit का invite आया है लेकिन यह audit हुआ कहां कहा है branches का हुआ यह service audit के इन branches पर receive हुई है लेकिन bill common service है common service है CA ने बिल बनाकर किसको दे दिया इसके head office को दे दिया इन branches ने बोला इसको head office बड़ा मुठा के घुमा फिरता है बोले क्या हुआ यह हमें अपनी नाम से bill लेने देता तो हम credit ले लेते हैं इस audit की सर्वित का बोले तुम चिंता मत करो मैं ISD वाला registration ले लेता हूँ फिर मैं क्या करूंगा तुम्हें इस क्रेट को इस क्रेट को डिस्टिबूट कर दूबा इस क्रेट करना पड़ेगा इस्ट करना पड़ेगा यह तो अब जानती हैं तो सवाल था यही क्या कोमन सर्विस के क्रेट को डिस्टिबूट किया सकता है जी हां इसके लेकिन ISD का registration लेना पड़ेगा डिपार्टमेंट पूछा गया यह तो डिस्टिंग पर्सन में सप्लाई होते तो जी असकी लगता है हां तो क्या यह ज़रूरी है कि हम ISD registration लें क्या हम ऐसा नहीं कर सकते बिना ISD का registration लिए हुए इस इशू कर दें सिंपल वाला और उसमें हम यह क्रेट आगे बांट दें 2017 में GST आज 6 साल बाद पहली बार यह इन्होंने प्लैरिफाई के यह ISD registration लेने की दूर्ट में अवसां हुए आप बिना ISD registration लिए हो भी क्रेट डिनी alternative कर सकते हैं और यक फाइदा सब्वेख बिना ISD registration लिए यह जी registration में तो आपको बीनने देर्क निनactions के अपने देन देकों करना हो इंपट अब मोहर लगा दी है इस circular में, question पूशा गया था, whether it is mandatory for head office to follow the ISD input service distributor mechanism for distribution of IIT थी निस्पर्ट्रों common input service, तो अगर आपको ISD, अगर ये common input service का ISD मेकनिजम से distribute करना, तो आपको ISD registration लेना जिरूरी है, लेकिन ये mandatory नहीं है, कि head office is credit को distribute करे ISD मेकनिजम से ही, head office ये amendment का clarification देगी, head office text NYS issue करके भी उस branch office को common input service का credit distribute कर सकती है, और मैंने आपको ये बता दिया, यहाँ फाइदा एक हो रहा है, यहाँ आप input और capital goods का भी credit distribute कर पाएगे, इस mechanism में, भाई ISD वाला नहीं, आप ये input और capital goods का भी credit distribute कर सकते हैं, आप अपनी दूसरी ब्रांच को बिना ISD का रिस्टिबूट कर सकते हैं, तो यह जरूरी नहीं है कि आप ऐसे ISD मेकनिजम से ही बाटे, आप text NYS issue करके भी branch office को अपना common input service का credit distribute कर सकते हैं, और branch office का credit avail कर पाएगे, ठीक हैं, यहाँ हमारा chapter 8 के amendment complete होगी है, अब हमाते हैं, chapter 9 की amendment, text invoice related amendment पर, हाजी, e-invicing, e-invicing क्या होता है, जराएए, एक बार e-invicing को याद करें, होता क्या है, दीजिए, हाजी, supplier है, buyer है, और एक invoice registration portal है, अरे, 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 ही क्या हुआ, e-invice बनाना किन को जरूरी है, वो turnover reduce होगी है, पाँच करोड से उपर के अगर turnover है, कौन से एर में, 17-18 से GST आया था, अब तक कोई भी previous financial year में, वो limit reduce ही है, पहले वो हमेशा हर बार से reduce करते हैं, पाँच करोड करते हैं, तो e-invice बनाना जरूरी है, e-invice बनता कैसी है जी, अगर supplier, अपने accounting software से invite बनाकर, format follow करे, inv01 में जो format बता रहा है, standard format बता रहा है, उस format को follow करते हुए, जो भी details उसमें बता रही हैं, वो आपके invite बहुनी चाहिए, अपने accounting software से invite बनाकर हम देते हैं, इस invite registration portal को, ये इस invite registration portal पर दो काम करता है, IRN, इन्वाइस reference number और एक QR code add कर देता है, जब ये दे देता है तो इस invite को बोलते है, e-invice, अब ये वाली invite supplier आगे buyer को देता है, तब buyer क्रेड ले पाएगा, ध्यान रहे, अगर आपको e-invice की requirement ही, आपने e-invice नहीं बनाया, एक तो आपे penalty लग सकती है, number 2, buyer को नुक्सान यह है, buyer को क्रेड नहीं मिलेगा, क्योंकि buyer ने अगर e-invice लेना था, e-invice नहीं है, तो वो defective invoice है, defective invoice है, तो फिर नहीं है, फिर credit है नहीं मिलेगा, हमने question भी किया था, आपको धिहानो, examination batch में, अगर defective invoice है, तो फिर credit ही मिलता, बलकि CN Suite ने एक attempt में पूछा भी हुआ, कि e-invice की आपकी requirement थी, अगर आपने e-invice नहीं issue किया, पांस तरोड से उपर की turnover है, आपकी किसी भी साल में, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 22, प्रीविस किसी भी financial year में, पर अब 23 जोब इसके लिए चक्कर है, तो 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 22, किसी भी previous financial year में पांस तरोड उपर है, तो e-invice बनाना mandatory है, तो e-invice बनाते कैसे हैं, आप e-invice portal पर, अपनी details submit करते हैं, इनvice में, और फिर इस पर iron और QR code add होकर मिलता है, तब यह आपकी e-invice माने जाती है, तो जैसे आपको e-invice का format यह दे रखागी, यह उपर क्या है, यह QR code है, यह क्या है, यह IRN है, तो I-RN है, यह आपके invoice पर add हो गया, और यह है आपका QR code, यह दोनों जब add हो जाती हैं, तो यह होता है, e-invice, अब यह कब बनाना होता है, जब किसी भी previous financial aid में 7,8,8 से लेके अब तक, पांच क्रोर से उपर के turnover है, और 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 B2B supply के लिए है, B2C के लिए नहीं, B2B बोलो तो register person ने जो register person को supply करी है, उसके लिए है, B2C supply के लिए नहीं है, ठीक है, ओके, अब इसी से related clarification भी आई है, क्या, हाँ जी, तो यह e-invice की limit relative to 5 करोर, और यह किस के लिए होता है, यह भी यहां पर e-invice बनाना होता है, अब इससे related clarification, हाँ जी, अगर जिस registered person को आप समान बेच रही हैं, service दे रही हैं, उनके पास में सिरफ TDS वाला registration है, जैसे वह government department है, वह PSU है, वह सिरफ TDS वाला registration है, क्या e-invicing की requirement आएगी, जी हाँ, registration है ना, चाहे normal registration नहीं है, उसके बार इससे रप TDS वाला registration है, तो registration तो है ना, तो हम registered person को बेच रही हैं, वहांने के बार रजिस्टर परसन को बेच रही हैं, तो यहां पर e-invice के requirement आएगी, यहां पर clarify किया गया e-invice के requirement आएगी, next, amendment number 39, हाँ जी, पहले मैं बताता हूँ, amendment से पहले क्या था, amendment के बाद बाद में बताएंगे, अगर आप unregistered recipient को गुर्स बेचने तो अपनी invoice पर, जो buyer का नाम है, उसका address, address of delivery, state का नाम और state का code लिखना जरूरी है, अगर goods की value या service की value 50,000 या उससे उपर है, फिर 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 अगर unregistered बंदे को आप supply कर रहे हैं, और उसकी value 50,000 या उससे उपर है, तो यह mandatory है detail, invoice के उपर में लिखना, supplier को अपनी invoice पर यह जरूरी है, नाम, address, address of delivery, state का नाम और code, 50,000 से कम की value है, और recipient request करता है, तब भी यह detail लिखना जरूरी है, अगर recipient request नहीं करता तब फिर optional होगा, लेकिन 50,000 से कम है, फिर भी यह detail लिखना जरूरी होगा, invoice के उपर में supplier को, अगर वो request करता है तो, अब value कुछ भी हो, शह 15,000 स supply, क्या, state का नाम, name of the state of recipient, तो अगर unregistered, unregistered recipient है, unregistered recipient है, तो उसका state का नाम लिखना जरूरी है, state का नाम, और उसी को ही, यह supply के लिए address मान लिया जाता है, तो unregistered recipient के लिए state का नाम लिखना जरूरी है, कौनसी दो services के लिए, यह जो पहला पॉइंट है, इस बार add online money gaming वाली companies को invoice पर state का नाम लिखना जरूरी है, जिससे फिर क्या होगा, अगर देली की company है, और वो service, जो रिसीपेंट और वो यूपी का फिरूइंटर से supply हो जाएगी न, तो state का नाम लिखना जरूरी है, यही state को ही address and record मान लिया जाएगा, तेक है, यह इसी को ही address and record मान supply के लिए, तो यहाँ पर value चाहे दो रुपय लिए हो, चाहे 50 रूर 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 से कम लिए, 50 रूर से ज़ादा लिए हो, तो online money gaming companies उन्टरोब receipt को जो bill raise कर रहे है, एन्वास बना कर दे रहे है, उस पर state का नाम लि जो भी है उस बायर का बायर के डेटेल पूरी दो ना दो स्टेट का नाम लिखना जिरूरी है हाँ जी इसके अलावा अगर आप OIDR के सर्विस देते हैं अब आते हैं इसके बाद नेक्स अगले चप्टर आगया जी अब यह जो अमेंड्मेंट में करानी जा रहा हूं जो अमेंड्मेंट वाली बुक्लेटा वहां नहीं मिलेगी कि जो इसके बाद तो आप जयst Ó घ्याने जाती है तो ही को अंगर आप किवड़ाई जाती है तो हीस कौटर ली जाती तो दीरा तारीं गहले जाती है एंसे 3 भी मंसली जाती तो 20 तारिक तक क्वाटरली जाती है तो किसी स्टेट के लिए 22 है किसी के लिए 24 है GSTR 8 है 10 तारिक तक जाती है मंसली 9 है annual return है ठीक है ऐसे 9 सी भी annual return है कत्वी समबर तक जाती है अगर आप उन disciples नहीं कर पाये तो क्या बाद में कभी वी टन तो तो तीज साल थक्र सकते इस तो ती वह उसकी डूद ारती है ठीक है लेकिन या वानी date ये टाइम डिम्याट एकस्ट घजा सकती है government के द्वारा यह 30 साल वा टामिनट एक्सेंड की जा सकती है government के द्वारा वो उसमें nutrition में बता देगी क्या शर्थे फिर fulfill करनी हो यह 2 करोड से कम के टर और हो तो 99 ने माफ कर देते हैं पर माफ कर रहे हैं तो यह तो बेकार की इसमें बतानी जुद्ध है यह भी सिंस्विट ने अपने अमन्ट में इंक्लूड नहीं किया आते हैं आगे जो अपने रेजिस्टर परसल को करी है इससे क्या होता है बायर को टू भी में क्रेट दिखने लग जाता है हम कह रहे हैं तुम यह डिटेल नहीं डाल पाओगी अगर तुम कुछ अगर तुमने 3B में क्रेडिट 2B में जो क्रेट दिखने था उससे जाधा ले लिया परसंटेज नोटिफाई होगी वह नहीं होई तुमने 3B में क्रेट 2B से जाधा ले लिया तो इस की इंटीमेशन आएगी आपको जीस्ट डीरती डियर्सी जीरोवन सी में इसके पार्ट तुमने अगर ज्यादा क्रेंट ले रखा है तो आपके पस इंटीमिशन आएगी कि आप इस अमाउन को या तो पे करो या फिर रीजन एक्सप्लेइन करो अब रजिस्टर परसंट इंटीमिशन मिलने के वाद या तो पे कर दे या रप्लाई दे आपको इंटीमिशन आती है अगर यह इंटीमिशन आई है तो आप अगली जीश्टर 1 नहीं कर पाउगे तो रूछ अगली इंटीमिशन आई है वह कम आती है जब आप ITC ज्यादा ले ले procedural कर पाऊगे जब तक आप यह एक्सप्स जो ITC ले रखा है या तो आप पै नहीं कर देते या इसका यहोर्ट कर पाऊज नंबर दो नंबर दो अगर आपने बैंक अकाउंट की डिटेल कराने के बाद देनी थी वह आपने नहीं दी नहीं दी तो आप अगली फाइल कर पाऊगे तो आप आपके बायर को फिर आपसे माली नहीं पर्चेट करेगा तो आपका बिजनस बन दो एक तरीके सी हम चाहते हैं कि आप डिटेल प्रोवाइड करो ना डिफोल्ड मत करो ना अप फ्रोडी मत बनो ना इसलिए आप टाइम से अपनी बैंक अगाउंट के डिटेल दे दो तीस दि और अगर आपको इंटिमेशन आगे तुम्हें क्रेट जादा लिया था रूलेट एट डी पे तो हम आपको अगली जेस्टियर बनना ही फाल करते हैं अब हम बढ़ते हैं इतके बाद आगे अजे नेक्स जेस्टियर फाइव ए यह रिटन हुआ करती थी किसके लिए ओ आई जीएस्टियर इस जीएस्टियर फाइव ए तो यह OIDR सर्विस अगर यह NTR को दी जाती थी नॉन टेक्स बढ़नार रिसीपेंट को तो इसके लिए डिटेल डालता था इस रिटन में अमेंड्मेंड क्या हुआ है अगर OIDR के सर्विस रजिस्टर पर्सन को दी जाती है तो वो भी डिटेल इस जीएस्टियर फाइव डालता था पहली अमेंड्मेंड्मेंट दूसरी अमेंड्मेंड्मेंड जो ओनलेन मनी गेमिंग कंपनी है जो आउट्से इंडिया सेंगे में सर्विस दे रही है उनके लिए जीएंस जीएस्ट आर्फाइव फ़ाइव डालनी होती थी अगर यह रेजस्टर परसंट को सर्विस दिया करते से OIDR की तो वह डिटेल नहीं डालनी होती थी अब अमंडमेंट क्या हो गई है उपर लिखा हुआ जी इस्टर फाइवे में कंटेंड यह डिटेल देनी होगी जो OIDR का सप्ला आउटसंटिया से ट्रट्वल यह अमेंडमेंट करने जा रहे हैं जरा सुनिए यह क्या है हाँ जी सुनिए आपने IGST का क्रेट गलत ले लिया मानली यह सत्तर हजार का क्रेट आपने गलत ले लिया ठीक है अब हुआ क्या GST लोग के हिसाब से सबसे पहले आपको जो IGST का क्रेट क्या होता है पहले यूद करना होता है फिर CGST का फिर IGST के लिए फिर बचा हुआ लेकिन अगर मैंने गलत क्रेट अवेल कर रखा यूज नहीं किया तो इंट्रस नहीं लगता अब मेरे साथ सुनो क्या हुआ मैंने IGST क्रेट ले लिया तो ITC IGST हैड में तो कम हो गया कि सारा खतम हो गया लेकिन मेरे पास CGST SGST में सबसे बैलेंस है मेरे पास सतर हजार मांग लो यहां पर पढ़ा हुआ है या इस से ज्यादा पढ़ा हुआ है एक लाग सतर हजार पढ़ा हुआ है कर गए है तो क्या मेरे से इंट्रस्ट मांगा जाएगा कि जितना मैंने गलत लिया था उतना IGST हेड में नहीं पढ़ा हुआ लिकिन CGST IGST हैड में पढ़ा हुआ है या उत्ते ज्यादा पढ़ा हुआ तो क्या lienि जिवाब है नहीं लेगे लोजिक हम क्या चड़ें करेंगे 9 erfolgreich में हैं तोटल और नहीं फोल किया बेलोड टोटल इंटीस से बिपढ़ हुआ है एक लग सिस्टर रहे जाद ही पड़ा हुआ है तो हम आपस इंट्रस ही लेंगे तो हमें टोटल आपने यूज नहीं किया क्यों इसके पर लोजिक है आई जीस्टी के हैड में नहीं पड़ा हुआ उसी वजह से मेरा वह यूज हुआ तो मेरा गलत क्रेट का बेलंस अतना पड़ा है मेरे पास है हुआब और अगर उससे कम वह गया वंट टोटल इसी बेलंस वाल फोल्स टोटल इसी बेलंस मानलो जो 60,000 हो गया, 60,000 हो गया और जो मैंने गलत wrongly अवेड़ था, wrongly अवेड़ था वो 70,000 था तो यहां पर 10,000 मेरा यूज हो गया माना जाएगा, तो इस 10,000 पर फिर इंट्रस लिया जाएगा, तो हमें total ITC balance को देखना है, कि total ITC balance जो पड़ा हुआ है, वो false below है, जितना गलत करेंड लिया था, अगर हां, तो फिर उसे मना जाएगा, उस headwise नहीं देखना, ठीक है, अच्छा है, इस total में compensation sus का credit नहीं देखना है, अब मैं आपकी knowledge के लिए बता दू, compensation sus आपके court में है नहीं, लेकिन वहाँ उधर लिखा हुआ compensation वाले act में, कि compensation sus का credit, compensation sus के against ही मिलता है, और किसी against में, इसलिए इसे हमें total में count नहीं करना है, ठीक है, total में count नहीं करना है, चलिए, ये amendment के बाद आगे बढ़ते हैं, हाजी, अभी तक आपने ऐसा पढ़वा होगा, ये payment of tax में, कि जो OIDR के supplier है, बाहर वाली company है, जैसे Netflix, India वाले NTR CSUN को सर्वी दे रहे थी, तो ये tax pay करने के लिए society for worldwide interbank financial telling network, इसका use करके GST पे करते हैं, जो international payments होती है, वो swift code का use करके pay होती है, तो इस बाहर वाली company को जो GST pay करना था, वो swift code को यूद करके pay करते हैं, amendment क्या होई है, जो online money gaming companies है, जो बाहर वाली companies है, इन्हें अगर GST pay करना idea में, वो swift code का use करके pay करते हैं, ये amendment बें see institute and tune नहीं करिए, अब आते हैं next, हाजी, जो TCS वाली हम बात कर रहे थे, कौन सी, ये TCS में Amazon क्या करता था, TCS collector के जमा कराएगा, इसके लोग GSTR 8 submit करता है, अब GSTR 8 submit करेगा, तो जितना TCS कटा इस Mr. A, क्या इसकी cash ledger में आ जाएगा, फिर से बात करते हैं, देखिए, Mr. A ये ने goods बेचे, ECO के तूँ, ठीक है, ओके, इस Amazon ने TCS collect कर लिया, वही तो TCS हमारा ही तो है, अब हमारे को मानलो 12% GST ये ना मनता था, इसमें से 1%, जिसमें 0.5 CGS, 0.5 A GST, 1% इसने Amazon ने हमारा collect करके government को जमा करा दिया, तो ये Mr. A के cash ledger में आ जाएगा, अब 12 में से एक जमा होगा, 11 ये जमा कराएगा, 12 में से एक तो जमा होगा, cash ledger में दिख रहा है, 11%, और जमा कराना हमारे को, अब अगला सवाल सुनी, क्या है, ये लिखा हुआ था, Amazon जब ये ये 1% जमा करा देगा, तो ये GST rate submit करता है, GST rate submit करता है, उसके बाद notification आती है Mr. A के बाद पोटल पे कि भई, तेरे नाम का cash, ये टी से जमा हो गया, accept कर ले, cash ledger में आ जाएगा, तो Mr. A accept करता है, कि ये सिरफ register person को, GST rate submit होने के बाद में, ये intimation portal पर आती है, ये सिरफ सिरफ, किसके पाद आएगी register person के पाद, तो पढ़ेंगे क्या लिखा है, detail of heading की पढ़ लिए, detail of TCS furnished by eco to made available electrically to only register supply, वै क्योंकि उसी के cash ledger में आना ना, unregistered supply को भेजने का क्या पतलब है, कि हाँ भी तुम्हारे नाम का TCS दिमा हो गया है, और वैसे भी understood के लिए हमें TCS काटने की जनरली ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, अगर वो exempt है तो, ओके, अब हम इसके बाद आते हैं, next, ये इस chapter के last amendment क्या, हाँ जी, अभी थोड़ी देर पहले हमने बात करी थी कि एक से ज़्यादा eco involved है, multiple e-commerce operator involved है एक supply, अब बायर ने order किया, अपनी से किसी website पर, ठीक है, इस eco को, अब इस website ने दूसरी website को order किया, जो supplier को जानती थी, इस supplier side eco ने फिर supplier को intimate किया, कि ये माल भीजो, या service दो, तो supplier फिर आगे भीज़ता है, फिर बायर के पास समा, ऐसे होता है, जी, अब सवाल ये था, TCS काटने की जिम्मेवारी किस की है, बही जो supplier को payment कर रहा है, जो supplier को payment कर रहा है, वही तो TCS काटेगा supplier से, बायर side eco थोड़ा supplier को payment कर रहा है, जो supplier को payment कर रहा है, जो supplier side का eco जो है, ये compliance को करने है, तो यहाँ पर compliance under section 52, to be done by the supplier side eco, who finally releases the payment to the supplier, तो ये बायर side eco का क्या है, बायर side eco क्या करेगा, बायर side eco payment collect करेगा, अपनी commission काट कर बाकी पैसे किसको देदेगा, ये supplier side eco को, seller side eco को, ठीक है, अब seller side eco, बाकी payment अपनी commission काट के, TCS काट के, ये इसको supplier को देदेगा, तो इसलिए बायर side eco को को कोई section 52 की formality को पूरा नहीं करना, TCS काटने के जिम्मेंवारी किस की है, जो supplier supplement करेगा, वो supplier side eco है, वही पर कर रहा है, उसी की responsibility, तो ये था एक से ज्यादा eco involved थे, ठीक है, यहाँ पर उपर heading थी, where multiple eco are involved in a single direction of supply, supplier said eco himself is not the supplier, तो ये खुझ supplier नहीं था, अगला example देखें, ये issue 2, ये CBC के circular में ही दी हो है, बायर ने किसी website पर order दिया, कोई phone के लिए, अब बायर side eco ने आगे दूसरी website को order दिया, ये website वाला खुद ही supplier है, खुद ही supplier है, तो अब बायर side eco क्या करेगा, इसको payment करेगा, तो payment क करता है यहां पर, बायर side, क्योंकि यहां पर ये खुद ही supplier है, website भी है इसकी, और ये खुद भी supplier है, तो e-commerce operator कौन होती है, ये e-commerce operator जो own manage operate करते हैं, website ये portal को, तो हमने अपनी बायर ने एक website order दिया, इसने आगे फर्दर जिस website order दिया, वही supplier है, तो अब यहां पर formalities की है, तो यहां पर, बायर side, को की formalities है, तो टीसे तो बायर side, सिंपल बातों में, क्रक्स क्या है जी, जो भी supplier को payment कर रहा है, उसी को, उसी को, जो भी supplier को payment कर रहा है, उसी को ही, ये section 52, TCS वाली formalities को पूरा करना है, ठीक है, सिंपल दी बात, ओके जी, चलते हैं आगे, ओहो, अब हमारी कौन सी exemption के chapter की amendments आ रहे है, हजी, आपको बता दिया जाए, यहां पर हमने कुछ already वैसे करा दिया है, ये कौन सा नीचे वाली बात है, हमने कुछ बता दिया आपको, तो वो करनी नहीं, जो कर ली है, वो दुबारा नहीं करेंगे, हजी, satellite launch की service, satellite space में जाती है, आपको मैंने वीडियो दिखा रहे है, क्लास में, तो अब ये satellite launch की service, ये पहले भारत सरकार की, इसरो की दो companies दिया करती थी, अंत्रक्ष कॉर्परेशन और न्यू स्पेस इंडिया, तो ही माफ होता था, अब ये वर्स कार्ड दिये, मतलब कोई भी थी satellite launch की service आपको, तो satellite launch की service पह एंट्रिश शेवन एट्रिश ये मैं आपको अलड़ी करा ही चुका हो, चलते हैं आगी, 6789 तक हो गया न, अब यहां पर आईगे, पेज नमर 47 पर, एंट्रिश फ्रीबी, ये क्या है, ओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओ एंट्र टूटूटू, कानसी यह 5 सर्विस यह 5 सर्विस 500 आगर गोभर में अथोरिटी रिसीव करें वैसे तो 係 सब्सक् registered का काम यह वाले काम करना लेकिन प्राइवेट कॉंट्रेक्टर को खाम करना वेसे ऀक काम्ट कुझना करके प्राइवेट कोन्ट्रेक्टर को पब्लिक हेल्थ, हेल्थ से रिलेटिड कोई सर्विस अगर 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 सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं गोर्मेंट अथोरिटी को तो जी एस्टी रहेगा माफ, प्राइविट कॉंट्रक्टर दे रहा तो माफ रहेगा, नेक्स से सैनिटेशन कंजर्वन्थी, जैसे सीवर में गंद कूडा कबाडा एकठा हो गया है, तो ये काम गूर्मेंट अथोर्टी को ठीक करना साथ सफाई करने थी, उसने प्राइविट कॉंट्रक्टर को एक कॉंट्रक्ट दे दिया, तो प्राइविट कॉंट्रक्टर ये सीवरेज डिस्पोजल के रिलेशन में सर्विस दे रहा है इसने मोटरा सेनिटेशन का जर्वेंटी तो यह गोर्मेंट अथोर्टी को सब्सक्राइब करना आता ना कूड़े वाला आयार भाया कुछ बोलने बोलते हुए आती है तो यह वो जो प्राइवेट कॉंट्रक्टर है यह क्वर्मेंट अथोर्टी को वो पूरा एकठा करके फिर उसको डिस्पोज करने की सर्लिष दे रहा है इसे मोटते हैं स्वपुलेट वेस्ट मेनेज्मेंट तो वो इस गोर्मेंट अथोर्टी से जियर्ट नहीं चार्ज करे नेक्स स्लम इंप्रूमेंट एंड अप्ग्रेडिशन यह जुगी जोपडियों की बात हो रही है जुगी जोपडियों वालों के पास में पाने की सप्लाई करनी है टुलेट रोड यह बना कर देनी है तो अगर यह काम गौर्मेंट अथोर्टी का था इसने प्राविट अब इंप्रूमेंट अप्ग्रेडेशन के लिए जोगी जोपडियों में यह ले काम कराने के लिए तो प्राविट कॉंट्रक्टर इस गौर्मट अथॉर्टी से जिस्टी चार्ज नहीं करेगा यह एक नई एंट्री एंट्री थ्री चलते हैं इसके बाद आगे अगली त अब हम आते हैं नेक्स्ट अमेंड्मेंट पर असेस्मेंट और अडिट एक सेक्शन है सेक्शन 62 जो रिटर्न लोग नहीं फाइल करते हैं हाँ जी जो लोग रिटर्न अपनी नहीं फाइल करते हैं जैसे सेक्शन 39 में कुछ रिटर्न जाती है जैसे 3 भी जाती है अगले मिने के 20 तारी तक अगर मंसली जा रही है तो आपने रिटर्न नहीं फाइल करते हैं या और भी कई रिटर्न जा रही है वहां पर फाइव जा रही है तो आप यह रिटर्न नहीं फाइल करते हैं या आपकी फाइनल रिटर्न और अनुल रिटर्न में फर्क है अनुल रिटर्न तो होती है आप हर साल फाइल करते हैं अग नहीं फाइल करी है है तो आपके पास अता है तो या अने के पंदरा दिन यो करने होते हैं अब करने होएं है अगर आप नोटिस के पंदरा दिन में करते हैं तो फिर आपको सेपरेट नहीं आएगा हम आपकी बैस चेज्जमेंट करते हैं आपका टेक्स निकाल कर हम बता देंगे हम इसका ओडर पास करेंगे पांस साल के यह पांस साल कब से लिए जाएंगे एनुल रिटन की डूरेट क्या होती है जी अगले साल की 31 तो अभी से रिटन नहीं फाइल करी थी नोटिस आया नोटिस आने के में 15 दिन में रिटन नहीं फाइल करी तो आपकी असेस्टमन कर दी है अब यह जो ओडर पास हुआ इस ओडर को अगर आप विड्रो कराना चाहती है यहां टाइम लिमट होती है थाटी डेज उसको बढ़ा दिया अगर आप अगर आप रिटर्न फाइल कर देते हैं इस ओडर पास होने के साथ दिन के अंदर अंदर तो यह ओडर विड्रो हो जाएगा इस साथ दिन में भी फॉर्दर एक्सेंशन मिल सकती है 60 डेज की हर एक्सेंशन कराने के लिए हर डे के लिए आपको सूर बढ़ेने प अगर आपने रिटर्न नहीं फाइल करते हैं तो फिर यह ओडर विड्रो नहीं होगा साथ दिन में फर्दर 60 डेज के एक्सेंशन मिल सकती है हर डिले के लिए आपको सूर पर आपको पे करना पड़ेगा लेकिन ध्यान रहे और तो विटर हो जाएगा लेकिन इंट्रस लेट पी रिटन की वो तो आपको पे करनी ही होगी है यह आमेंडमेंट डेज की हुई है इस चप्टर में भाती है यह एक्सप्ट इंपोर्ट या डिवर एक्सप्ट एक्सप्ट यह कर लें जीरो रेटेट सप्लाई का मेनिंग क्या होता है एक होती है एक्सपोर्ट और दूसरा होता है supply of goods and services to SG developer या SG unit दोनों में फर्क क्या है जी हाजी अगर आपने goods की एक्सपोर्ट करी वो तो physically बाहर जा रहा है जी जी फिजिकली बाहर जा रहा है वो तो एक्सपोर्ट है ही, लेकिन विधिन इंडिया कुछ एरिया स्पेशल एकनोमिक जोन है, जैसे नोड़ा में कुछ एरिया स्पेशल एकनोमिक जोन है, किसानों से बंजर जमीन एक्क्वायर करके उस एरिया को ड्वलप करना पड़ता है, जो उस एरिया को develop करता है उसे मोलते हैं SEZ developer उसे हम क्या नाम दिया करते है SEZ developer मानले रिलाइंस ने उस एरिया को develop किया वहाँ फेक्टरिज लगाई वहाँ पर कुछ अब रिलाइंस के अलाव भी करी और लोगों के ओफिस होगी तो अगर आप से यूनिट को service दे रहे हैं यह भी कहा है UK Skoda के मतलब क्या है जी मतलर है कि हम and X 0 कर देंगे हुस सकता है जो उसके हम बस Assim को दे तो लखन या तो लगर अपर नाम बोला जाता है इस नाम जाता है इस नाम बाला बनाद यह प्लाइधि यह जी जुट से विशार्फ करने के लिए आप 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 एक्सपोर्ट करें आप आई जी दो ही मन देने के लिए आपको बोर्ड या लेटर ऑर अंडर्टेकिंग फाइल करना होगा बॉन कोन भरते हैं जी चोर जिन्हों धाई करोड से उपर की टेक्स की चोरी करी है पिछले पांस सालों में प्लस जिनने जेल में बिठा गया उनको बॉन्ड ही बनना होगा बाकी सब लेटर अपंडर्टेकिंग कर सकते हैं लेटर अपंडर्टेकिंग में साल भर के लिए फाइल हो जाता है यह आपके लेटरहट पर ही चला जाता है बॉन्ड स्टाम फिपर बे जाता है तो हर बंदा यहां पर क्या फाइल करना चाहेगा लेटर फटेकिग तो जब आप गुड्स एक्स्पोर्ट करती है एक्सिट करत अब एक्सपोर्ट करने के बाद रिफंड ले लो अरे इस से इस को करने के लिए उसका रिफंड आप यह है 163 यह है 164 यहां पर क्या है जी पहले आप IGST पे करेंगे फिर आप एक्सपोर के एक्सट को सप्लाई करेंगे फिर IGST का प्रिफ़ण लेगे अमेंडमेंड क्या होई है 163 डिफोल्ट ऑप्शन है 164 हम गुष्ट नोटिवाई करेंगे या सर्विसज टे नाम नोटिवाई करेंगे या सप्लाइर के नाम नोटिवाई करेंगे बस वही लोग ही IGST पे करकर एक्सपोर्ट के असतर सप्लाई कर पाएंगे और वैसे आपके नौलेश के लिए सभी सभी सर्विस के लिए अलाव कर दिया है कुछ सब्सक्राइब को छोड़कर जैसे मोटा मोटी तोरते उसमें पान मसला टबैको आता है जो गुट्स नहीं आते जिनके लिए अलावड नहीं है आईगेस के पे करकर वह इंस्टूट कहत रहने होने पे करकर एक्सवार नहीं नहीं कर लादा तो फिर उनके लिए क्स्वाल he goes यही twenties अ कि मादब करने के लिए आपको नॉटिविशन चेक करना होगा हमारी सब्सक्राइब जने इक्सपोरोड है नहीं हम एक्सपॉर्ट है कि नहीं हम एक्सपोर्ट के लाउड है कि के लिए तो आप उपर देखें जो हमने सुलह तीन सुलह चार दिया पहले सुलह चार देखते हैं यह नोटिवाइड क्लास उपरसंस के लिए हैं बेकिंग जिवरेट सप्लाइज नोटिवाइड गुड्सन सर्विसेज के लिए हैं इसके लिए इसके लिए सब्सक्राइड के लिए तो उनके लिए कौन साल और हो गया तो सभी के लिए हैं यहां पर आप यहां नोट और तीन में आवंड मंड्म यह क्या लिए अगर तुमने रिफंड ले लिए जी लेकिन फूरन एक्षेज आया नहीं एक्सपोर्ट किया था फोन एक्षेज आया नहीं तो फिर जो फीर में टाइम लिए बता रहे कि अगर उतने समय में पैसे नहीं आए तो तीस दिन में फीर में यह जमा करा देना एक्सपोर्ट के तो इंडिया में आना चाहिए ना पैसा अगर नहीं आई तो फिर आपको रिफंड वापत दोना बजाएगा जी विद इंट्रस्ट ठीक है चलिए तो अमेंडमेंट क्या हुई है सोला चार वाली जो अप्शन पहले हुआ करती जी पे करकर अब वो नोटिफाइड गूर्ट सर्विस या नोटिफाइड सप्लार्स के लिए वैसे सभी कर दिया क्या है तो बैको रिलेटिज प्रोड़क्स को छोड़ कर अब अगर आपने अगर आपने गुष नहीं किये तो इसमें कसम खानी होती है क्या करनी होती है मैं यह तीन महीने ओवर होते ही पंद्रा दिन के अंदर अंदर जो टेक्स और इंट्रस बनता होगा वो मैं आपको पे करूंगा कि तीन महीने इक्सपोर्ट परी नहीं किये तो यह तीन मेने ओर होते ही 15 दिन के अंदर-अंदर मैं टेक्स पे कर रोगा सर्विस के केस में एक्सपोर्ट तो पता नहीं लगता हो वो तो कोई कस्टम पोर्ट पर थोड़ा जाता हूँ तो अगर सर्विस के एक साल में इन्वाइस इशू होने के एक साल के अंदर अगर पेमेंट नहीं आई तो कसम खानी होती है इस बॉंड एल्यूटे में कि मैं 15 दिन के अंदर टेक्स और इंटरस्ट पे कर दूँगा एक साल उवर होने के बाद अगर जब आथ करें गुड्स के केस में इन्वाइस बंने के 3 महीने फॉसर एक्सणeled सट्रास अलमनी यहीं तीन महीन पांच महीने बाद दो हुआ सबाल बाद आपका यह पेमेंट या था नहीं नहीं, Interest Refernd ने में भाइगा, GST Refernd नहीं नबर दो, अगर आपने बिना IGST पे एक्स्पोर्ड के था तो पर्चेज़ पे GST का Refernd में बलता ना, क्या वो पर्चेज़ के GST का Refernd में जाएगा, अनिटले जाएटी जिगा, जी हाँ, फिर से बात करते हैं, अगर आपके यह बात कहा लिखिए यह बात इस सर्कुलर में यह लास्ट पराम लिखिए इस अब दूसरी बात यह तो आपने रिफंड ले लिया अगर मान लो पांच महीने बाद बुस एक्सपोट हो गई यह सबासाल बाद आपके पाद आगे यह तो आपको रिफंड मिल गया लेकिन अगर यह टाइम से एक्सपोर्ट हो जाते तो पर्चेजित पर जी यह वह मिल जाएगा जी हो मिल जाएगा तो करेंगा एक बार गुट्स एक्सपोर्ट हो गए यह पीमिंट रिलाइज हो गई सर्विस के के से इवन इस बियोंड था एक्सपोर्ट होगे एक साल बार प्रिमेंट आगे बैनेफिट ऑफ जी रोटिन सप्लाइज के नोट बी डिनाई तो एक्सपोर्ट वोडब एंटाइटल रिफंड ऑप अनुट्लाइज आईटी तो यहां पर अनुट्लाइज आईटी का रिफंड मिल जाएगा मिल करेंट दिखा रहा था पहले यहां पर 2-e लिखा होता था थरकुलर में तो इनहें 2-e की दिकार बोला 2-e बैंक्स्ट यह क्या अमट्मेंट है कि एक बेकार की एक यह पारिकार की लिफिवेकर्ट वाले हैं उनको 90 परचैन डिफंड प्रविजिन को बेंट ब्री जाएग जाता है जब सेवन डेज के अंदर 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 अच्छा इसमें क्या लिखा हुआ था इसमें ये लिखा हुआ था नब्य परसंद मिलेगा एक्स्ट्वोडिंग दाओंट ओफ आई टीशी प्रोविजिनली एक्सप्टिट इस लाइन को डिलीट कर दिया तो उपर पड़ेंगे इस अमेंडमेंट विल रिमूर्व दर रेख्फरंस टू प्रोविजिनली एक्सप्टिट इस यह वर्स जो लेते होगे ते यह काड नही तो क्योंकि सेल्फ असस्ट आईटी सी हम लेती हैं 3B में हम 3B में जो क्रेट लेते हैं वो खुद असस्ट करके लेते हैं प्रोविजियर अप्रिंसिपल रहा ही नहीं जी एस्टी में शिरू से तो यह वर्ट्स बेकार के लिए गवद इनको हटा दिया तो इस अमेंडमेंट स पूछे जाने की जिरूत नहीं है अच्छा जी अब इसके बाद अगली अमेंडमेंट यह अमेंडमेंट भी सी एंस्टी ने इंक्लूड नहीं करी अपनी अमेंडमेंट पर फिर भी में बता रहा हूं His shirt thrilled people also Narиз collateral Som definite इनहीं कोन होते है यह याद दिला दूं एक बार जैसे देहली में ट्रेंटेंड पेर लग रहा है यूपी का वयापारी देहली में आके समान बेच ना ुचाहता है ऊपरन कंट्री का USA के वयापारी देहली च्रेट फिल में आकर समान बेचना चाहता तो इनहें वां ट्रेड पे समान बेचने से पहले कुछ अड़ेस्ट साइड़्स जमा कराभना होना सूच ऐड़ेस्ट से यह स्यमा करा बाल जो पार यह चो जह द तो भी लगत किन गड़ाऊं जा रहे हैं तो जो यह इनों ने पहले लिखावा था कि एक क्लेंगेगे अपनी लास रितान करने के बाद Kiram Karese हैज रिटन में क्लेम करें जुड़त नहीं है इनों लिए क्लेम defined है यह उपर हमने यहीं पर बता रिख कि जर्गहने लास अठा आसर के जगह फात्र नार एक छोटी सी अगरनton के briक इंट्रस्ट एक्सस में पे हुआ है या अधर अमाउंट एक्सस में पे हुआ उसका प्रिफंट मांग रहे हैं उसके एक स्टेट्मेंट बना कर देनी होती है वर्ड पहले सिरफ पेमेंट टेक्स वर्ड लिखा था साथ में इंट्रस्ट भी तो हो सकता एक्सस में पे हुआ हो सकता कोई अधर अमाउंट एक्सस में पे हुआ तो इन्होंने यह वर्ड्स और एड्ड कर दिया उसकी स्टेट्मन बना कर दें तो अगर आप रिफंड इंट हाँ जी यह वाली अमेंड्मेंट भी स्टे रिफंड ने डाली नहीं है आपके अमेंड्मेंट में फिर भी बता देता हूं यह क्या है कर अबने सेक्शन 56 पर रखा होगा इंट्रस्ट और डिले रिफंड का कि अगर साथ दिन में अप्लिशन लगने के साथ दिन में अगर आपको refund नहीं मिलता तो interest मिलता है छे परतन पारेना है इस section 66 में एक change हुआ है कि 60 days में कैसे calculate करना है इसके लिए हम rule बनाएंगे और एक rule बनाया गया है rule 94 इसमें rule 94 2 में एक amendment की गई है वो rule 94 2 डाला गया क्या कि जो period of delay है भई 60 दिन से ज़्यादा delay हुआ तो आपको interest मिलेगा साथ दिन के बाद से अगर वो delay अससी खुद करा रहा है तो उस period को हम delay वाले period में count नहीं करेंगे ऐस rule 94 में लिखा हुआ उन्होंने देखा comment ने क्या जैसे second पन बताते हैं अपना bank account आपने refund application में गलट डाल दिया रस्टेशन के टाइम पर बैंक काउंट देना था या रस्टेशन कराने के बाद में आपने तीस दिल में बैंक काउंट डिट्रेल दी जब आप refund मांगने गए आपने bank account वो नहीं दिया को यह दूसरा दे दिया फिर उसमें refund नहीं आता अब refund नहीं आता तो देरी हो रही है उसकी जिम्मेवार कोन है तो यह वाला प्रिट जो आपने bank account करेक्ट देने में जो लगाया यह वाला प्रिट डिले वाले प्रिट में नहीं लिया जाएगा रीफंट देरी हो रही है फिर फिर लंगी गृष्ट को इंट्रेंस देना ना उसमें नहीं लिया जाएगा दूसरा अर आपको नोटिस इसुँ हुआ कि आपको 15 दिन में रप्लाई दिना है आप रप्लाई दे रहे हैं 15 दिन से ज्याद़ टाइम माग रहे हैं जो टाइम आप पंदर दिन से ज्यादा ब्यान्ट 15 ले रही हैं, फंदर दिन से ज्यादा समय समय आपना प्लाई दिनने में दे रहे हे हैं, तो वह परिडूमेट हम डिले वाले प्यडूम करेंगे चलते हैं इसके बाद आगे हाजी इवे बिल वाली अमेंटमेंट सी एंस चीट ने इन्कलूड ही ने करी है आपके एक्जाम में नहीं पूछा जाना एक बार शोट में बता दीता हूँ है क्या ये एक्जाम के लिए नहीं पड़नी है gold precious stones के लिए intra state moment के लिए evable की बात है यह evable होता क्या है जब goods की moment एक जगा से दूसरी जगा हो रही है उसकी value पचा जाज आप दे उपर हो तो evable बनता है यहाँ पर वो intra intra दोनों के लिए यहाँ gold precious stones के लिए evable की बात है और evable के दो part होते हैं part A और part B part B भरने के बाद ही evable valid होता है उससे पहले नहीं part B में truck के detail जाती है लेकिन gold के लिए precious stones के लिए jewelry के लिए आप सुचो यह तो बड़ा मश्किल होगा अगर यह पता लग जाए portal पर बैठ होवा कोई employee है उसे पता लग गया कि पांच करोड़ का सोना जा रहा है इस रही कर से यह पचास करोड़ का सोना जा रहा है वो तो बीच रस्ते में किसी को अगर उसकी information होई कोई employee जो GST portal पर काम कर रहा है जिसको evable का access है उसके पास detail आई वो क्या करेगा उडवा देगा उसको इसलिए evable की requirement गोल प्रेशर स्टोन या फिर इनके लिए जोलरी के लिए नहीं रख्या होई थे अब इनके लिए इनके लिए उपर वाले अमाउंट के लिए और वह भी दो लाक या उपर वाले अमाउंट के लिए हम रखेंगे और यह इंट्रस्टेट मुमेंट के लिए वह अमाउंट कोन फिक्स करेगा यह स्टेट को जिम्मेवाली ने दिए तो रूल 138F एक आइडिया दिया मैंने आपको आपकी कोर्स में नहीं है तो इसे आपको मैंने लिखा हुआ नोट फोर एक्जाम तो आपको यह नहीं पढ़ना है आपकी नोलेज के लिए दिया है चलते हैं इसके बाद अगली अमेंट्मेंट पर यह अब अमेंट्मेंट मस्त आ रही है पेज नुमर 56 पर इसे तो आप खुद पढ़ो तो समझ में आएगा हमने यह को मर्स ऑपरेटर से लेटेटिट कमपोश्चन में अमेंट्मेंट के ब झाल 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 हाँ जी इस पर पेनलिटी लगेगी दस हजार या टेक्स का अमाउंट विचवरी धार अगर यह तीन अपराज किये इस पहला अन्रजिस्टेट परसन को अपने पोटल से समान बेचना शिर दिया तो उनको छोड़कर जिनको एक्जम्ट किया है जो एक्जम्ट लेना होता था जिनको उनको छोड़कर उनको छोड़कर अगर किसी परसन को अपने पोटली टेक्स समान बेचना दिया तो दस जार और एक्स इंवल्ड विचवरी धार पेनलिटी लेगी नमबर दू जा सब्सक्राइब से किरने अक्षभ उनकोट 오른 अगर में करने दीडिंवर्ड जत्षिय congregation इंत्रश्चर krijgen यहां पर ईउसे तो दस हजा और जो रेगुलर टेक्स विजब विजब लगे लगे लास्ट इको ने जी अगर सही डिटेल नहीं दी जो लोग इस एको के तूप एमजोन के थ्रू समान बेच रही है अगर गलत डिटेल दी है उसमें सही डिटेल नहीं दी है तो इको पर पैनल्टी लगेगे टेक्स दस अजार और टेक्स विजब विजब है यह अबंडमन सेक्शन 122 वन भी इंट्रडूस किया बढ़ते हैं इसके बाद आगी सेक्शन 132 हां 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 जेल की बाते थी जेल की बातों में जो मोटा-मोटी तोर से अबंडमेนट रही हैं तीन ओफैंस के लिए जेल में नहीं डाला जाएगा जी जे के नेक्स पेज पे दिया इन यहां से डिलीट कर दिया है G, J and के इनको डिलीट कर दिया घया है मतलए इनके लिए जियल नहीं होगी बात करने अभी को में तो दूसरा एक करोड से ऊपर की टक्स की चोरी करी तो जेयल मिला करती थी कितनी एक साल तक की अब एक करोड से उपर चाहिए दो करोड तो ही जेल में डालेंगे, और वो क्या है, इन्वाइस इसु कर दिया बिना गुर्स बेस्ट हो, ठाकि बाइर क्रेड लेड, वह वाला एक केस है बस, ठिक है, तो मोटा मोटी तोर से यही amendment है तो आईए एक बार मैं आपको section 132 आपको recall करा देता हूँ amendment तो बस यही है amendment तो बस यही है लेकिन एक बार मैं आपको refresh करा देता हूँ section 32 हुआ क्या करता था section 132 यह detail में दिया मैंने आपको यह चार offense अगर 5 क्रोर्टे कम होगी तो इसके अलावा बाकी E2L चाए 5 क्रोट से पहले चार ओफंस अगर टेक्स की चौरी पांस करोड़ते ऊपर है तो फिर पांस करोड़ते कम है तो नौन करोड़ते क्या है सब्सक्राइबल का मतलब है खतरनाक अपराद हम उन्हें खतरनाक अपराद मान रहे हैं पर खतरनाक अपराद है तो आपको अरेस्ट किया या सकता है बिना कोड के वारेंड के और ये non-bail-eable है, non-bail-eable नाम से लगता है कि बेल नहीं मिलेगी, बेल तो मिल जाती है, court से जाकर मिलती है, मैं state of court से जाकर, court से जाकर बेल लेने पड़ती है, मतब वहाँ पर आप अपना बोलते है कि मेरे को जेल में अभी तो decide होगा ना, मेरे को क्या करो मेरे को बेल पर रिहा कर दो ठीक है तो खत्तरनाक अपराज जो है वो है पहले चार जब पांच करोड के उपर की चुरिये टेक्स तब हम अरेस्ट कर सकते हैं बिना कोट के वारंड के और तब बेल कोट ही देगा जो नोन कोट के वारंड के नहीं किया सकता और बेल जो बंदा अरेस्ट कर रहा है वही देगा जैसे आपको गुस्सा आया हुआ था रिजल्ट आया कोई सामने आपका पड़ोसी रहता था बोले क्या हुआ आपके रिजल्ट का आया तो यह है क्या हुआ गुस्से में आकर पुलिस ही आपको बेल देगिंदो ज उसने आरेस्ट के वही आपको बेल रहा है कि आपका उसे आप गुस्से में आवेश्वस आपने उसको मुक्का माल जेता भाप उसी जीवन ही से उसको दुला नही चाहते जाते उसको । कर दो झाना चाहते थ行了 हमो चोड़ोसी आया मो तो अब ये पहले चार अपराद पढ़ लेते हैं कौन थे हैं जो खतरनाक अपराद है पहला अगर आपने गुर्स बेचे हैं सर्विस दिया लेकिन इन्वाइस इसू किया लेकिन गुर्स के सप्लाई नहीं करी फेक बिल और इसी से जाए लिए लिए जी यह खतरना अपराद कैया है और तीन महिने से उपर भीज गया यह चार खतरनाक अपराद है और पांस टोड़ से कम है तो यह जी जे पढ़ लेती है जो हटा दिये गए जिन में जेल में नहीं डाला जाएगा अगर आप ऑफिसर को प्रेवेंट करते हैं उसके काम करने के लिए तो आप इस केस में जेल में नहीं डाला जाएगा तो यहां पर जीजे के अपर डिलेट कर दिए तो इस पर आ सकता है अब जो नोट कर दिए कर लिया तो यह नोट कर ले लिया अगर आपने अगर आपने फोल्स अकॉंट प्रोड्यूस करें या फेक अकॉंट प्रोडूस करें या false information government को दिया या financial records false बना रखे हैं तो इस case में आप यह आपका non-cognizable amount कितना भी है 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 ह और आई मिलते जूलते हैं क्या बिना invoice के जो गुट्स liable to confiscation है मतब बिना इन्वाइस के उन इन्वाइस को आपने क्या किया है उन गुट्स को आपने क्या किया है उनने आप deal कर रहे है या त्रांस्पोर्ट कर रहे हैं या रांस्पोर्टर है या कवरका रही है एसके service आप राज में जेल कितनी मिलेगी अगर पांच करोड से ऊपर की चोरी है चाहिए टेक्स की चोरी हो साथ में टेक्स में आईटी से की भी बात कर रही है इस इसकी अब बात करें या रिफंड की आगर पांच करोड से ऊपर के तो पांच सनल प्लस पिलस पंतормु कर दो करोड जील तो नहीं जेल की आप राग के लिए कौन सा यह जो inwise इशू किया बिना supply के इस वाले के इस केस में एक साल प्लस पाए तो मतब यह change हुआ है क्या यह वाला एक तो amendment क्या होई है यह जी जे के अपराज वालों के लिए नहीं क्या बोलती है कोई भी जेल में नहीं डाला जाएगा दूसरी amendment क्या होई है यहोजी कि एक क्रोर पर में धेलमिन डालेंगे to सिरफ एक केस में यह डालेन गी वैसे सिर्फ एक इन वह क्रोर सुल के दिगmp n Chuck contracts आगा चाल लेकन रेकश है आगर ऐस वाला पराद है फोल्स इंफॉमेसिन संग इस वाले केश में चे महिने ओर आन्फ कुलम के चे महिने भी ये तो मेक्सिमम प्र ही फिर फिर फान्सर प्लस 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 सछ तुका है ठीक है here on Summit a engagement है यह जी जीजय के अपराद कार्ट पारच में डिया खेए है धूर दूसरा अमन्डमेंट है ये कि एक रोड़ दूपर है तो अमले हट तक सेक्षण 138 की अब बैनिप्स उस्दुर में डालेगी let us यह तो पूरा section में काफी सारी changes हुए तो मैंने पूरा ही section दे दिया आपको क्या हो यह आप जेल से बचना चाहते हैं compounding offense मतलब आप जेल से बचना चाहते हैं आप चाहते हैं कि आपको prosecution proceeding को drop कर दिया जाए आप जेल में ना बैठें तो अगर court पे proceeding अभी शुरू नहीं हुई है या proceeding शुरू हो गई है लेकिन अभी इसके लिए आपको compounding amount देना पड़ेगा compounding fee देनी पड़ेगी ध्यान दीजिए प्लस इसके लबाट tax interest penalty तो देना ही है जो आपका बनता है यह तो आपको पहले पे करना ही होगा प्लस compounding fee देनी पड़ेगी compounding fee क्या minimum 25% tax यह चेंज हुआ है तो minimum 25% tax और maximum कितना होगा 100% अब compounding इन तीन cases में नहीं होगी यह चीज़ हो गया है यह चीज़ हो गया है एक तो अगर आपको court ने अगर दोशी साबित करी दिया फिर नहीं हो तकती तो इसने क्या बोला था प्रसीडिंग शरू होने से पहले आप आजओ compounding fee दे कर जेल से बच जाओ यह फिर प्रसीडिंग शिरू होगी लेकिन दिया फिर इस फिर एक वन था यह फिर अपर जो एक करोड़ से ऊपर भी चोली थी तो जेल में बिठा रहे थे जो इन्वाइस इशू करना बिना सप्लाइव गुस के था बिना सप्लाइव गुस के था यहां compounding नहीं होगी यहां आपको जेल में ही बैटोगे अब माफी न जेल में बिठाएंगे ही और तीसरा अगर तुमने जीवन में एक बार compounding करा ली जो भी 1321 के अपराद हैं बस यहीं बचे हुए A2F जीजे के तो हट गए ना HIL बचे हुए तो जितने भी सारे उफंस है 1321 के यह अगर एक बार आपने compounding करा ली फिर जीवन में दुबारा क होगी लेकिन 1321 के लिए पहली बार भी नहीं होगी अगर आप पहले आपको पहले अप्लिकेशन लगानी होगी फिर कमिशनर आपके लिए पास करेगा आपको यह जेल से बचाने के लिए 90 दिन मोडर पास करेगा अब यह जो फी थी आपकी मिनिममम 25 तो इसके लोग उन्हें लिखा है पहले चार अपराद के लिए अलग कहानी है इन चार अपरादों के लिए अलग कहानी है बी तो है इनके लिए तो एक ही बात है इनके लिए उपर लिखा है अगर टेक्स की चोरी पांच करोड़ ते उपर है दूसरा दो करोड़ तो पांच करोड़ से कम है पांच करोड़ तो पांच करोड़ से कम है पहले चार के लिए चोड़ते हैं पहले बाकियों के लिए करते हैं यहां पर तो सीजा क्या है? पत्त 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 अच जाय पांच करोड़ से उपर टक्स की चोरी और पांच करोड़ से कम की मारत भी तक है लीए फीर इतना हि से लने शिर उया है अच्छा जी फिर इसके बाद जो पहले चार अपराग स्व.. तो बाकी चार कौन थे फिर से बात करते हैं पहला आप बिना इन्वाइज के बेसिस पर बाइग से क्या नहीं से इसके यह विख्या करें और यह फिर क्लेंत नहीं है इन चार के लिए चार के लिए अगर अगर पांच करोड़ से ऊपर की टेक्स की चोरी थी तो हम क्या कहारे हैं जी मिनिमम कितना दे दो जी मिनिमम दे दो 50% मैक्सिम दे दो 55 तो यह एक्चुल में लगाए जाएगी तो इस पर रूल याद रखना पड़ेगा बढ़ते हैं इसके बाद आगी हाँ इसमें एक चीज हो अगर आपका अपराज इधर भी शामिल हो रहा है इंचार में और इधर भी शामिल हो रहा है तो फिर हम जो हाईयर वाला होगा वह ही लेगा तो यह नीचे प्रवाईदों में कह रहा है अगर जो आपने offense कमिट किया वो more than one category में आ रहा है तो कॉन सा होगा जो हाईयर वाला होगा वो लिया जाएगा ओके नेक्स यह क्या है यह नया टोपिक एड हुआ है एथिक्स अंडर जी एस्टी एथिक्स अंडर जी एस्टी हाजी करें इसे हैं हाजी जो एथिक्स अंडर जी एस्टी है इसमें कुछ चारे के स्टडी भी है जो मैंने आपको पेंज नबर 72 टू 79 पे दे रखी है मतब इंस्टीट ने यह वाला टॉपिक एड के और कुछ चार के स्टडी वह हलाकि इसी से रिलेटेड नहीं है वह उपेंसर पेनलिटिक के एक सर्कुलर से रिलेटेड है तो उसके लिए इस अमेंडमेंट क्लास के एंड में जो मेरी एग्जामनेशन बैश की क्लास हुई कार्ति उसी को मैं काट के यहां पर लगा दूगा उसको आप देखना चाहें तो के स्टडी को वहां से देख लगत एंड में वोगे तो आईए जरह एथिक्स के बात करें है एथिक्स का पहला तो सियैंस चैहरा बताओ जी मीनिंग क्या होता है क्या सही है और क्या गलत है क् morally acceptable है उसे करना वो है ethics और morally acceptable क्या होगा जो GST लोगो comply कर रहे हैं अगर आप तो वो है आपका ethical conduct वो क्या है जी वो आपका revenue increase होगी अच्छा unethical practice क्या हो सकती है जी जैसे बोगस इन्वाइस बीना सप्लाई के बिना सप्लाई के विदाउट सप्लाई के आप इन्वाइस शुकर रहे हैं और दूसरा जो बायर है वो इसी कही क्रेड ले रहा है इसी फेक इन्वाइस के वेस्ट पर क्रेड ले रहा है तो इससे क्या होगा एक तो टेक्स गोर्मेंट के रिवन्ने में फर्थ पड़ेगा इतना ही नहीं अन इवन प्लेइंग फिल्ड ओनस टेक्स पर के साथ में क्रेड होगी आप टेक्स फेक इन्वाइस शुकर रहे हो टेक्स कलक करके जमा नहीं करा रहे आप तो रिश होते कैसे का इस एक क्षिक में पर ऑफ उसे पोल ज़रूरी है ॉगे ऑफ इसके प्रिंसिपल के हैं अगर अप प्रोफेश्टिध्र करते हैं दो पाइंट प्लिक हुआ है कि उसे guilty माना जाएगा CA को second schedule की part 1 की close 7 में लिखा हुआ है जो practice में तिया उसे guilty माना जाएगा अगर वो due diligence नहीं करता है या grossly negligent है अपना काम करने में अपनी professional duties में इस के अरवा दूसरा second schedule की part 1 की close 8 में लिखा हुआ है मन लीजिए आपको कोई certificate देना था उसके लिए आपको certificate के basis पर एक opinion express करना है certificate के basis पर आपको एक opinion express करना था ठीक है आपने sufficient information को collect नहीं किया तो आपको guilty माना जाएगा professional misconduct में तो आपको guilty माना जाएगा कि उस certificate को या उस report को देना था audit report देनी थी आपने sufficient information collect किये में अपना opinion दे दिया तो आप guilty माने जाएगे guilty माने जाएगे तो आपके एकिन section लिया जाएगा अच्छा CA का GST में क्या रोल आई तो audit audit में कहानी होगी थी अब CA के पांच रोल बताए गए हैं या सबसे पहला अब आप मार्क करना चाहें तो आप मार्क कर सकते हैं पहला compliance function किसे मैं number one देता हूं फिर इसमें हम दूसरे नंबर पढ़ेंगे advisory rule किसे मैं number 2 देता हूं फिर यहां पर एक represent कर सकता है को यह कहां पर जाकर tribunal के सामने जाकर authority के सामने जाकर number 3 देता हूं मैं इसे number 4 CA कुछ certificate देता है number 4 CA कुछ report देता audit की number 5 तो यह CA का GST में यह पांच रोल है यह पांच रोल है अब इसमें हम यहां से शुरू कर रहें यह सबसे पहले यह यहां तक यह compliance यह compliance function यह जो number 1 करने जा रहे हैं यह compliance यह compliance function यह compliance function क्या है हाजी CA play a crucial role in ensuring GST compliance this involved तो इसमें इसमें पहला CA compliance क्या करा सकता है जी CA registration कराके दे सकता है CA registration कराके दे सकता है number 2 number 2 जब आपको जब किसी क्लाइन को purchase sale करनी है तो उस agreement की condition को draft करके दे सकता है जी उस agreement की condition को draft करके सकते हैं next optimizing tax planning करके दे सकता है जी CA text planning यह तो compliance function में आ रहाएं जी इसके अलब और कोई जैसती complete ebay बना कर दे सकता है टक्स पे कर कर के दे सकता है TGCQu की रिटन फाइल कर आ सकता है एंटी प्रोफिरिंग वाले प्रविजुशन को भूल कर आ सकता रोटन को टाइम से फाइल कर वा सकता है ठीक है इतना ही नहीं इतना ही नहीं रिकोर्स संभाल कर रखने होते हैं 72 महीने तक उन रिकोर्स को प्रिप्यर कराने में है रिस्ट वाउचर पेमेंट वाउचर इन्वाइस यह बनवा कर दे सकता है तो यह हो गया फर्स्ट अब सेकंड पर यह टेक्स एडवाइजर की तरह काम कर सकता है यह यह सेकंड में यह इसीएडवाइजर की तरह काम कर सकता है अच्छा सेख्ण Đवाइजर का इंपक्त उसके बिजनस पर क्या पड़ 느 रहा है उसकी supply chain में उसकी pricing strategy में वो उसे बताना है जैसे example आप लिख सकते हैं मान लिजे एक बंदा चाए के साथ tea के साथ साबुन तो फ्री देना चाहता है तो ये वाली supply होगी mix supply ये अपने section 8 में पढ़ा था ये mix supply होगी और हम उसे बताएंगे भाई सुन तो अगर ये काम करना चाहता ये ऐसी pricing strategy करना चाहता तो तो तेरे पर हाईएस जी असक्रेट लग जाएगा सीए कि सर्टिफिकेट और प्रेक्टिस ये रिप्रेजेंट कर सकता है ये थर्ड नंबर पर रिप्रेजेंट कर सकता है नंबर तीन रिप्रेजेंट कर सकता है ये रिप्रेजेंट कैसे जो सी जिसके पाद सी ओपी है वो क्लाइंट के बियाब पर GSP आफिसर के पाई जा सकता है अपिलेट अथ अथूर्टी के सामने रिप्रेजन कर सकता है अपिलेट के सामने रिप्रेजन सकता है नंबर चार अच्छा यह तो मेंडेटरी होते हैं कुछ specific situations में ये जो certificate है कोछ mandatory होते हैं अभी वो certificates की बात यहां नीचे detail में आ रही है certificates के बात यह नीचे detail में आ रही है और इसके अलावा certificate के अलावा reports की बात लिया सकती जी नीचे report की बात लेकी पांच तरीके के एकाम है पांच तुके काम है जो GST में आए अच्छा यह जो CA certificate देगा अब certificate के बारे में डिटेल में डिस्कूस करते हैं उसे CA की हर CA के duty है कि वो utmost care and due diligence करे जब यह certificate दे रहा है इतना ही नहीं जो audit में आपने standard for quality control वाला यह पड़ा होगा इसको भी वो consider करते हुए अपना यह certificate इस्ट करें अब मैं GST से link करके बताता हूं क्या certificate कौन-कौन थे हुआ करते थी जैसे for example पहला आपने section 18 में पढ़ा होगा section 18 में चार cases में special cases में credit मिला करता था जैसे नया registration आप करा रहे हैं आपकी turnover 10-20-40 लाग को cross करें तो आपको registration के लिए application लगाने होते 30 days में तो जो जिस दिन आपकी यह 10-20 चाले है जो आपके पार stock पढ़ा हुआ उस पर GST देना है तो क्या उसका credit में जाता है capital goods का credit तो नहीं मिलत जो इनपूट स्टोक में है इनपूट सैमे फिनिज गूट में है या इनपूट फिनिज गूट में है उसका credit मिल जाता था जी दूसरा अगर आप voluntary registration करा रहे हैं तो भी आपको stock का credit मिल जाता था capital goods का नहीं मिलता था इनपूट का credit मिलता था ऐसे ही अगर आप commission scheme में थे लेकिन regular में आगे जैसे आपके turnover डेड़ करोड से cross कर गई तो आप नॉर्मल में आगे तो आप नॉर्मल डेट से tax होगी तो जो आपको पर stock पढ़ा था उसका credit मिल जाता था या आपकी supply पहले exam थी अप इसके लिए डिटेल में इतनी बाते काफी है इतनी बाते काफी है इतनी बाते काफी है डिटेल में और हमने चैप्टर 8 का कर रखाया YouTube पर देख सकते हैं अब हम इसको लिंक कर रहे हैं जला यहां पर यहां जाए रजिस्टर परसंड को इसके लिए declaration देनी होती है जो वो credit क्लेम करेगा इस stock पर इस stock की detail इस ITC 01 फॉर्म में रजिस्टर परसंड को portal पर डालनी होती है जिस वो detail देता है कि मेरे पास input कितना stock में पढ़ा हुआ है कितना है उसका क्रेट कितना मंता है यह declaration तीज दिन में फाइल करनी होती है और ध्यान रहे यह जो आप credit क्लेम कर रहे हैं इस ITC 01 में अगर यह दो लाग से ऊपर का क्रेट आप क्लेम कर रहे हैं सारा GST मिला कर तो इसके साथ certificate लगाना होता है यह को अब ethics में इसका रूल आ गया है इतना तो आपने अल्रेड़ी पढ़ रखा है इसका रोल जड़ा क्लेम किया है इसके लिए को क्या करना पड़ेगा आपकी अच्छे से एक्जामिन करना पड़ेगा ताकि वो चेक कर पाए ताकि रिजनेबल एश्यूरंस दे पाए गवर्मन को कि इसने जो अमाउंट कैलकुलेट किया आए टी सी जी रवन में जो दो रास्ते ज्यादा वाला क्राइट क्लेम किया वो एकुरेटली ड्रॉ किया गया है बुक्स अपकाउंट पे तो यहां सी एक जिम्मेवारी है एथिकल कंडेक्ट जहां पर जरूरी है चोरी चकारी में वो इन्वर्ड ना हो तो यह सही निकाल बाल इखर आजी एक बैलन शीट है आपके पास असेट में पेहां और टरफ शाइड है एक तरफ लिएबलेटी साइड है और विएच रही है तो आप आप ITC क्या ट्रांसपर कर सकते हैं डूसरी उनिट को जी यहां ITC अगर ट्रांसपर करना चाहते हैं तो लाबलेटीव ही ट्रांसपर करनी पड़ेगी यह ऐसा section 18 में पढ़ा होगा section 18 3 में तो अगर लेकिन शर्त यह है कि आपको लाबलेटी भी ट्रांसपर करनी पड़ेगी अब इसके लिए रेजिस्टेट पर्सन को पोर्टल पर एक ट्रांसपर करने के लिए एक ITC 02 फों भरना होता है क्रेट ट्रांसपर करने के लिए और इस ITC 02 के साथ में कोस्ट अकाउंटन का certificate लगाना होता है कि लाबलेटी भी ट्रांसपर की गई है अब यहां पर तो यह लाबलेटी ट्रांसपर की गई है कि नहीं की गई है यह सीए को इसके लिए क्या करना पड़ेगा बुक्स अब अकाउंट को अधर रेलेवन डॉकुमेंट को रिकोर्ट की गई है तभी तो वह certificate दे पाएगा ठीक है तो यह certificate उसको साथ में अपलोड करना होता ना जी तो यह ethics वाली बात आए थर्ड बात में पढ़ेंगे पहले पॉर्ट पाइंट अब ITC की बात है अभी तक ITC लेने की बात कर रहे थे अब ITC की बात पहला कि आप पहले रिगुलरर ज्की में थी नॉर्मल में थी आप कमपेशन में आदे तो कमपेशन में मिलता नहीं तो स्टोब्ट करना पड़ेगा यह दूसरा पहले आपकी सप्लाइट टेक्सिवल थी अब हो गई या आपका रजस्टेशन कैंसल हो रहा है तो जो आपके पास टोक में पड़ा हुआ है इन्पुट और इस से रिलेटेड क्रेट आपको क्या करना पड़ेगा रिवर्स करना पड़ेगा अब इस इन्पुट से रिलेटेड बात इन्पुट के लिए आप क्रेट कैसे कर तब तब उसकी market price जिसन भी आप switch over कर रहे हैं या exemption हो गई है या cancellation हो गया है इस rate को उसकी market price निकाल के उसके जिए निकालना पड़ेगा अब यह market price आपने सही निकाली के नहीं निकाली जिसके बैसे फिर आपने RTC सही reverse किया के नहीं किया इसके लिए यह का certificate लगाना होता है इस detail के साथ में इस detail के साथ में आपके पास जो स्टोक पड़ा हुआ था उसमें input का जो स्टोक था उस से लिटेड कर रिवर्स करना था इस input के लिए हम बात कर रहे हैं इस input का जो आपको GST निकालना पर्चेज रखी होंगे उसमें से निकालो उससे पता लगाओ कि यह कितना कितना इस पर GST बनता है अगर आपके पास पर्चेज इन वाइस अवलेबल नहीं है तो फिर हम कहरें अब यह आपने मार्केट प्राइस सही निकाली के नहीं निकाले इसके लिए को क्या करना पड़ेगा शीय को आपको मेटिकुलर्स एक्डामनेशन करना पड़ेगा किसका बुक्स अपकॉर्ट का अधर रेलिवेंट डोकुमेंट का रेकोर्स का ताकि वह रिजनेबल एश्यूरंस दे पाए कि हाँ भई आईटी से सही रिवर्स किया गया है मार्केट प्राइस इसने सही निकाली थी तो यहा रिवर्स का एक सट लगाना होता है कि अनजस इर्रिच्पंट नहीं है तो आपने टेक्स का वर्डन आगे पास्टोर्न नहीं कर रखा है अगर दो लाग से ऊपर का रिफंड करते हैं तो से लेकर देना होता है अब से इस धीश्यूर्स एक्जामनेशन करें आपकी बुक्स सब्सक्राइब worry वास्राइब rocket को थो देखना पड़ेगा ज Всем खर सब्सक्राइब आख़ंट कर दा इसे मैं आप को ही द्रसक्राइबॉर ईलीगा खिर तो अक्डी अधर अगर ऐसेम ब है को ढ devote primeiro आओ से थे नपे। पांचवे में बात करें हैं audit report की आपने special audit पड़ा था क्या अगर आपने अपनी वेल्यू सही नहीं दिखा रखी है या ITC ज्यादा ले रखा है यह department को scrutiny के दोरान inquiry के दोरान investigation के दोरान या other केस बड़ा complex और revenue बहुत ज्यादा involved हो सकती है तो वो खुझतों नहीं निकाल सकता वो फिर किसी सीय से किसी special experts से कमिश्टर नॉमिनेट करता उससे वो special audit कराता है मानली उस company की बैंक्स अलोगर एंडिया है उसे लगता है department को कि स्क्रूप के inquiry में मैंने जो निकाला यह सही नहीं निकाला यह बहुत ज्यादा major tax evasion हो सकती है तो यह मेरे बसकी बात नहीं है नहीं मेरे area में आती है यह सारी के सारी factors इसके all over India branches है तो हमें किसी expert की मदद लेनी चाहिए तो experts में हो सकता है यह commissioner द्वार आप nominated होगा तो यह इसके द्वारा department इसको बोलेगी तुँ audit करा कितने समय में audit करना होता है 90 days में फिर extension कितनी हो सकती है further 90 days के हो सकती है इसके basis पर इसे क्या मिलना 73 या 74 में इसके नोटिस रज़ने है 73 में अदो दन प्रोड के नोटिस ओडर आते है 74 में प्रोड के नोटिस ओडर आते है अब जरा इसका लिंक जरा ethics से समझो इसके basis पर case study भी बना रही है तो जो चार case study में आपको बता रहा था कि इसके साथ में और एड करी है वो इस amendment class के end में आपको मिल जाएंगी और इसमें नोट्स मैंने आपको दे रखिया है वह आपको वैसे तो end में आपको मिल जाईए और वह examination best में से मैं कट करकी उसमें लगा दूगा ठीक है कि कह रहे है कि सीए को जब यह special audit करना है उसे unbiased and impartial mindset चलना चाहिए external influences को ध्यान नहीं देना चाहिए कैसे भाई जो client है वह हमें पैसे offer करेगा कि मेरी अच्छी रिपोर्ट बनाना चोरी मत निकालना department काएगा नहीं भई इसकी चोरी जबरदस्ती कुछ कुछ निकालो तो हमें दोनों influences को नहीं consider नहीं करना अच्छा हमें क्या करना है department ने हमारको एक terms of reference दी होगी जो हमारा department हमारको और परण किया है तो उसने हमारको क्या दिया होगा वो letter दिया होगा उस letter को ध्यानते पढ़ना जिससे हमें पता लगेगा कौन सा specific area का value के ले audit करना ITC के लिए audit करना किसका और कौन से period का एक साल का है दो साल का है छे बहिने का किस period का audit करना हो पता लगेगा accordingly हम सारे documents को financial statements को invices को transaction records को हम check कर पाएंगे तो उस document को जो हमें department ने दिया है audit के लिए कि हमें क्या क्या चेक करना है detail में वह हमें ध्यान से पढ़ना है अब दूसरा ऐसा हो सकता है बलकि department जब GST का audit करता है वह पूछता हो declaration मानता आप से कि आपका कोई relative इस company में ऐड़री तो नहीं है मानने जी हमारी partnership हम है वे पांच partner है पांच partner में से एक partner की wife वहाँ पर take सब्सक्राइब या account sबीचर है फिर हम जो report देंगे भुली मिली होगी फिर तो वह सही नहीं होगी ऐसी case study वह वहां टेक्स ऐख आप्सिर है तो और उसने जो निकाला होगा हम उसी पर सही हम हां तो फिर यह सही नहीं है फिर तुम रिपोर्स सही नहीं दे रहे हो तुम अपनी यह conflict हो रहा दूसरी बात तो इस इंक्लोड रेफ्रेडिंग प्रम एंगेजिद यानी एक्टिविटीटी तो रेलेशनिप दगूर्प्रोमाइज देर अब्जेक्टिविटी अपकी इंडिप कॉन्फिक्ट एराइज हुआ है तो प्रॉप्प्ली डिस्क्लोज कर दो डिपाट्मन को भी यहां पे भी प्लाइन को भी नहीं तो आप अपना ओपीनियन करेक्ट नहीं दे पाएंगे तो फिर आप गिल्टी हो जाएंगे फिर आपके अगेंस मिसकंडक्ट वाले एक्शन लिए जाएंगे चलिए बाज जी यहां यह टोपिक खतम होता है इसकी के स्टडी एक बार मैं आपको दिखाई देता हूं पेज नंबर 72 से लेकिए के स्टडी वन और फिर आसे चार के स्टडी आगे तक दे रहे हैं यही के स्टडी हम कर लेंगे यह अमंड्मन के बाद में तो आईए जरा वापस आती हैं अब हमारा चेप्टर 18 के अवंड्मन के खतम हो गई एथिक्स वाला टॉपिक खतम हो गया अब हमारे हैं चेप्टर 19 डिमांड रखव लिए यह क्या है जी आपके पास नोटिस आगया आपने गढ़बढ कर रखी है तो आप क्या करते हो अब अपनी प्रोपर्टी को खिकाने न लगा पाओ तो आपकी मोवेबल और इम्मोबल प्रोपर्टी को प्रोविजनली एक साल के लिए होता था एक साल के लिए एक रूल 159 है उसमें लिखा हुआ है जब तक डिपार्टमेंट की कमिश्नर की इंस्ट्रक्शन नहीं आ जा रूल सेक्शन को एकसीड कर रहा था तो रूल में अमंडमन कर दी गई है कि कमिश्नर रिटर्न इंस्ट्रक्शन दे तब तक यह अटेश्मेंट रह सकती है या एक साल विचवरी दद लिए मतब एक साल से पहले तो ख़सम हो सकती है वह प्रोविजनल अटेश्मेंट एक सा क्यों अगर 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 आप अपिल मैनुवली फाइल कर ना चाहते हैं तो आपको एक प्रोविजनल अनोलेस्भिन मिले जब आप अप्पील फाइल करेंगे या कोन से केसिज में अगर कमिश्टर नोटिफाइब करता है कि तो अपील मैनुवली फाइल कर ले नंबर दो क्योंकि वह एलेक्ट्रोनिकली फाइल नहीं हो सकती है क्योंकि जिस ओडर के अगें साब अपील में जाना चाहते हैं वह ओडर पोर्टल पर आवलेबल नहीं तो इस केस में अपील फिर दोने मैनुवली फाइल होगी तो फिर आपको अने वाली है क्या आपने आपील के चैप्टर में ऐसा पढ़ा होगा state और area bench उसकी यह सिरफ state bench हो गया area bench हट गई है national और regional bench आपने पड़ा होगा उसका ना हट गया है वहाँ पे सिरफ principal bench आ गया है उसी की वज़ा से फिर appeal के चप्टर में कुछ amendment करने पड़ी क्या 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 tribunal की GST इसकी दो प्रकार की benches हुआ करती थी state और area bench तो सिरफ state bench रह रही है national regional bench उसको हटा कर principal bench जा गया है ओके GST appellate tribunal के पास section 109 अब मैं पड़ा देता हूँ कि आपको इसके पास दो order के against में आप appeal में आ सकते हैं अगर appellate authority no order pass कि आप उतसे खपा है इसकी दो परकार की benches है प्रिंसिपल बेंच और स्टीट बेंच प्रिंसिपल बेंच में चार मेंबर हैं एक प्रेजिट है जी एक जुडिशिल मेंबर है दो टेक्निकल मेंबर है एक सेंटर का एक स्टीट का और पर कौन सी बेंच क्य judgment कैसे प्रिंसिपल बेंच अगर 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 आपको बता दूं यह धा यहां पर बस national बेंच होता था यहां प्रिंसिबल बेंच जा गया है तो अधर देन पी ओ एस वाले मुद्धे स्टेड बेंच सुनेगी जी ओके यह दो मेंबर की बेंच सुनवाई कर सकती है हाँ अगर वेकंसी है एक जुडिशल मेंबर एक टेक्निकल नंबर होगा था यह व क्या सिंगल मेंबर बेंच भी सुनवाई कर सकती है अगर टेक्स का अमाउंट पचास लाग से कम है एंड कोशन अफ लोग नहीं है अच्छा जी अब यहां सुनिए मान लिए दो मेंबर की बेंच ने सुनवाई करी ठीक है इन दोनों में डिफ्रेंस अपीनियन है तो फिर मेंबर को अगर अगर स्टेट बेंच ने शुरू में इस केस को सुना है तो रफ किसको किया जाएगा स्टेट की किसी दूसरी मेंभर को अगर वहां वह मेंबर अब नहीं है तो फिर किसी दूसरी स्टेट को है अगर अपहर श्यूरू में प्रिंसिपल बेंच ने सुनी थी तो रफर किसको किया जाएगा अगर में defensive opinion है तो principle member के ही दूसरे किसी bench को प्रिंसिपल member के ही किसी दूसरे member को अगर अगर principle बेंच का दूसरा member available और है नहीं तो फिर किसी भी state के bench को stay bench के members को rapper किया जाएगा और जो decision है फिर majority के गोडिन किया जाएगा यह हुआ आपका section 109 अब मैंने हैं लिख दिया state और area bench की जगह statement वर आ गया है national regional bench की जगह principal bench आ गया है तो इसकी वज़ाते section 117, 118, 119 क्या है section 117 high court के पास और 118 Supreme Court के पास अपील लगाने करा है अब section 117 में section 117 में हाई कोट के पास कौन से order आ सकते हैं जी हाई कोट के पास ट्रिविनल की state bench वाला क्योंकि principal bench वाला जो प्रिंसिपल सप्लाई वाला था वो सीधा Supreme Court के पास आ तो यहां पर पहले वर्ड state और एरिया बेंच लिखा हुआ होता था तो यहां पर सिर्फ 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 स्टेट वाले ओडर ट्रिविनल के पास है बहुत जी यह एक अवंडमेंट है और सब्सेंशल कोश्चन अव लॉड दो चलिए इसके बाद नेक्स सेक्शन वनवन एट में सुप्रिम कोड में यहां पर यहां पर क्या अमेंडमेंट होई जी यहां पर प्रिंसिपल बैंच वाला ओडर सीधा सुप्रिम कोड के पास है यहां पर पहले नैश्नल रिजनल और फिर इसके बाद यह नेक्स सेक्शन 119 यहां पर क्या मेंडमेंट होई जाते हैं तो पूरा तो यहां पर ट्रिविनल की बैंच स्टेट रीजनल ऐसे कुछ और नाम लिखे हो तो उनको चेंज कर दिया बस कि यहां पर बस यही हुआ है कि इन सेक्शन में जहां स्टेट प्रिंस्यबल बेंच आगे तो आपको यह वाले नाम यूख दाने यह तो यह वाले अमेंडमेंट्स आपकी इस चैप्टर में हमारी लास्ट अमेंडमेंड इसके चार्ट बना कर दे रखा आपको जरा वहां से दिखाता हूं मैं आपको देखिए एक होते हैं financial information provider एक होते हैं financial information user इसे fiub बोलते हैं शोट में जैसे मान लीजिए example आपने state bank of india से loan लेना है ठीक है ठीक है अब state bank of india बोलती है पहले अपनी assets बताओ अपनी liabilities बताओ आप कहते हो मेरा IECI IECI bank में already account है और मेरे पास वहां पर 70 लाख रपार पड़े हूँ है मैं और business expand करना चाहता हूं तो SBI पूछेगा यह बताओ तुमने assets बताओ लावरिटी क्या है तुमने IECI bank से कुछ own loan तो नहीं ले रखा नहीं ले रखा तो दूसरा वो कहता है कि मेरा mutual fund में यूनिट्स भी है insurance company के बाद मेरे पास कई policies भी है मैं GST portal पर अपने return भी file करता हूं तो यह सारी डिटेल को provide कर देता SBI को कि मेरे को loan दो अब SBI को जो आपने information दी वो चेक कराने के लिए क्या कर सकता है इन सब को चिठी लिखके बेंक को हो सकता है उसका reply दे हो सकता है reply ना दे हो सकता है बहुत टाइम लगा दे यह बताने में ठीक है तो इसके लिए बीच में यह इंटर मिडेरी यह account aggregator को इंटर मिडेरी इसे लिके आया हूँ एकाउंट अग्रिगेटर को तो यह सब यह जो है financial प्रोवाइडर यह सब लोग data अपना इसे भेज देंगे अकाउंट अग्रिगेटर को और अकाउंट अग्रिगेटर के थ्रू कहां चला जाएगा इस सब्सक्राइग के पास नहीं है सर यह account aggregator कोन होगा यह account aggregator यह ओपर लिख कर दे रहा है यह non banking financial company होगी जो यह वाला business किया करती है account aggregator आरगे ने इसे notify कर रहा है ठीक है अच्छा सर यह account aggregator जो हम मेरे बैंक में कितना पैसा है या मेरे रिटन कितनी की जाती है यह देख नहीं लेगा यह नहीं देख पाएगा यह सील्ड कवर में हो तो financial information user को यह real-time data जाएगा यह encrypted होगा डिस्टली साइंड होगा टेंपर फूब में वहां पर जाएगा बस इंट्रमिटेरी के थू जा रहा है बस यहां पर यह देख नहीं पाएगा इसको उपन करके नहीं देख पाएगा तुम चिंता मत करो अच्छा अच्छा यह account aggregator को भी information share करनी है तो पहले जिस बंदे ने यह लोन लेना था यह लेने गया था ना इससे consent मांगी जाएगी कि तिरह डाटा शेयर कर देगी इवन जीस्टी वाले भी पोटल वाले भी आपसे पहले consent मांगेगी कि आपका data हम शेयर कर दे यह account aggregator के तुमने लोन लेने के लिए अपलाई किया ना SBA के पास में तो कहो तो तुम्हारा data वह तो कहेगा बिल्कुल शेयर करो मेरे को दो लोन लेना है तो इसकी पहले consent ली जाएगी फिर यह data इस account aggregator के थ्रू शेयर किया जाएगा तो इस से यह एक तो पता लग है और टाइम नहीं लगेगा SBA के पास information भी आ जाएगी cross verify हो जाएगा तो अब इसके लिए ही इसे इस GST के portal को account aggregator के साथ add किया गया है यह वाला section है और यह consent ली जाएगी इसके सब कहानी है और यह यह फिर GST portal share करेगा information यह कहानी इस section number 158a और rule 163 में हो दा रहे है consent-based sharing of information furnished by touchable person consent ली जा रही है point number 2 में 158 2 और point number 1 में बता रहे हैं कि हम कौन-कौन सी detail आग की share करते हैं तो आईए पढ़ते हैं कि इन सभी section को हम overwrite करें 133 152 158 को following details furnished by register person subject to 158 2 तो 158 2 में क्या है यहां उससे क्या मांग रहे हैं जी यहां से consent मांग रहे हैं उसकी consent ले रहे हैं कि तिरी यह डिटेल शेयर करने है consent मांग रहे हैं कर यह वाली detail share की जा सकती है common portal के द्वारा account aggregator को कौन-कौन सी detail आपने जब registration कराए तो आपने section 39 में जैसे 3 भी फाइल करी है वह वाली detail हम शेयर कर सकते हैं या annual return section 44 में फाइल करी है वह detail हम शेयर कर सकते हैं नेक्स आप e-invice बनाने के लिए आयसाने e-invice का e-invice portal पर detail फाइल करते हैं तो वह वाली invoice की detail आपकी share की जा सकती है next gstr1 section 37 में जो आउटवर्स करते हैं वह हम detail share कर सकते हैं next evable बनाने के लिए जो आप section 68 में detail आप provide करते हैं वह evable की detail कर सकते हैं या तो हम आपकी यह वाली details share कर देंगे लिकान उससे पहले तुम्हारे से consent मांगें हम उससे पहले आपसे consent मांगें तो for the purpose of sharing detail consent ली जाएगी supplier की इन तीनों details के लिए एब है जैसे GSTR1 में हमने bill wise detail दे रखी है और bill wise detail बायर के भी identity disclose हो रही है वह वाली detail अगर हमें disclose करनी है तो इस supplier को लोन तो इस supplier को लेना ना इस supplier को पहले रिसीपेंट से खुद consent लेनी होगी फिर यह government को consent देगा तो रिसीपेंट से भी consent ली जाएगी इन रिसेक्ट ओव डिट रिसीपेंट बायर के अगर identity disclose हो रही है तो इस रिसीपेंट से भी information यह consent ली जाएगी यह consent रिजिस्टर परसंट दे देगा किसको रिजिस्टर परसंट यह consent रिसीपेंट से लेकर दे देगा इस account aggregator को GST portal वालों को अगर यह consent प्रोवाइड कर देता है तो माना जाएगा रिसीपेंट ने भी consent दे दिए तो हम माने की रिसीपेंट ने automatic consent दे दिए अब यह GST का portal communicate करेगा information account aggregator को कौन सी consent भी मिल गई है यह विवल डिटेल और जो डिटेल उसने मांगी थी रेटरंस की डिटेल मांगी थी GST या 3 वी दे दो GST या 1 दे दो यह किसको सेल करता हुआ ले डिटेल मांगी तो वो सब इसको दे दी जाएगा हाँ जी अगर इस डिटेल शेयर की वज़ाते कोई नुक्सान हुआ seller को या बायर को क्या GST वाले जिम्मेवार होगी नहीं गोवर्मेंट या common portal जिम्मेवार नहीं होगा कोई विला भी डिटेर रही तो कि वह आपने अपनी मर्जी से शेयर करी थी ठीक है तो जीएस्टी पोडल के दूऊ जो mister वे बैंक से लोन लेने गया था उसकी बैंक लोन के लिए उसने डिटेटल वाँ सम्मिट करी थी तो यह उसको प्रोस वेरिफाई किया जा रहा है GST portal के through कि बताओ तुम भी अपनी रेटन हमाई दो हम चेक करना चाहते हैं इतनी तेल है भी करेंगे तो यह GST portal account aggregator पर add हो गया है जिससे यह details share की जा सकती है किसको उस financial information user जिसने मांगी है account aggregator के through ठीक है चली इसके बाद यह हमारी यहाँ पर GST की amendment complete होती है अम आती है custom की छोड़ी छोड़ी तीन amendment पर पहली amendment अब ध्यान करें जो बड़े बड़े importers थी उनको deferred payment of duty AEO tier 2 tier 3 भी जो notified थी उनको deferred payment of duty allowed थी deferred payment क्या था जी इवर मैं यहाद दिला दी महीने की पहली तारीक से 15 तारीक तक जो भी import किया उसकी आपने bill of entry फाइल करी duty तब नहीं नहीं वैसे तो होता क्या जब import किया पहले duty दे नहीं फिर आप माल उठा के ले जा सकते हैं आपने बिना duty पे की हुए माल उठा के ले इसे पहले पंदरा दिनों तक जो भी आपने माल इंपोर्ट किया और अपना तारिक को लेकिन मार्च महीने के लिए 16 31 मार्च के लिए आपको 31 मार्च को ही पे करनी हो तो यहाँ पर आप पहले clear करार्द देते हैं फिर पे बाद में करते हैं ठीक है ऐसा इत्में होता है लेकिन अमेंडमेंट क्या हुई है जी यह जो डेट्स बता रखी है कि पहले पंदरा दिनों में जो इंपोर्ट के वह 16 तारिक तक पे कर होगे यह वाली डेट इसके अलावा इसके अलावा भी कोई और द्यू देट पर वह नॉटिफाई कर सकती है अगला अगली अवंटमेंट से रिलेटेड़ डेटफफ़र पेमेंट नहीं मिलती कौन से केसिस में दो केसिस में पहले सेकेंड़ बद बताता हूं अगर आपने बिलोब आट्री में गुड्स नहीं डेकलेर करें इसका मदम्चोरी करना चाहते थे फिर अप्र दोंगेंगे पहले जी कर देक्र हों। ओपने लेट करेंगे विधनें लुगातार से ज्यादा टेफोल्ट किया जैसे एक तारिक से पंदरा तारिक तक आपने इंपोर्ट किया था इनैं पहले मिने की पहले सोपने कर दिया, और ऐसी दो बार इनपर कर दियां। फिर हम तुम्हें defer payment नहीं करने लेंगे तो जब माल लेकर आओ इंपोर्ट करो तभी पहले ड्यूटी करो फिर हम माल ले जाने देगी इसमें अमेंडमेंट की गई है मान लीजिए एक eligible importer है इसने defer payment कर रहा है इसने देग में इंपूर्ट किया था दूटी के तक हुमने गलत लगाया था तो अब इसके अलाव भी कोई ओडिर्स नोटिफाई की जा सकते हैं मत अब इसके बाद की भी नोटिफाई हो सकते हैं कि इस दिन डेट को जमा करा दो दूसरी अमेंडमेंट अगर आपने ड्यूटी पे करी थी बिलोम एंट्री के हिसाब से टाइम से जो भी 16 या 31 या जो भी यह आप ऐसे जी यस्टी में कैश लेजर है से कस्टम में भी Congress के इसके न करने हैं द करसा लेकिन एसके सेActs安全 कुष केसी में वही पढ़िसी आपने पढ़िदी ऐसी एसी इस बढ़ाते जा रहे हैं क्या अगर आप ऐसे कस्टम पर माल लेके आती हैं जहां पर कस्टम का यह जो iisgate यह वहां पर उस पोर्टल पर एवलेबल ही नहीं है वहां पर मैंनुली काम चल रहा भी तो फिर आपको कैश लेजर से पेकरने की जूत नहीं है नंबर तीन अगर इंट्रेशल कुरियर पर माल इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है इसके लिए भी आपको कैश लेजर से पेकरने जूत नहीं है लेकिन यह दिसंबर 23 से हम कहा रहे हैं जी कुरियर वाला जो है यह कैश लेजर से पेकरना पड़ेगा यह देट हर बार एक्स्टेंड हो जाती है वैसे अगर आप इनक पेस्ट कंपशिशन से इंडर्स पेनल्टी अगर इनके अलावा कोई और आप पेमेंट कर रहे हैं तो आपको कैश लेजर से पेकरने जोती है तो कौन-कौन से के लिए कैश लेजर से पेकरने जोती है अगर वहां पर यह ओटोमाटिक सिस्टम अभी अभी आवलेबल नहीं है पोट पर जहां पर इंपोर्ट हुआ है एकस्पूर्ट हुआ है नंबर दो अकंप्रेट बैगेज के लिए नंबर तीन पूर्य ट्रेमिनल के लिए नंबर चार इनको छोड़ कर आपको इसके बाद लास्ट अमेंडमेंट है अजी सेक्शन 25 आपका एक्जम्शन से रिले अग्रिशन मान लीजिए यह एक जन्रवरी तेईस को इसी हुई है तो दो साल बाद जो 31 मार्च आ रही होगी उसको यह ओट्यूमेटिक लाप्स हो जाएगी तो एक जन्रवरी पच्चिस को यह लाप्स , यह ँसके बाद एक इसमें ऐसा आपने पढ़ा होगा सेक्शन 25 यह इन केसिज में यह वाली बात नहीं होगी दो सालों में दो सालों के पाद को ख़दम नहीं होगी इन केसिज में इसमें सबसे पहले लास्ट पॉइट इस वह बहुत कस्टम जूटी एक तो लगती है बीसीडी बीसीडी के अलावा भी कई ड्यूटी लगती है जैसे आई जीस्टी लग रहा है कस्टों तेवगा ड्यूटी एंटी ड्यूटी लग रही है है तो कहरा है यह वाली जो लिमिटेड एक्वेशन में बुलिया नहीं दो साल पाद खसम हो जाएगी यह सिरफ बीसीडी पर अप् कंच के लावाज है अगर कोई में बाइघेड च्रूब इसके तहीत अगर भारत तरकार्ण में को और नहीं की ने CT रहे हैं अगर कोई ऑग्जये एंट्नचैन umbre और त्रीटिज या internet concert कीमी वज़ा से या इंट्रेशल ओडिनाइशन को दे रखी है एक्जम्शन इन उब्लिगेशन के वज़ा से दे रखी है तो वो दो साल बाद इकतिजमाद तो खतम नहीं होगी वो एक्जम्शन चलती रहेगी अगर प्रिवलेजिस कंसिटुशन अथोरिटीज को दे रही है या और ट्रेड पोलिशी की कोई स्कीन के ताहत एक्जम्शन दी गई है तो वो दो साल के बाद भी कंटिजम्शन रहेगी दो साल के बाद इकतिजमाद तो खतम नहीं होगी अगर सेंट्र गोर्मंट की कोई स्कीम दो साल से जादा के लिए है और गोर्मंट ने उसके तहट कोई एक्जम्शन दी हैн वो भी दो साल के बाद कंटिजन 1 रहेगी नेक्स है अगर आपने टामपरेरी इंपोर्ट किया है या इस या इस नहीं 石 थे यादो आपको उसमें कुछ कंडिशन है वह कंडिशनल एक्शम्षन नौट्टिफिकेशन है तो वह एक्शम्षन दो साल के बाद खतम नहीं था यहां पर यहां हमारी आमेंड्मन्ट के वाइए अब यह जो स्टटेडी हैं किस टोडिन है इनको मैं कराने जा रहा हूं आपको कहां से वह थो आखे घुल दिल बाग बाग हो जाएगा क्यों चार case study जो chapter 18 में छोड़ी थी वो इसी circle के base पर है और section 122 122 A जो पिछले chapter में हमने किया है उसके पर base पर है ठीक है इस situation को तीन situation है इसमें यह पहली situation पहला issue है इसको मैंने summarize करकर यहां दिया है तो मैं एक काम करता हूँ यह summarize वाला जो है यह मैं आप हाइलेट करके देर का यह पढ़ाता हूँ और एक पहली वाली पूरी पढ़ा भी दूंगा लेकिन बाकी वाली में समरी समरी वाली ही बताऊंगा तो आप आप आज यह कहां page number 19.6 पर हाँ जी क्या हुआ एक Mr. A है रजिस्टर परसन है इसने एक fake मतलब माल नहीं बेचा सर्विस नहीं दी विदाउट एनी अंडर्लाइंग सप्लाइबूर्स सर्विस सिर्फ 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 इन्वाइस इसने एक करोड का है GST इस पर पांच लाग बनता है तू एदर रजिस्टर परसन भी हाँ जी क्योंकी मैंने गुट्स की सप्लाई न ले रहा तो बनते कोड यही हैं तो सेक्षन 7 के डैशन मेरा नहीं आथा तो कोई ट॥कवर टेक्स लाइटर वी सेघ्फ नहीं हो सकता तो नर्स नहीं आतए क्योंस कोनकी दूक्आइब ऑला था टैक्स नौट पेड, शोट पेड, एर्मस रिपंट और आईटी से तो उंगले अवेल्यूट है ये चार केसिज में आपके बाद नोटी जा सकता था टेक्स नौट पेड, शोट पेड की बात ही नहीं पर टेक्स बंगता ही नहीं हमने सप्लाई की नहीं हमने उस्रीजर से इन्वाइ इसलिए टेक्स नोट पेड का मजबता क्या हुआ है तो तो पिर यह यह तो इन्हीं किस होता था अपराग की बात करी थे 21 अपराग की उसमें ये फोल कर रहा है कि इन्वाइस इशू की है बिना गोट सर्विस सप्लाई की हाँ वहाँ फोल कर रहा है तो सेक्शन 122 की एक की पेनल्टी लगा जा सकती है जितनी टेक्स की चौरी है और 10,000 विजविज है इतने ही स्टेक्स इवेडिडर और अगर थिरफ cdst को पूछता थो हम सिरफ cdst को बता एंगा यह वाली बताएंगे अब देखें इसका पहले पॉंट को हम आपको यहाँ ऊपर देखेंगे यही मैंने एक्जाम्बल बना कर दिया इन केसे एक करोड का इन्वाइस इसके है जिसमें पॉंट लाइस बना कर दिया विदाओट एनी अंडरलाइंग सप्लाइब गुड सर्विस नहीं दिया है तो पूछा क्या यह ट्राजेक्शन सप्लाइए नहीं तो हम बताएंगे यहाँ आंसर में साथ से साथ बताते जाएंगे यह सप्लाइए नहीं है क्यों क्योंकि गूट सर्विस बेचे ही नहीं है तो सप्लाइए दूसा क्वेश्चिन पूछता है क्या एनी डिमांड रिकवरी कर भी मेंड अंडर सक्शन 73 या 74 ए से क्या 73 अगला कूशन पूछा है क्या कोई पैनल एक्षन लिजा जा सकता है मिस्टर एक एक अगेंस में हाँ सेक्शन एक तो बाइस एक में पैनलिटी लग सकती है इसको पढ़ने इसी से बाज भाज जाएगी यह इतना डिटेल पढ़ने इरोत नहीं है है यह इतना ही पढ़ दो इससे बात बन जाएगी जब रिवीजन कर रहे होंगे तो मैं आपको सिरफ यही चार्ट ही दिखाऊँगा अब सेकिंड का मैंने चार्ट बनाया यहां देखे यह चार्ट से दिखाऊँगा सेकिंड के चार्ट को बाद में कराऊंगा पहले में थर्ड का चार्ट कराता हूं यह थर्ड का चार्ट करेंगे आप पेज में 19.7 पर आएंगे हाँ जी मिस्टर ए रिजिस्टर परसन है इसने एक फेक इन्वाइस इशू किया मतब बिना गुड सर्विस की सप्लाई के सिरफ इन्वाइस इशू किया है एक करोड का और पांच लाग उस पर जीर्स किया वही पुराने वाला प्वेश्ण है इसने बी को दे दिया अब बी ने क्या किया अब मेरा पहला क्वेशन क्या एक लिए तो वही आंसरी रहेगा हाजी ए ने बीना गुड सर्विस बेचे इन्व अब जी आप जिरा बी की बात तुनों बी ने यह जो पांच लाग का क्राइट आज इसने आवेल कर लिया और इसको यूज भी कर लिया एंड फॉर्दर इश्यू इन्वाइस तो अधर रस्टे परसंद सी विडाऊट अडरलेंग उप्लयए बूर उहो इस ने भी सिरफ ए इस ने भी इसने भी कुछ सर्विस अप्लाइइ नहीं करी तो क्या बी के अगेंस भी ऐसी ही कहानी बनेगी जो इसने बिल बनाया लेकिन इसने दो अपराद किये हैं एक तो 22 में पैणल्टी लगे हैं एक तो ऑपराद हैं जो इसने प्रेट अवेलेड्ट उटलाइज कर लिय यह वाली पंनेटी लगेगी और यह फेक इन्वाइज जो इशू किया नहीं कर रहा है तो उसके अगेंस में 7374 का अक्षिन नहीं हो सकता तो यहाँ बी के अगेंस में हम action क्या लेंगे अब पढ़ेगी supply नहीं तो टेक्स नहीं टेक्स नहीं नोट पेट शोट पे नहीं तो 73-74 का action नहीं उसके अगेंस में तो इस पे दो पराज की हैं एक तो गलत अवेलर उटलाइज कर लिया है दूसरा इसने बिना इन्वाइस के बिना सप्लाई के गुट सर्विस के इन्वाइस बनाया एक्च्वल में गुट की सप्लाई नहीं करी इसलिए इस पर 70-74 का action तो नहीं हो सकता यहाँ इस पर दो परा इस एक में दो अपराज है तो वहां पर पर प्रण पर इस एक में 10-0 और टेक्स प्रण विचावरी था यह दो पर लगे अब आए जड़ा यही सेम कुष्च्चन सेकिंड पार्ट है फर्क क्या है अभी दिखाऊंगा सेकिंड पार्ट अभी दिखाता हूं वहां पर बी न क्रेइट लिया है यूज किया है और बात में जो इन्वाइस इशू किया है एक्च्वल में गुड्स बेची ले है आईए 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 अब ज़रा केस नमबर टू पर आते हैं पेज नमबर 19.6 पर हाँ यह देखेंगे ए ने फेक इन्वाइस इशू किया एक करोड का जि अब ज़रा इधर आईए बी की बात करने है बी ने क्या किया क्रेइट अवेल किया यूज किया एंड फॉर्दर इशू इन्वाइस तो अनुर्स्टर परसंट विज एक्शूल सप्लाइबुड वहां पिछली वाले कुशन में क्या था यहां पर जब माल यह बनाया था एक क्या हो रहा है यहां एक्शूल में एक्शूल में एक्शूल में गुड्स बेच रहे हैं है तो यहां 74 का एक्शन बनता है क्योंकि आपने इन्वाइस यहाँ पर इशू किया है इस एक्ष्ट्र सप्लाई यह तो ठीक है लेकिन जो क्रेट अवेल यूटलाईज कर लिया ये गढ़ बने हैं आप ने जो क्रेट लिया था बिना गुड सर्विस की परचेज के लिया था भई गुड सर्विस रुणा यह ऐने जो आपको बिल बनाकर दिया था इसे नहीं नहीं कि एक सेक्शनि तोंटेये हैं तोंटी लिए अब सेवन्टीफार का एक्शिन आपके अगिंद्लिया जाएगा यहां एक n सब्सक्राइब करेंगे यहां सेवन्टीफौ का एक्शन एक इतिंडू बिन इति उटलाइब तो यहां पर आपसे section 74 में रिकवर किया जाएगा तो पिछले वाले थर्ड पार्ट से यहां पर फर्क क्या है यहां एक्षोल मगोट की सप्लाई कर रहे है तो यहां पर हम गलत अवेल यूट्लाइज के यह वला पराग है तो यहां 74 में एक्षिन लेंगे अब अगली बात section 75 13 में आपने क्या पढ़ा हुआ है कि अगर 73 74 में पर फिर 22 में लग सकती वह किसी और section में लग सकती जैसे एक् 22 की पनल्टी ने लगा सकते क्योंकि हमने 74 में इस पर पनल्टी लगा दी तो यहां उपर वलपार्ट में यहीं सब situation के बाद एक दो चीजे और क्या पहले जेल की बात कर लो उपर वाला Mr. A और Mr. B को जेल में भी टाला जा सकता है जो fake invoice issue कर रहे थे जी हां अगर वो text की चोरी पांच करोड़ ते उपर है तो पांच साल जेल प्लस फाइन अप्टू पांच साल जेल प्लस फाइन दो करोड़ चूपर है तो तीन साल प्लस फाइन ठीक है याद आगया ना हमने section 132 किया तो साथ में जेल की proceeding भी उनके होगी इसके अलाबा हमने के 122 एक एक किया था चार ट्रांजेक्शन उसका अगर यह benefit करता था जो बंदा वो ट्रक वाले दो ड्राइवर के नाम से ले रखाता है याद आगया है हम इन्वाइस इसु करते है एक्शल में गुर्ष सप्लाइए नहीं करते है या जो फेक इन्वाइस इसु किया था इस पर बायर ने क्रेट ले लिए या गलत कर दिस्टूट करता चार केसिस में जो बैनिफिट रेटेन करने वाला बंदा था तो जितना टेक्स इवेजन था उसके बराबर पर रचेंटी लग जाती है इसके बेसिस पर हम सेक्शन 75 पर बाखी पाट है बाद में करें अब मैं आपको चैप्टर नंबर 18 question bank में निकालिया जरा chapter number 18 और इसमें हमारी 4 case study रह गई थी वो करेंगे page number 18.14 question bank में आ जाएगे जल्दी से आ जाएगे page number 18.14 इसी इंस्चूट ने नई case study एड़ करी है जो ethics वाला topic नया एड़ हुआ है ethical aspect in GST वाला हमने topic किया था ना उसके साथ इन्होंने चार case study भी आड़ करी है वो इस circular के पर based है जो भी आपको circular करा है मैं इस case study के बार में थोड़ा सा पहले आपको बता देता हूँ या तो ऊपर chart बना लो या फिर मैंने यहाँ नीचे भी space दिया यहाँ नीचे chart बना दो कि इसमें क्या बता हूँ मैं उसका एक idea दे रहा हूँ यहाँ से लिखना शुरू करेंगी एक L and company है पहले रहाँ मैं blues L and company यहाँ थोड़ा सा कुछ लिखूँगा बाकि इधर इधर सब कुछ लिखना है एक L and company है इसके दो partner है कौन X and Y यह उपर बता रखा है L and company है इसके X, Y यह partner है ठीक है जी X इसमें जो Mr. X है Mr. X इसके पास एक company आती है W private limited जिसको हम बोल रहे हैं WPL WPL यह इसके पास आती है ठीक है WPL इसके पास आती है कहती है मेरे को न सिरफ बिल चाहिए माल ने चाहिए हम steel, utility बेचा करते हैं construction material बेचा करते हैं यह कहती है मेरे को न माल वाल नी चाहिए मेरे को सिरफ बिल चाहिए और यह जो L and company है जिसकी यह partnership हम है इसे bank से loan लेना है कि मेरे को सिरफ बिल चाहिए बिल चाहिए तो इन्होंने एक arrangement बनाई L and company ने इसने क्या किया Mr. X इस इन दोनों की अपनी प्रोप्राइटरिशिफ हम है X की अलग, Y की अलग तो L and company ने X को बिल इस्यू किया X को क्या बना कर दिया invoice, बिल और इसमें दिखा दिया ship to यहां किया, असल में माल नहीं भेजा क्या दिखाया, bill to यहां किया है और ship to यहां किया असल में goods नहीं बेचे गए है तो supply नहीं है, no supply ठीक है, no supply आगे की बात तुरू अब यह Mr. X Mr. X ने जो bill इसके पास है अब यह इसको आगे sale करना है, अब यह Mr. X क्या कर रहा है जी, Mr. X अब यह इसको आगे bill बना कर दी रहा है आगे bill बना कर दी रहा है यह मान लिए यह जो 280 लाग का bill जो है GST जो इसके बनता है वो वाला bill इसके पास है Mr. X ने यही किया एक material का GST का 280 लाग का बिले 40 बना कर दे दिया इसके लबा एक labor का भी बिल बना कर दिया चिरब 40 लाग का अगेन दोनों ही cases में इस वाले दोनों ही cases में supply नहीं है no supply, no supply, कोई good supply नहीं किये कोई good service की labor का भी bill ऐसी बना कर दिया तिरब bill बना कर दिया है यहाँ पर भी क्या किया है supply के यह सिरब तिरब bill बना कर दिया है यहाँ पर इन्होंने bill बना कर दिया है यह supply नहीं करी तिरब bill बना कर दिया है अच्छा जी, इस WPL ने इस bill के basis पे क्या किया आएक्चुल में आगे सप्लाइए करी एक्चुल में आगे इस मदब इसके पास ओल्रडी मैट्रियल होगा क्याश में परचेज किया हुआ माल पड़ा था तर्स्टुक्षन उसको एक्चुल में बेचा है इसना है ठीक है अब यह सब कहानी यह क्या इनको खुद से समझ आ सकती थी नहीं यह सब किसी एक consultant ने इने suggest किया वो consultant कोन है Mr. A जो किसी यह नहीं है यह consultant है इसने बताया कि यह ऐसे ऐसे सब काम करो inventory का register भी यही maintain कर रहा फेक वाला यह register भी यही maintain कर रहा है इवे बिल भी फेक वाले यही बना कर दे रहा है तो हमें बात करनी है कि किस पर क्या-क्या section की penalty लगेगी क्या action लिया जा सकता है यह सब कहानी इसमें उपर में बताई है एक बार कहो तो मैं उपर से पड़ा दो यह अपने बना करना है तो हम नहीं यहीं लिखा है एलन कंपनी एक वाई पार्टनर ओके करेंट एंगेज इन सप्लाइंग कंस्ट्रॉक्शन में बेचा करते हैं मिस्टर ए जो की चार्टर अकाउंटर नहीं है इस एक पार्टनर एक्स था इसको डबलू प्राइविट लिम्टे जो हम डबलू पीर बोल रहे हैं इससे एक ओफ़र आया कि तुम मेरे को सिरब बिल बिल दे दो माल में बेजो माल मेरे पास हो रही है तो ओफ़र आया तो इशु सम सप्लाई रिलेटेड बिल सिरब डवकस करना है जी हलो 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 सिरफ सिरफ क्या एशु करना है supply रिलेटेड बिल इनको बजट ऐलोकेशन मिली थी को अपने management से किया ना इतना तुम माल प्रत्याज कर सकते हो उस target को पूरा करने के लिए उस तरह सरफ बिल ले ले लिए अब एक्स चाहराना Commission of 20% of value of supply जो सिरफ बिल बना कर दिये उस बिल की वेल्यू कितने बना कर देथी जी एलन company ने 280 लाग के बिल दिये दी इसको तो यह 280 लाग का इसको क्या मिल जाएगा जी 20% profit तो इसने एक्स पार्टनर ने अपने दूसरे वाई पार्टनर से बात करी एक्स एग्रीज तुशेर 50% बार्निक विद वाई वो कह रहा है कि मैं तरह को 20% profit जो आएगा वो मैं तरह को दे दूँँगा आजा मैं तरह को दे दूँगा ऐलन company ने इसे भी बैंक लोन लेना था यह भी अपनी सेल को बढाना चाहती थी यह फ्रोडी बंदे ने सिरफ बिल मांगे है हम भी चाहते थे ऐलन company यह जो पार्टनर फिर्म थी यह भी चाहती थी अपनी सेल को बढाना क्योंकि बैंक से लोन लेना था ओकी तो एलन company also needs a bank loan for expanding business operation and the supply bill issued to WPL will inflate the turnover बिल बना कर देंगे supply bills issued to WPL इससे हमारी turnover inflate हो जाए हम बैंक से लोन ले पाएंगे X & Y sought advice from the consultant Mr. Y as to how to execute our project for the supply bills to be issued to WPL वो कह रहा है कि X & Y ने इस फ्रोडी consultant से फिर advice मांगे बताओ भी हम क्या करें इस प्रोजेक्ट को हम कैसे execute करें बेस्ट उन्होंने यह यह काम किया क्या मैं सिर्फ एलन company क्या करेगी सिर्फ बिल तीशू करेगी 280 लाग के Mr. X को delivery side क्या होगी WPL असल भी मालवाल नहीं कह रहा कि सिर्फ बिल बनाकर X को देना हांगी एलन company क्या करेगी मैंने board करकर दे रखाया जो जो कहानिया है शेल इशू बिल यह बिल इशू करेगी किसको Mr. X को तो यह देखो यह बिल टू है और शिप टू कहां पर होगा WPL के यहां तो मैंने यहां पर यह लिखा था बिल टू यहां पर होगा सिर्फ बिल और शिप टू यहां पर होगा इस तरफ बिल बना कर दिया जाए अब आगे देखे एक्स आइटीसी अवेल कर लेगा यूज कर लेगा यह जो एक्स है यह जो बिल मिला यह भी आइटीसी ले लेगा यह और क्या दिया X IITC ले लेगा अच्छा जी आगे देगी और 280 लाग एंशल सेपरेटली एंटरे टो कॉंटर्क्ट विड डब्लू प्राइविट लिम्टेड के साथ में कॉंट्रेक्ट एंटर करेगा फॉर सप्लाई ऑप स्टील जैली यह मैट्रियल बेचने का असल में यह भी नहीं बでも क्या करेगा डबलू पर शुर्पचा एंटर के सहरे यह 1230 लाग का तो यह इनो किया पर पर इसके बाद यहां हमने एक्स ने बिल बना कर लिया बस कर रहा है कि हमने एक्च्वल में सप्लाई ने करी ना यहां पर लिख दिया ड़िए ड़ो पील आईटी सी लेगी और यूज भी करेगी अब ड़ो पील अगे बेट रही है अगे बेट रही है अगे यहीं लिखा एक्च्वल सप्लाई करेगी ओल इंवेंटर रिजिस्टर को न अप्डेट करेगा एलन कंपनी के यह ओई बिलकुन बनाएगा जी यह ओन भीयाफ और मिस्टर एक्स यह बना कर देगा जी ना डायक बंदा एए शोस मिस्टर एक्स और वाई की इन्वेंटर इस्टर हमने बना दिया है मानी भी सब को रिडाइज होगी है अब यह मिस्टर एक्स अब अपने सीए के पास जाता है मिस्टर पी के बाद बताओ यह हमने अर्रेजमेंट था ही करी का नहीं करी इसका क्या नतीजा होगा हाँ जी अगर इस कुश्चन को समझने में कोई क्वेरी है तो पूछ लीजिए नहीं तो हम आगे चले हाँ जी नहीं तो आप सुनिये अब जवाब सुनिये फटाफट पर क्या एलन कंपनी ने सिरफ बिल इशू किया है सप्लाई निकल तो 73-74 का एक्शन नहीं हो सकता 73-74 का एक्शन एलन कंपनी ने सिरफ बिल इशू किया है तो यहां 73-74 का एक्शन नहीं हो सकता मैं किस पैंसे लिखू हूँ ग्रीन पैंसे लिखू क्या है यहां 73-74 का एक्शन नहीं सिरफ कौन सा एलन कंपनी अगेंस एक तो बाइस वाला गलत काम इसने क्या किया सिरफ बिल इशू किया तो बिल इशू किया यह वाला और इसके लाबाद जेल वाली प्रोसीडिंग भी अगर दो क्रोड़ सूपर की चोड़ी है तो तीन साल प्लस प्लस पाइं जी ठीक है इतना पढ़ भी लिए एक बार तो आओ जरा एलन कंपनी पढ़े लेते हैं इस्व इनवाइस जो बोल्ट करता का आप सिरफ वही पढ़ेंगे तो मैंने आंसर वही दे रहा है किया सिरफ आपने इनवाइस इसी की है है supply नहीं करें क्योंकि supply नहीं है तो 73-74 का action नहीं 73-74 का action नहीं तो यहाँ अगली दान यहाँ पढ़िए no tax liability arises against Allen company तो tax liability बनती नहीं क्योंकि tax notepad shortpad नहीं है तो 73-74 का action नहीं क्योंकि no demand and recovery is required to be made against Allen company under section 74 from section 74 का action नहीं लगा सकती है registered person message Allen company shall however be 74 action नहीं लेकिन क्या 122 वाली penalty 122 वाली penalty कौन सा अपराद है tax invoice इसके अलावा जेल में भी क्योंकि हम यह अगर मानिए 280 लाग tax का amount है तो दो करोड़ चूपर tax की चोरी है तो तीन साल प्लस fine तीन साल प्लस fine यह तीन साल प्लस fine यह इसकी jail वाली प्रोसेडिंग हो सकते हैं ठीक है तो यह वाला हो गया Allen company अगेंस में अब जड़ा एक्स की बात करें एक्स ने क्राइट अवेल किया यूज भी किया आगे बिल जो बना कर दिया है यह supply ही नहीं चूके supply नहीं है तो अगें 73-74 का नोटिस नहीं 73-74 का नोटिस नहीं दो अपराद है इसके पास section 122 के section 122 लगेगा यहां पर दो अपराद है एक तो इसने गरत क्रेट अवेल यूटलाइज किया है और दूसरा फेक बिली शूदी है तो यह दो अपरादों की अलग लग पनल्टी दर्जार और टेक्स इसके बात करें एक्स है एक्स है यूटलाइज फ्रोलन आटीसी विद्वाट रसेविंस सप्लाइज बिना माल रसीव क्यों इसने क्रेड ले लिया है जी यह गलत है गलत है तो देर वाज नोट सप्लाइज जो बोल्ट दिया बस वही बढ़ना एक बार सप्लाइज नहीं ह है तो लेक्स विद्व क्योंके टेक्स बनता नहीं आटा टेक्स नोट पेड वेयर कुछ है नहीं तो सेवेंटरे सेबंड़नीफ इस नहीं तो डिमांद रिकवरी ऐजर Si na nato Sui की डिकवरी हो सकती है नहीं जो हमने एंप बना कर दिया इसके रिकवरी सोकते है नहीं नहीं भारते हैं नहीं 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 हो सकती है लेकिन दो अपरादें 121 में कवर होती हैं दोनों की पेनल्टी कर हावर मिस्टर एक्स शल भी प्लायबल फॉर पैनल अक्षिन अंडर सक्षिन 121 और 122 एक यह डवलाई कौन सा इस्विंग इन्वाइस विदाउड सप्लाई और क्रडिट जो गलत ले लिया तो उसके अलावा जेल वाली परिश्मेंट अगर दो करोड़ी ऊपर की चोरी की बात यह हैं यहां पर तो तीन साल पर स्वाएं तो जो मैंने वहां पर आपको केस सर्कुलर पढ़ाया वहीं उसी पर बदा रहे है न केस्टर से यह पर फिर से बता हूं सिर्फ इनवाइस इस्विया था तो हमने इसके लिए क्या बोला यह था सफिक्विक्ष्ट उप्र एकसी चूकि इस्ष्ट वीप इस्विल इस इस कीश्विया तो सप्लाई नहीं तो फिर एक सो 74 में तो हम ने इसके लिए भी क्या बहुत कि पर बात करती हैं इस ने एक्टेर्ट में Defesa करिया इसके बास कोई cash पर चिद का माल पड़ा होगा एक्चुल में इसने माल बेचा और गलत अवेल उटलाइज किया इस पर 74 में गलत अवेल उटलाइज किया जितना पर पर पैनलिटी पी इसी के बराबर और फिर इस पर एक तो बाइस नहीं लग सकता यहां 74 लगेगा यहां एक सो बाइस नहीं लगेगा यहां 74 लगेगा और जेल वाली पनिश्मेंट एक सो बत्तिस वाली वह तो लग सकती है यहां तो आईए जना देखते हैं इसके लिए WPL will be liable for demand of recovery of ITC along with penalty section 74 with interest तो यहां पर हम WPL के लिए तो ITC जो गलत लिया है और इसके बर penalty section 74 में लगाएगे with interest for taking and utilizing without reciproc लेकिन penalty 122 के नहीं ठीक है और इसके अलबा इसे जेल में भी डाड़ा जा सकता है मिस्टर एक ही बात करते हैं मिस्टर एक ही बात करते हैं यह तो consultant है इसने 21 अफ्रादों में सहयता कर गिए तो 122 था पच्छिस हजार तक penalty यहां पर इस मिस्टर एक के लिए हम कह रहे हैं 122 क्योंकि इसने aid और abet किया है तो मिस्टर पी चार्टर अकाउंटन था यह मिस्टर एक को एतारी कहां नहीं बता देगा अब अगर मिस्टर पी चार्टर अकाउंटन भी इन अपरादों में help कर दे तो मिस्टर पी एक तो 223 में penalty आ जाएगी अब हम पढ़ेंगे के स्टुड़ी टू हाजी जैसे हमने के स्टुड़ी वन करी अब हम के स्टुड़ी टू करने जा रहे हैं हाजी यहां ऊपर जो स्पेस है मैं यहां से बताऊं आपको पहले एक बार के स्टुड़ी टू समझा दू जी एक बार यहां खुद पढ़ना चाहते हैं आप एक मिनट का टाइम देता हूं अगर आप के स्टुड़ी टू पढ़ना चाहें तो एक बार पढ़िए फटा पढ़िए एक मिनट का टाइम आपके पास यच्या इन ही कि बार यहां रख़ मिनट का टाइम थी घर संद हासिए यद हो आपके बार के स्टुड़ी टू समंस Приबना ध。 इनन ही का बार के स्टूस之前 का बार किता हैं अधर एक पनी एक मिनट का बार के आपकी 사 कर रिकिस capable कर आपका हूं झाल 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 जी कुछ पढ़ना स्टार्ट किया जी सर आप ही बताओ छोड़ो हम क्या करेंगे तो उपर जो कुछ लिखवाना है मैं अपने आप लिखवा रहा हूँ आप अपनी मर्जी से कुछ ने लिखेंगे ठीक है यहां से हम लिखना शुरू कर रहे हैं यहां से और अप सासत नोट बनाना चाहें तो बना सकते हैं एक डूडल एलसी है जर्मनी की कहा की जर्मनी की इसने अपोइंट किया किसको Mr. A को इसने अपोइंट किया Mr. A को ओके यह CA नहीं है इससे रप्रेजंटेटिव अपोइंट किया है किसलिए पॉइंट किया है जी नंबर वन यह कुछ काम करा के देगा पहला यह OIDR वाली सर्विस दिया करते है तो उसका रेजिट्रेशन रेप्रेजंटेटिव इंडिया में पॉइंट कर दिया यह टेक रेजिट्रेशन फॉर OIDR OIDR यहां थोड़ा था पेज छोड़ देना यहां बाद में हम कुछ लेगेंगी नंबर दो यह रिटन भी फाइल करेगा फाइल रिटन and PGSD मैं अब यह कुछ काम करके दे रहा है लेकिन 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 यह जो Mr. A है कि X है यह Mr. A नहीं है यह X है Mr. X है यह Mr. X एक LLP है X Y Z इस LLP में यह पार्टनर है यह X Y Z LLP इसका एक पार्टनर है अब यह क्या करता है सुनो आगे यह ऊपर अभी कुछ मत लिगना अब नीचे एरो लगा कर बता रहा हूं पहला काम इसने क्या किया यहीं लिगना और कहीं नहीं इसने सर्विस दी थी Mr. X ने contract हुआ था dual LLC का X के साथ ने कि तुम्हारा अर्शिशन कराओगे लिटरने फाइल करोगे एक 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 तर तो जो यह सर्विस Mr. X दे रहा है एक ने इसका InVice X दे ऐल लूप से इसु करवा दिया गलत किया दो दो गलती हैं उहरे है जरा देखना है है एकस जो इन्वाइस इस फम से इशु कराएका इश्ट करें आप पर्म स्वण ने इस नहीं कर नंबर क्या करें रहा एक ह्क सप्लाई करा है लेकिन उसका ei एक सप्राश्ध इश्ट कर रहा है लniestक्म क्या संसरी लो लो जो गड़बड गड़बड for export of service और जिसकी service किस ने दिया है for service provided by X जो service X ने दे रखी है उसका invoice इस से शुकरा दिया दूसरी गलती देखो अब दूसरी गलती देखो और refund भी ले लिया इस export वाले service रिफंड क्लेम्ड रिफंड क्लेम्ड रिफंड क्लेम्ड of ITC of export of service यहीं ऐसे ही लिखना दो गलत काम करा दिया इससे खुद भी गलत काम किया क्योंकि Mr. X जो था इसने असल में service तो खुद दी थी उसका invoice इस नहीं कर रखा service दे रखी है without invoice तो इस पर ज्यान रहे 122 तो लगी जाएगा क्योंकि इसने service नहीं 122 नहीं 74 लगेगा इससे service दी है लेकिन invoice इस नहीं किया service दी है लेकिन invoice इस इस नहीं किया तो tax paid बनता है tax note paid short paid बनता है तो इस पर section 74 का action होगा हलाकि अपना आद 122 में भी था कि आप service देते invoice नहीं इस नहीं करते 122 में भी था लेकिन चूके section 74 का action लिया सकता है तो हम 74 लेगे फिर 74 लग जाएगा तो 122 की penalty commission लिया आएगा ज़रा x budget LLP के बता सकते हैं इस पर कौन सा इस पर कौन से action होगा भई Mr. X ने तो service दे invoice ने issue किया तो tax not paid बना short paid बना तो 74 का notice आ सकता है x budget LLP पर इससे service दी ही नहीं service तो x ने दी थी invoice x budget LLP दे रही है तो ये अपराद 122 का है तो without supply यहाँ पर without supply invoice issue की जा रही है no supply supply नहीं है without supply without supply invoice issue issue invoice तो इस पर ये 122 का अपराद इस पर एक्सो पैनलिटी एक्सो बाइस में यहाँ 122 में पैनलिटी इसके रवाई जो गलत refund ले रही है wrong refund claim भई हमने कोई export of service हमने तो कोई service दी नहीं है तो हम refund कैसे ले रहे हैं ये wrong refund है ये भी एक और अपराद 121 में अपराद था में फंट गलत ले रहे हैं तो ये भी 122 में पनाटी लगी ठीक है इन्फूएंसर अपराद की तो service इसने रेसीव करी इन्फूएंसर मैं ब्लैक पन से लिखता हूँ इन्फूएंसर इन्फूएंसर क्या होते हैं वो जो जिनके यूटूब पर चैनल अच्छे चल रहे हैं तो उनते कुछ service ले लिए इन्फूएंसर तो service किसने रेसीव करी service रेसीव करी है डूटन लेकिन invoice इसका एक्स वेजर एलल्ल्प ने अपने नाम पे ले लिया तो अब received invoice for service received by डूटन यह किसने ले लिया यह एक्स वेजर एलल्ल्प ने ले लिया और और इस एक्स वेजर एलल्ल्प ने एक और काम किया इसका क्या ले लिया फिर ITC ले लिया इस invoice का अस service लूटने ली ही नहीं थी तो यह घरबड है यह जो ITC लिया इसको use भी कर लिया असल में कोई service दी थे उसके against में तो ITC use for providing service ITC used for एक कोई actual में service दिया करते थे उसके against हमने इस credit को use किया है तो यह अब यहां पर 74 का action होगा 122 का नहीं पूछ हो क्यों हाँ जी sale की बात तो हमने कर ली 122 की यह purchase हमने करी नहीं थी service तो डूडन ने ली थी invoice हमने अपने नाम पे लिया अब इस ITC कर जो use कर रहे है असल में कोई service दिया उसके against में use कर रहे है इसलिए 74 का action आएगा अगर हमने असल में कोई service नहीं दियो तो इसरफ bill issue क्या होता उसके against ITC यूज क्या होता फिर 122 की बात आती है तो अगर आप सिर्फ-सरफ bill issue करते हैं तो 122 की बात आती है लेकिन असल में कोई service देदी या कोई goods देदी या उसके against credit यूज किया तो फिर 74 की बात आती है तो अब एक और last point अब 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 यह Mr. X किसके पास गया Chartered Accountant के पास क्योंकि ED Enforcement Directorate Department ने इनसे कुछ certificate मांगे है उनको इनकी चोरी चकारियों के बारे में पता लगा है तो अब Mr. X ने अप्रोच किया है CSA इस Mr. X ने अप्रोच किया है CSA for Affidavit last point इसमें बस इसका यह बचा हुआ है अगर आप यह लिखना चाहिए लिख लो अगर स्पेस ना हो तो छोड़ दो अप्रोच CA for Affidavit से एक बड़ फट फट से समराइज कर दीजी जीबल को सुन लीगे एक बड़ फट फट से हाई सुनो डूडल एलल्स एक जर्मनी की कंपनिया इसने X को पॉइंट किया था एक्स वाज एलल्स को नहीं एक्स को पॉइंट किया था X सेर्फक ने कुछ काम कर देने थे All The तो एक्सने सर्विस जो दी डूड़ एलसी को एक्स को इस नहीं और एक गलत रेफंड भी लेगे इस एक्सपारि almost सैंप स्वांध तरुपिंख कुद दी सब्सक्राइब कर दा लेजि़ अब इस dual LC ने एक service रही थी इंस्वांसर से, वो service का bill इसने है, इस LLP ने ले लिया, अगेर इसने कोई service तो ली नहीं है, तो यहाँ पर penalty 122 की बनती थी, लेकिन इसने actual में कोई service थी थी, तो उसके अगेस इस ID तो व्यूद कर लिया, तो फिर इसने 74 में recovery करेंगे, with penalty, तो बना बना है, वहाँ class रोक कर यहीं पर इसको बना ले, फिर इसके बाद आगी चल रहे है, मैं तो पढ़ रहा हूँ जी, डूडर LLCS in entity resistant Germany, हमने यह लिगा, डूडर LLCS in Germany की, engage in providing online services across multiple countries, including India, पूरे विश्मों services यह करते हैं, तो services offering includes certain services which are covered in online information database access, तो हम यह जो है, OIDR की service यह करते हैं, liable to GS, जिस पे GS TV को देख करना मनता है, तो कि, since Dural LLCS doesn't have place of business in India, इसका भारत में तो यह office नहीं है, तो यह अभी हमने कहानी बदाएती, तो इसने X को अपॉइंट किया, जो किसी यह नहीं है, representative, किसलिया पॉइंट किया जी, for all purposes in India, including under GST compliance, सारे purposes के लिए, okay, and regulatory compliance in India, X is partner in, यह जो X है, यह एक्स वार्ड एलल पी में partner, okay, falling chain of human is unfolded, X, and authorized representative makes an application, इसने registration ले लिया, X started filing monthly GST returns and made payment of GST, जो मैंने board कर रहा है, अगर आगा वही पढ़ेंगे, तो इसने सन में आ जाएगा, तो X सब registration करा रहा है, और यह GST भी पे कर रहा है, X was being remunerated a fixed sum, on monthly basis a professional fee, अब X ने जो काम के उसकी से fees मिलनी थी, अब इसका bill X कोई issue करना जीए था, लेकिन यह ना रायक क्या करा रहा है, X, Y, LLP से करा रहा है, अब पढ़े आगी, the appointment of Mr. X was in personal capacity and note of professional service contract, partnership fund के साथ कोई contract नहीं साथ यह due to LLC का, contract किसके साथ था, Mr. X के साथ, इसकी personal capacity में, X was in LLP, however for recovery of amount of fixed remuneration, तो इसने जो service दीती उस remuneration को recover करने के लिए, इसने क्या-क्या, invices as export of service were issued by Mr. X in the name of partnership firm, invoice जो कि इसे खुद issue करना चाहिए था, इसने LLP से invoice issue गरा दी, export of service का, यह कह रहा है, नमबर दो, corresponding refund benefit was claimed, और यह इसका benefit भी किसने ले लिए refund वाला, यह partnership firm ने ले लिया जी, next, डूरे लजोती also funded influences in India, तो परमोट इस सर्विस इन इडिया, अब तो यह अगला response शुरू हो रहा है, तो यहाँ पर कहानी तो बन गई न, यहाँ तक तो कहानी बनी गई, जी, यहाँ पर X ने invoice issue नहीं किया है, तो इस पर 74, टेक्स नोट पर शोर्पेवल नोट इस आएगा, और इसने बिना supply के invoice issue किया है, एक तो बाइस में penalty, और यह गरत refund लिया है, एक तो बाइस की penalty, अब कहारा है, अब यह वाली शुरूबात कर रहा है, यह influencer जो अप्ट किये थे, next, इसने यह service ली है, duality ने invoice पर 30 गहामने ले लिया, and IITC was availed by partnership firm of such services, said IITC was utilized for further supply of services, यह IITC हमने use कर लिया actual में service ली उसके अगेंज में, इसले हमार अगेंज में 74 कर चना आएगा, हवा अब the actual services statement कौन था, duality लूट लूट, duality was required to submit certain affidavit, अब कुछ affidavit देने थे कहां पर, Office of ED, being an authorized representative, duality, Mr. X approached Mr. P, practicing charter contract to prepare the affidavits in accounting records, अब यह CA के बाद गया है कि हमार को कुछ report बना कर देदू, कुछ certificate बना कर देदू, he elaborated the entire arrangement Mr. X next budget, he further requested P to certify and attach such records, अब अगर यह fraudulent के लिए CA, अगर को 30 पकर देखा तो CA भी जिम्में वहा रहा है, वो अबट कर रहा है तो 21, एक में 21 अपराद में अबट कर रहा है, P ने यह apprise किया Mr. X को following DST implication के लिए, हाजी, एक ही जो Mr. X है, 74 का action तो होगा ही होगा, इसके अलावा इस पे और क्या हो सकता है, यह 21 अपरादों में help कर रहा है, यह जो अपराद है इनमें help भी कर रहा है, यह भी माना जाएगा, ठीक है, तो 123 के भी penalty जो 5000 तक CGS2 में, 55 तक CGS2 में वो लग सकती है, पहले यही बात कर रही है, जो firm ने बिना supply के इस इशू किया, और जो गरत refund ले लिया, इस पर 122 की penalty की बात है करते हैं, और जेल में भी डाड़ा सकता है, अगर टेक्स की जोरी 500 तक उपर यह तो पांसर क्लस पाई, तो आईए जरा अब इसकी बात करते हैं, हाजी, तो पहला incorrect invite की बात कर रहे हैं, पहले तो पूरी वही कहानी बता दे इसकी, यहां से में शुरू हो रहा है answer, Mr. X का act और उसकी firm दोनो punishable है, Mr. X ने supply किया service बिना invite के, तो X not paid short paid की बात आ गई, तो 74 में इसकी अगेंस में penalection, यह tax की recovery होगी with interest और penalty भी 74 में, अच्छा जी अब चाहे यह एक्स अब यह बोलता है, चाहे एक्स contention दिता है, मैं तो invoice firm से issue कर दिया है, तो उसने भी गलत काम किया है, कर एवन अब थे contention is made the inviator issued for services by the firm of Mr. X नहीं यह गलत है, यह गलत है, तो उसने गलत cold invoice issue किया है कि यह माना जाएगा, क्योंकि X and XYZ दोनों अलग अलग है, separate person है, अब यहां पे आगे देए, अब XYZ के सुनो, X and XYZ are different persons, invoice issued by firm, तो invoice जो firm ने issue किया है, यह क्या माना जाएगा, issuance of invoice without supply of service, 122 में penalty, और जो गलत refund ले लिया अब इस firm ने, इस पर भी यह भी एक offense है, 122 में penalty, और अगर पांच क्रोड़ जूपर की जोड़ी है, तो punishable with imprisonment, यह दो क्रोड़ जूपर की जोड़ी है, तो जेल प्लस फाइंट भी 112 में, पनिश्मेंट हो जाए, तो यह कहानी आ गए, जी अब अगला, ITC without receipt of services, अजी अब क्योंकि हमने actual में service दी थी, उसके against में credit को यूज किया है, तो 74 का action होगा हमार बाद में, service लिया है Doodle ने, invoice हमने ले लिया, तो हमने credit उस avail को यूज भी कर लिया, यूज कहां किया है, कोई actual में service दी थी हो, तो हमने against 74 का action तो आप देखेंगी, जो हमने service रेसीव करी, X-Way and SSLLP received invices from influencer who are actually providing service due to LLC, तो यहां से परना शुरू करें आप second point जो बोल्ड किया है, मैंने input tax credit availed and utilized by X-Way for further supply of services is incorrect, तो यहां पर liable for demand and recovery को सेक्शन में सेक्शन 74 में, और अगर जेल वाली बात भी आ जाएगी, हाँ जी अगर एक बार 74 लगे तो फिर 122 की penalty की बात नहीं करेंगे, फिर जेल की बात करेंगे बस, मिस्टर एक्सपर उपर हमने वह तो बता दिया था किसे tax की recovery होगी, इसके लबाए एक की सब्दा तो मैं help कर रहा था, इसमें 122 तीन में penalty, और 122 एक यह भी penalty लग सकती है अगर बेनेफिट कर रहा था, अब इसके बाद, अब हम case study 3 करने जा रहे है, case study 3 यह देखी जारा, हाज इसके लिए बस एक की line लिख रही है, ABC एक associate LLP है, CA form है यह, इसे appoint किया गया है, किसके लिए special audit के लिए, किसके special audit के लिए, अब यह गर बढ़ियां क्या कर रही है, वह हम यहीं से पढ़नेगे, इन्हीं में से आ जाएगा, ठीक है, आज यह पढ़ते हैं इतको, ABC & Associates मैंने यह लिखा LLP है, firm of CA, I am paneled with Commissioner of GST for appointment as special auditor, Special audit report किया गया है, किसका Act Limited का? Act Limited adistory to GST was selected by the office of Commissioner for special audit on section 66, for a financial year on account of irregularity notice, तुरिंग स्कूर्टनी अब रेटंस है आपको ध्यान हो प्रेटन सेक्षिन सिक्षिवन में स्कूर्टनी करते थे गड़ बड मिली एक्स्परेशन मागी नहीं हुए एक्स्परेशन उसने सही नहीं दी हमें तो हम चार एक्षिन ले सकते थे 65 में डिपार्टमेंट खुद ओडिट कर सकता था उसी की बात हो लिए यह इंस्पेक्शन सरसीजर कर सकता था या फिर नौटिज इशू कर सकता था इसमें हम 66 वाला ओडिट करा रहे हैं बाद में जो CA firm कमिशन लोमिनेट करता था उन ही को ही पोईंट किया जाता हुआ इसनुम्हाइफ प्रटमेंट करता था इसनुम्हाय प्रटमिन रोडिट में प्रटम टूर घर रोड़िट करता हैं थैर नोमिनेट करता है कि यह फिर खुद रूम्न और इन दरुद ए वाली आंक्त इस X limited से कोई भी हमारा हमारी firm में जो partners है या उनका कोई relative इस में काम नहीं करता उसने हमारा कोई relation नहीं है लेकिन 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 इस CA firm ने नहीं बताया department को इस firm का एक partner की wife वहाँ पर text text का काम देखती थी उसका नहीं बताया तो यह guilty है तो आयो देखती है however while submitting the declaration यह पहली गलती is CA firm की in relation to such appointment ABC fails to disclose spouse of one of the partner यह इस partner की wife एक wife नहीं उसकी wife एक partner की wife of ABC is working under full-time employment as a head of text department of X limited तो आपने यह बताया नहीं यह गलती है number two material discrepancy audit के दुरान निकली लेकिन हम ने अपनी report में नहीं बताया gross नगली जन्स है तो करें ABC failed to disclose these material discrepancy audit report material discrepancy निकली यह audit report में नहीं बताया यह तो gross नगली जन्स है नंबर तीन अपराद नंबर तीन अपराद इस X limited ने section 18 में stock का credit ले रखा था और वो stock का credit हमारी ही कोई associate जो हमारी partnership हमारी एक बंदे ने इसको sign करके दे रखे तो हमने सूचा हमारे किसी बंदे ने हमने चेकी नहीं किया स्पेशल ओड़ेटी दोरान चेकी नहीं किया था ठीक है जी यह भी कड़ पड़ है आओ ITC claimed by X limited in form GST ITC 01 section 18 1 में हमने 4 cases के तोर में से एक था करहा है कि हमने ITC 01 में क्रेट का क्लेम किया वास certified by one of associate firms of ABC हमारी किसी एक firm ने एक प्रेवर में already एक certificate issue कर ला था certificate was based on incorrect facts पहले भी हमने certificate incorrect facts के basis पर दे रखा है और अब भी हम इसे चेक नहीं करें नालायक है यह CFM तो नालायक नहीं करें certificate was based on incorrect facts and again the eligibility criteria for ITC as per section 18 के इसाथ से certificate नहीं मिलना था हमने certificate दे रखा है कि मिलेगा तेरे को अब ABC नहीं जो कि हमारी firm ने कोई गलत certificate दे रखा दाओ तो यह भी एक gross negligence है last gross negligence special audit की department ही भी करता था हमने क्या कि ABC ने यह पांच लाग रुपार ले लिए special audit के नाम से excellent यह चारो गलतियां गड़बरियां अब पहला क्या-क्या अंजाम भुगतना पड़ेगा पहला false declaration दी थी submitted by Commissioner VST कि हमारा कोई relative काम करता नहीं करता हमने बताया ही ने यह false undertaking दी हमने तो यह audit की independence पर सवाल है यहां पर audit team की independence पर सवाल है तो audit report गड़बर ही हो ठीक है यह पढ़ लेना अब सेकेंड पॉंट जो material discrepancy को हमने report नहीं किया जो material discrepancy को report नहीं किया हमने अब हम भी फिर 21 सब्रादों में help करें के वजब लबब हो हमें special audit का काम मिला हमने material discrepancy में लिए उसको और यहां से आप बढ़ना शुरू करते हैं इन सच scenario क्योंकि material discrepancy निकली थी और और एक इनकरक्त certificate भी हमने दे रखे हमारी फिर्म ने और अब भी हम disclose नहीं कर रहे हैं तो ABC and associate firm which issued the certificate to justify ITC claim were aiding and abetting excellent and wrongful availment of credit तो हमने गलत certificate दी हम 21 उपरादों में उसकी help कर रही हैं तो यह punishable 122 में 25,000 तक की penalty TGST में 25,000 तक की penalty AGST में इसके अलावा 132 एक में jail में भी जाना पड़ सकता है डिपेंडिंग अपन टक्स की वेजन कितनी है ठीक है तो ABC as well as associate firm में इसके अलावा professional misconduct के लिए guilty भी माना जाता है next third one next को जाएंगे जो हमने अब पांच लाग रुपए ले लिए इस से company से special audit की fees department देता था ये नहीं तो हमारे पर general इसके बाद आये जरा last case study case study 4 इसके लिए जहां ये end और ये case study वहां एक चार्ड बनवा देता हूं इसमें है क्या फिर पढ़ लेए ठीक है of A limited हाजी अगेन एक company को loan लेना था A limited को तो उस इसने suggest किया एक काम करो एक काम करो एक B limited बनाओ ये एक suggest कर रहा है कहरा B limited को incorporate करो इस company को बनवाओ fake document दे अच्छा इसके डारेक्टर जो होंगे वो same होंगे डारेक्टर सेम रहेंगे ये जो A limited के डारेक्टर है वही इस B limited के डारेक्टर होंगे और with fake document ये जो registration कराते सेमें हम document देंगे with fake document अब याद करें 122 में penalty रख सकते है रजेस्टरेशन कराते सेमें गलत particular दें रजटरेशन नहीं कराया फिर विमाल बेज़एं इतना registration कराते सेमें गलत particular दें तो ये इस 122 में penalty रख सकते है नंबर 2 अब X इसको इसको बता रहा है क्या कर benutrant के अब A Ltd. क्या करेगी बnant अब A Ltd. फेक इन्वाइस इसु करेगी B Ltd. को फिर बिल्युम्ट इसु करेगी इस यह इसु करेगी fake ईन्वाइस B Ltd. भी आगे fake इस इसु करेगी फेक इनवाइस इशु करेगी to group company हमारी कोई group company है वहाँ उसे फेक इनवाइस इशु करेगी ओक्रेज ये आगे ऐसे फेक इनवाइस इसु करेगी फेक इनवाइस का मतलब क्या है no supply यहाँ पर भी no supply no supply B-limited ने क्या किया इस fake invoice के business पर ITC ले दिया अब B limited एक और काम कर रही है क्या एक तो इसने यह वाला fake invoice इस्यू किया था गुट्स का इसके अलावा एक fake invoice A limited को दे रही है service का fake invoice service का fake invoice का मतलब हम actual में supply नहीं करते हैं सिर्फ सिर्फ invoice issue कर देते हैं fake invoice service का यह again no supply supply नहीं करी कोई एंसे कोई supply नहीं करी service की बस invoice इस्यू कर दिया अब A limited ने क्या किया जी यह देखें A limited ने A limited ने क्योंकि यहां तो fake invoice इस्यू किया था cash में माल बेज दिया supply without it नमबर तीन अब यह approach कर रहे हैं CA को कि बताओ हमने जो कर रखा कुछ हो सकता है for certificate for giving certificate to bank certificate loan लेना था इनको for giving certificate to bank CA के पास आए अगर अब हम बात करें A limited ने मैं green pen उठा लू जी green pen उठा रहे A limited ने सिरफ invoice इस्यू किया है पहले इस वाली की बात करें तो सिरफ 122 की penalty 73-74 नहीं B limited ने भी आगे क्या किया fake invoice इस्यू किया थे 122 की penalty यह green ही है यह कोई और पर ना है यह 122 की penalty ठीक है यह जो इसने यह आगे इस्यू किया यहाँ पर भी fake invoice इस्यू किया इसको A limited को भी service का fake invoice यहाँ पर भी 122 की penalty तिरफ fake invoice नहीं है supply नहीं है fake invoice इस्यूगी है ठीक है ना और जो एक्स यह एक्स एक्स अपरादों में जो help कर रहा है इस पे 122 तीन और 132 जेल तो साथ में सरी के चलेगी हाँ A limited ने जो supply कर दी बिना इन्वाइस के यहाँ 74 का notice इस्यू हो सकता tax not paid short paid ठीक है यह आपने नोट कर लिया पढ़ा हूँ एक बन मैं आपको तो फिर से बता है A limited को bank से loan लेना था इस एक्स ने इसे बोला एक काम को एक B limited बना लो फेक रेस्टेशन से तो फेक रेस्टेशन फेक डाकुमेंट से तो 122 की बनाटी लगेगी फिर कहता है A limited आगे बना कर देगा फेक वाला बी को भी आगे गुरूप निसको पाकि स्टोग जीरो देखे तो यहां पर A limited को सिरफ फेक इन्वाइस इस की बनाटी ओर सर्विस का फेक इन्वाइस इस की बनाटी आप ने वह नोट करने के लिए आप क्लास यहां पर रोक कर यह अपना नोट कर लेना खुलते अब मैं आपको पड़ा रहा हूं पड़ा पड़ा आएगे A limited is English in business manufacturing cotton या wherein cotton is principal raw material in the manufacturing process the price of cotton varies depending upon the market condition and is dependent on various external factors एक्स यह नहीं है is tax consultant of A limited advises A limited from GST compliance पहला in order to meet expansion related expenditure A limited को loan चाहिए bank से As per bank the turnover and profitability criteria are not meeting the benchmark of the bank और यह bank के criteria को अभी match नहीं कर लिए तो यह following action अब यह suggest कर रहा है इसको consultant यह करूँ A limited का पहला A separate entity B limited बनाओ and director of A limited बना पुएंट यह director same रहेंगे director same रहेंगे next this ensures that the control of B limited remains to director of A limited further B limited registration लेगी यान के लिए Mr. X assisted in taking registration X obtained registration providing fake document registration fake document पर ले लिया तो इसकी जरा penalty की भी बात कर ले नीचे आंतर रिखेंगे GST registration जब आपने false information यह registration करा देखना में पे तो 122 की penalty लगेगे जितना tax division हो और 10,000 वेज़वे था इतने ही है GST बेखेंगे ठीका जी? next second point subsequently A limited started issuing tax invices to B limited A ने fake invoice B को भेजना शुरू का जी या no actual moment of goods actual में goods की supply नहीं हो लिए 74 action नहीं हो सकता further B limited also availed ITC of such tax invices the figures relating to such tax invices was stored in local market by A limited in cash without charging any GST हाँ यह जो यहाँ पर A limited of VA invoice बिना invoice issue के माल बेच रहे तो tax not paid है इसके लिए 74 notice आ सकता है लेकिन जो A limited ने B limited को invoice issue किया था इस fake to buy it की बिनलेटी सिर्फ क्योंकि invoice invoice issue रखा है अब A ने B को fake invoice issue किया third point B ने भी क्या किया आगे fake invoice issue किया B issued tax invoice for provision of certain services to A limited असल में वो service नहीं दी गई नेचे देखें no such service असल में वो service नहीं दी गई बस इसका मतब invoice invoice issue हुआ है invoice invoice issue हुआ है ओके और इसका IIT से क्या किया इसने appearing in books of B limited जो A ने B को पहले invoice issue किया था तो जो credit दिख रहा था वो उसने use कर लिया on the basis of fake yarn invoice utilize वो बिना invoice के साथ तो 122 की ही penalty लग सकती है ठीक है जी तो A limited पर fake invoice का penalty B limited पर fake invoice का penalty अब B limited ने भी आगे क्या किया जी tax invoice for sale of yarn to other group entities service का invoice तो A को दिया ही था इसके लबा जो yarn यान बिना invoice के purchase करी थी उसको भी इसने बिना गुर्ष की supply के क्या किया सिर्व सिर्व टेक्स इस्यू कर दिया purpose क्या है to ensure that stock of yarn become 0 in the books of accounts in the year end tax inviices were issued at lower rate हमने जान कुछ के 90% कम लोग जितनी उसकी कोस्ट है उससे भी 90% कम कर लिया 10% पर ही हम उसका invoice इस्यू कर रहे हैं ओके X was aware X ही तो बता रहा है यह सब काम करने के लिए ठीक है तो 21 अपरादों में help कर रहा है अब A limited CA के पास गई है यह certificate issue कर आने के लिए bank से loan लेना हमें तो बता रहा है यह एक कहानी है हाँ जी तो अब पहले fake inviices की बात चार लेती है यह issue and subtraction invoice without supply तो fake invoice पहले A ने B को issue किया था फिर B ने A को service का invoice दिया था और B ने आगे group company को sale का invoice इसू किया था तो इनके लिए सिरफ 122 एक में penalty plus 32 की जे 122 की penalty और 32 की जे ठीक है अब B ने जो गलत credit लिया था क्योंकि आगे सिरफ invoice invoice इसू कर रहा है एक्षल में service दी नहीं है तो यहाँ पर भी supply तो है नहीं सकता है यहाँ पर सिरफ सिरफ क्या लगेंगे section 122 की penalty लेगे section 122 की penalty और jail में भीजा सकता है last point देखेंगे fourth और fifth point पहला fourth point incorrect information जो हमने submit करी है याद करें हमने 132 में पढ़ा था अगर आप incorrect information या false information submit करते हैं तो छे महीने second 132 एक f point में आता था छे महीने तक की jail हो रखते था छे महीने jail प्लस fine वाला तो यह हमने incorrect return file करें false books of accounts हमने submit करें हैं तो एक तो यह penalty आप चार्टी एक 122 में लग रही ही है इसके लावा 132 में jail में भी डाले जा सकता है ठीक है 132 में jail में डाले जा सकता है और इस एक्स पर क्या होगा जी एक्स ये 122 में 211 में help कर रहा है और 132 में jail और अगर CA भी यही काम कर देता है तो 122 में 211 में help कर रहा है प्लस 132 जी तो आप चार्ट बना लिए यहां से clear हो जाएगा ठीक है चार्ट बना लिए यहां से clear हो आएगा यहां सिर्फ स्प्लाई नहीं है तो 122 की बात आएगी और जेल की बात नहीं आएगी अगर सप्लाई करी होगी कि एक्ट्वल में फिर clear utilize कर रखाऊगा फिर 74 की बात रहेगी तो इन questions को इन case scenario को आप फिर से अच्छे से करना